हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं जीब बिग्यान के बारे में आपको बता दें इसमें हम लोग 1100 के करीब कुश्चिंच देखेंगे ऑप्जेक्टिव टाइप के और जो बहुत ही मत्कुन रहेंगे हर परीक्चा के लिए ठीक है तो चलिए करतें से पहला है बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है तो आपको बता देना है विटामिन बी बन की कमी से वेरी बेरी रोग होता है विटामिन बी का नाम रसाइनिक नाम है थाइमीर यह है फल, चावल, अंडा, मार्स, दूर, सोयावीन, अंकुर, अंकुरित, अनाज, एक्तिया और अडू सूथ है इसका C2, OH2Q, OH, यह गाज है, हरी, पत्ति, दार सबजी, पफीता, पका आम, फल, दूद, अंडा, आदी में होता है, बिटामिन एक ही कमी से होने बाला रोग है, रत्वांदी, इस बीमारी में बैक्ति को रात में दिखाई नहीं देता, तो बिटामिन एक कमी से क्या होता है, रात्वों दी, याद रगता, रहा हमारा, बिटामिन C, इसका रचाइनिक yapılा है, शकरविक, अंडा, इसका अडूसुथ है C67, OH6, इसकी कमी से शकरवी रोग होता है, बिटामिन C की कमी से शकरवी रोग होता है, यह खटे रसदारफल, नेव संत्रा, आदी में पाए जाता है गरम करने पर विटामिन नश्ट हो जाता है फ्रे विटामिन 12 इसका रसाइन ही नाम है साइनो कोवाला मीन इससे कोवाल्ट धातू पाए जाता है इसमें आरबी-सी के निर्मार इबन प्रोटीन संसलेशन में सायक होता है यह मास कलेजी दूर जाता है दूसरा कुष्चन है मैडक में दात होते हैं तो आपको बता देना है मैडक में दात होते हैं होमोडॉंट इसकी ब्याक्षा देख लेते हैं मैडक में दात होते हैं होमोडॉंट मैडक के दात एक ही पेकार क्यों होते हैं इसलिए से होमोडॉंट कहते हैं जो मसूडा में दैसे होते हैं थीकोडॉंट कहते हैं जैसे मनुस की है फिर हेट्रोडॉंट वैसे बाद नाथ जो भिन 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 पेकार के होते हैं हेट्रोडॉंट कहलाते हैं मन उसके दाथ हेट्रोडोंट पिकार के हैं इस चार पिकार के होते हैं इनसीसर फिर एक कैनाइन प्रिमूलर और मूलर तर तीसरा क्वेश्चन है एक इस टार से क्या से संबंदित है तो आपको बता देना है गिलुकोज इसका रतायनिक सूथ है C6-H12-C6 फ्रैक्टोज प्राक्तिक रूप से सबसे अधिक मीठा होता है यह सहद में पाए जाता है किंतिम रूप से अधिक समय अधिक मीठा सेक्रीन होता है लेकिन इससे उजा की प्राक्ति नहीं होती है अब उद्द्यों में काम आता है सुक्रोज मोनोसेकराइड के दो अनु का निर्मान करते हैं गिलुकोज फिलस गिलुकोज माल्टोज और गिलुकोज फिलस फैक्टोज सुक्रोज गिलुकोज फिलस गिलुकोज तोज तोज ए गिलक्टोज फिरे गिलक्टोज यह कार्गोईटरी का सबसे सहल पहसता है कार्बो हाइडरेट का सामन सूत होता है CH2O2, की होल पावर 2, एक लोग कर्बो हाइडरेट शे 42 कलोरीज हूजा मिलती है, तरहें दात, दात के सिखर बना होता है, तो आपको बता देना है, डेंटीन से, दात का सिखर डेंटीन का बना होता है, दात के बाहरी पर थे को N.A.M. कहते हैं, या हमारी सरीर का सबसे कड़ा और मजूद भाग होता है, दात के अंदर वाले भाग को Dantine कहते हैं, वो पास थी, यह मुलायम एवन लचीला होता है, नाक एवन कान की निर्मार में सहायक होता है, काईटीन, कीटों के बाहरी आवरं को, का निर्मार काईटीन से हो करा होता है, पांच बाग कुश्चन, इसकरवी रोग किस विटामिन की कमी से होता है, तो आपको बता देना है, देख लिया पहले वी, विटामिन सी, इसका रसाइनिक सूत, रसाइनिक ना वेवन सूत है, इसकरवी पैसेड है, इसका रसाइनिक ना, सूत है C688806, विटाम सब्सक्राइब इसकी कमी से प्रोस और में जनल सकती का कब हो जाती है विटामिन डी विटामिन डी का रसानिक नाम है कैल्सी फेरोल यह हंडा मक्खन मचली का तेल सूर के दूब में पाया जाता है इसकी कमी से बच्चों में रिकेट्स एवं बैस्कों में ऑस्टो मोमोलिसिया होता है पेपसिन इंजायन होता है पेपसिन पेपसिन एक इंजायन है फ्रोप प्रेपसिन इस्टोमच के पेप्टिक सेल से इस्तरावित जो पेपसिन में बदलता है यह प्रोटीन को प्रिवर्टिव करता है सभी इंजायन फ्रोटीन होते हैं लेकिन सभी प्रोटीन इंजायन नहीं होते हैं है वह सोथा है ह Taste the Noel और हमारे सरीर के विविनदागों में स्राविथ होता में इवंढ बॉडी के अंगों में विकास में साहे मोता है विटामिन हमारे सरी के वीमानी जि part सब्सक्राइब होता है तो याद रखना है एक्रत तता में पेसियों में होता है एक्रत का सबसे बड़ा 22 तन्त है एक्सो क्राइड ग्लांड लीबर में गडवड़ी के कारण पिलिया रहू होता है लीबर में पित्रस का निर्माड होता है एक्रत या बेसली पदायत को विसीन बनाता है इसे यूरिया का निर्मादा होता है ओल्ड आर्वीसी को नश्ट करता है इसमें कुछ विटामिन संचित होते हैं विटामिन A, D, E, K तथा विटामिन K का निर्माड भी होता है फ्रेतिल इस लिए शरीय का बिलोप बिलेड बेंक कहा जाता है आरवी सी कपर गायवी कहते हैं से कविस्तान आठवा कुछ्छन हुआ कुछ तत्त है जो दंद एनेमल को कट्वर बनाता है तो याद रखे फिलोरीन दंद एनेमल को फिलोरीन कट्वर बनाता है फिलोरीन की कमी से मानोसरी में फिलोरोसिस नामक रोग होता है फिर है कैल्सियम कैल्सियम दात में कैल्सियम फॉस्पिट कैल्सियम कार्गोनेट कैल्सियम फिलोराइड इत्यादी तत्वाए जाते हैं मनुष के दात बमहटी में कै होती है फ्रभत होती हैै मैं धीकमिसे ट्रहाब करता है इस में ड्रहक औरन। पित्रस का कारिए तो इसमें बता देना है डी ओप्सन से पाचन तता सोसन धेतु वसा का इमल्सन करता है फित्रस में जल लवट सोडियम गलाइकुलेट सोडियम टेकुलेट सोडियम कार्बुनेट इत्यादी पाए जाता है कि इस दस्वां कि जनन चमतां में कमी होती है के बिटामिन की किस नगी तो आपको बता देना है लूनेट विटामिन की कूछ लूनेन नगी नेकी थी डिनेट में होते हैं Nucleotides, Nucleotides, DNA Nucleotides के बने होते हैं, DNA को Poly Nucleotide के बने होते हैं, पितिक पॉली, Nucleotides में कई Nucleotides होते हैं, Nucleotides, Netrogenase Base का बना होता है, जिसमें Porine, Threemidine, Purine and Edemine, Guanine, Threemidine, Mascytocene, Thymine होता है, Amino Acid, 20 पिकार के Amino Acid मिलकर एक प्रोटीन का निर्वाण करते हैं, प्रोटीन को Body Building Material करते हैं, प्रोटीन इन्जाइम एवन हर्मोन के निर्वान में साहिए होते हैं, फ्रहें Peptons या Peptides, अगना से से अगना से ही रस निकलता है, प्रोटीन को Peptons एवन Peptides में बदलता है, तरहें देर्वा कुशन, कौन सा Carbohydrate Monosaccharide है, तो आपको बता देना है, Glucose एवन Factor, Carbohydrate, Carbohydrate, Carbohydrate Monosaccharide Glucose एवन Factor है, Glucose B Monosaccharide है, Carbohydrate Di-Saccharide के अंदरगत माल, Toge, Sucrose एवन Lactose होता है, Polysaccharide के अंदरगत Starch Glycose एवन Cellulose Cytine होता है, 14 यक्रत द्वारा बनाएगा पित्ता साहिए किस के द्वारा पहुंकता है, तरहें आपको याद रखना है, cystic duct के द्वारा, लीवार द्वारा बनाया गया पित्त, फित्ते आसा में cystic duct द्वारा पहुंकता है, तरहें पंदवार निम्लिकत में से कौन सा है, Dysaccharide है, Maltose, ठीक सूलाइवा कोश्च्चन, निम्लिकत में से किस में sensation के लिए cholesterol आवस्यक होता है, एक्ष्ट्राडियोल में, एक्ष्ट्राडियोल के लिए cholesterol आवस्यक होता है, इंसुलीन, इंसुलीन का निस्करशन अगनासर में होता है, से होता है, इसकी कमी से डायोटीज, चेनियो रोग होता है या डायोटीज, इंसुलीन, ج्युकोज, लिवर में, गलाई, गोजन की रूम संचित रहता है, सत्तरवा-कोष्यटि cheers का केसिन को दूह दोद assault protein कहा जाता है, दूद का रंग, चेसिन, फिला, प्रोटीन के करण होता है 1. लेक्टोजे यह चोटीयाद सेत्रावित होता है। 2. लेक्टवेघ को गलाकोड में परीवर्दित करता है। 2. पाए जाने वाला केशिण, कथियम 2. Kecinate में बलता है। एडल्ट मनुस में रिनाइन इंजायम्स की कमी होती है जिससे कारण दूर पचने में कटना ही एक होती है रहे अठारवा कुष्चन आहार नाल के किस भाग में प्रोटीन्स अमीनो अमलेक में निमनी करण होता है तो आपको बता देना है छोटी यांत में अमीनो अमलका डाइग्रेडेशन होता है छोटी यांत से सेर्वेट एंजायम्स एरीफिक्सिन प्रोटेंस को प्रोटेंस को प्रोटेंस को अमेनो एसेड में फरिवर्दित करते हैं आमास है इस्टोमर से गेश्ट्रेट जूस निकलता है एसे एल फ्रोटेंस मौसिं रेनिंग शरावित होता है तरह 19 वा कुश्चन को किस विटामिन को हर्मोन भी कहते हैं तो याद रखें विटामिन डीप हुआ विटामिन डीप को हर्मोन भी कहते हैं मानाव मूत में विटामिन डीप आये जाता है मचली के लीवर यह विटामिन डीप आये जाता है मनुस के सरी मैं निष्कियाग्वा का समूर है याद रॉखना सी नामीषक पठल क्रीमी रूब्रीशेश्ट से का कंड़ीसई टियुँगा अस्थी कार नहीं है कि ऐसी अंग को विष्टी कल और नच कहते हैं फिर बाइसवाद पुनों रुद्ध भावन मिलता है तो याद रखना डी ओप्शन है फिली नेरिया में फिली नेरिया में फुरूर्दवन की क्रिया देखने को मिलती है फिर तेश सम्बीती अंग है तो याद रख एल्ग है चमगादर के पंख वत्यतली के अत्व मनुस्थ के हाथ को मौलिक रचना एक जैसी होती है एक सम्रूपंग ऐसे यह जो समान कार के उप्योजित हो जाने की कारण समाज दिखाए देते हैं समान परंतु मूल रूप से भूडियर परिवर्दन में भिन होते हैं सम्रूपंग कहलाते हैं तितली पक्षियों तथा चप सब्सक्राइव को सब्सक्राइब जाएं चल्फ मुक्ष मवेमरी आने हेज़िए फैव हर्मोन की कमी से जिए जिए फटे यह रहो क्लोष्ट रे तुवर्ट्यसत्य नमग बेक्टेडिया से उता है एसमें य। सीजी का टीमगा लगाया जाता है थरत कोडिया कोस्ट लेप्रोजी माइक्रोबेक्टिरियम लेप्री नामा बैक्टिरिया से होता है इस रोप्थाम के लिए मल्टी ड्रग थेरेफी दवाओं का प्योग किया जाता है पत्चीस पा कुश्चन डार्विन है तो आको बता दिने प्राक्टिक चैन का सिद्धान डार्विन्स डार्वी वेजिम है और्गन और स्पिसिज वाय नेचूरल सेलेक्शन पोस्तव की रचना चार्ल्स डार्विन के द्वार किया वह पार्जित लक्षनों की वंसागती सिद्धान्थ का पिद्धी बादन लेमायक के द्वारा किया गया इसके अनुसार जाती कि उत्पत्ती अचानक परिवर्टन की पारण होता है जीमों में अचाने परीवतन और फरीवतन कहलाता है तरह 26 वा कुछ जब दो जीव साथ रहें तथा एक को लावो तथा दूसरे को कोई लाव ना हो तो वह कहलाता है कॉमेंसिस से कॉमेंस लिजिम जब दो जीव एक साथ साथ रहें तथा एक को लावो तथा दूसरे को लाव ना हो इसे से भोजिता या कॉमेंस लिजिम कहते हैं दो जीव के बीच ऐसे संब्द जिसमें एक गीव को लाव तो दूसरे जीव को हानी हो पर जीविता एक जीव दूसरे को पूरी तरह भक्षन करता है इसे पर भक्षन कहते हैं प्रेडेशन कहते हैं गिद्ध जैसे तरह 27 भूमी या परदन की रोखताम संभव है तो याद प्राक्तिक चैनवाद के सिध्धान का किती बादन डार्विन ने के द्वारा किया गया यूगम तक की उत्तर जीवित का प्राक्तिक चैन दोनों एक ही सिध्धान थे 49 आर्की ओप टेरिक्स किर्ण का सयोजन था तो आपको याद रखना है स्थरी सिपों एवन पक्षियों का तीसवा कुछन सूर के पेकाव से परावगनी विप्रण की क्रिया से क्या उत्पन होता है वो जों सियों भी ओप्सन सहीं एक अत्तिसवा कुछन वन पारिस्तिती तंत महरे पौदे होते हैं तो आपको याद रखना है उत्त पादक वन पारिस्तिती तंत महरे पौदे हैं उत्पादक बैसे उत्पादक से सीधे भोजन प्राप्त करते हैं मूल या प्रात्मे को भूपता जैसे गहास खाने वाले जानवर वक्री का खरगोस गाय हेरन इत्याद बात करते हैं हांगे प्राइमरी प्राइमरी साकारी होते हैं मित उत्पादक एवन और भूपता को सल पतारतों में अब्विटित करने वाले जीव को अगटक कहते हैं जैसे वेक्टिरिया वायरस ठंगी 32 वाल जीवों तथा वातरमान के पारसपरिक संबंदों का अध्यन क सेंकराच को एकोलोजि कहते हैं उसी चेत्ट विशेश के जैवेग घटक एवग आजवेग हटक के संबंद एको तंथ कहलाते हैं बाइओ टिक वेक्टर के अंतर के अंदरक संजीव जीव जानथवों प उद्टर के अंधग प्रहें कि और तो K dawn को लवजी किती सेनकोलोजी कहते हैं फिरे 33 वार निम्लिक्त में सिख्के सिवकों को जीवन नहीं कोई जीवन नहीं था कि याद रखना है इच्वायग गाद फिरे 34 वुद्परिवर्टन बाद कस पिस्तुर किया है किस न थे तो याद रखना है डीवरिज नहीं फिरे ने किया ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवान सिखी का पिता काहते हैं वुद्विकास के अक्षे थे सरप्रितम मत देने वाले विज्ञाने के लेमार्ग थे यहनो कि एनुवाह ने अठारा सोनौन में फिलो सौफिक थो लोजिक पोस्तव का शिकितर थी Psalm एक माईकरउन होता है एक माईकरउन होता है तो आपको याद रखना है एक माईकरोंड ठीप सब्सक्ता आपेखे ने अक overdose भॉन और तो याद रखना को सभी क्रूमों जो में परिवर्थन जीट को फ़ेर आपरिवर्थन के लिए जिम्मेदार है पहली एंटोलोजी अध्यान है जीवास्मों का जीवास्मों के अध्यान को पहली एंटोलोजी कहते हैं पक्षियों के अध्यान को और नी उत्वालोजी कहते हैं अस्तियों के अध्यान को और टी योलोजी कहते हैं 38 डायनोसोनों का सुनहरा काल किस महाकल्ब को कहते हैं तो याद रखना मेसल ज्वाएक काल डायनोसोनों के सुनहरा काल मेसल ज्वाएक काल को कहते हैं इस काल को रेप्टील या एरा रेप्टाइलों का काल भी कहते हैं 49 जीवन की उत्पति किस महाकल्ब में होई है ए प्रिक्वियन जीवन की उत्ति प्रिक्यमियन महाकल्ब में होई है चारीज आधुनिक मानों का अभी नौपूर्वच से सी क्रोमेक नौन मानों 41. मानोव पितपती किस योग में गुई? सी फिलायो सीन मानोव पितपती फिलायो सीन में गुई जोई ठीव जाओ पर रंगीन चितकारी सरपितम किसने की तुआपको याद रखना क्रेमी नोन मानो न 43. बचाओ एवन भोजन पकाने के लिए सरपितम अगनी का प्योग किसने किया? सी जावा में बचाओ एवन भोजन पकाने के लिए सरपितम आग का प्योग जावा मानोव ने किया? इसके उससे जावा द्रीप में पाए इसलिए से जावा मानोव कहा लाता है 54. मानो विकास कहां मंदे असीया में आधूनिक मानो का सबसे निकट समझदी गॉरिल्ला होता है चालीज कि सवस्था में एरीथो फिलास्टोसिस फीटेज लिस रोग गरपाग कर सकता है तो याद रखी आरेच पिलस फेक्टर पती था आरेच फेक्टर माइनस पतनी अरीथीटियो फिलास्टोसिस फीटोसिस रोग पात का औरेच पिलस फिस एवं आरेच माइनस फथी लेंड़ स्टिने उनी सो चालीज में आरशल मंकी में एक इस पिकार का प्रोटीन पाया जिसे आरेच एक्टर करते हुए कि नहीं पाए जाता है उनका प्रत क्रत opened भारत में संतांघायूआhों में ट्र caucus उत। छमलाए इंगर नहीं पाए जाता हैं उनका depends on मनस्तुमें रक्त-विनृता आरवीसी में पाए जाने वाले गिलायको प्रोटीन के कारण कुटा है ठीक बात करते हैं 47 हीमोगलोविंग में कौन सी धातू होती है तो याद रखना है है एपी की कमी से एनीमिया हिटा है है एम जी क Cournya की कमी से टन्थ Rab झीक्तर होता है जिंक्ट जैसे इंसुलीन कार्वर्खी के लिए आवस्वत होता है इसकी कमी इसे उपाप्चछाई कीरिए सीवू पौधा सुसन एवं पिकाज संसलेशन के लिए आवस्त होती है इसकी कमी से पौधों में इस थम्मों का डाइवेक होता है अड़तालीस गुर्द सुत्तों पर जीनों की वस्ति कक्रों है रेखा का उननिचास एवी रोधेर बाग को बैक्ति का रोधेर दिया जा सकता है एवी को रोधेर बाग की बैक्ति का रोधेर एवी बैक्ति को दिया जाता है एवी बिलेड गुर्प को यूनिवर्सल एक्सेट और गुर्प कहते हैं सर्व गराही रखत समों ओ बिलेट को युनिवर्सल मर्ड right ग्रोप को जाते हैं सर्पथाता है ब्यूप को शर्वगरा कही है और पर यूबियिके ग्रोप में पितिरक्ची नहीं पाए जाते हैं ि और व способ में करें तलिवर्ट में एंटिजयल नहीं पाया जाते हैं सहीफ़ है रैंग 20 ग्रोप वर्दांता कॉलर बीलाइडनेस लिंग सेह लगन प्रोव है हीमोफिलिया एवं सेक्सिर लिंकेंट दिर्ष्टी दोस्ट में नजदीक की बस्तु सापसाप दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तू इस वर्ष्ट दिखाई नहीं देती इसमें नेत गोलक बढ़ जाता है तथा फोकर दूरी भी गढ़ जाती इस दिर्ष्टी दोस्त वाले विव्यक्ति को आउतलदार का लेंस का चत्मा लगाना चाहिए चलिए तो इसमें देख लिए हमने 50 कुष्टन अंगले में बात करेंगे 50 कुष्टनों के बारे में चलिए दोस्तों तो हम लोग आपको पता है कि बायलोजी से संबन देख रहे हैं और उनके आंसर ये सभी कुष्टन बहुत ही मत्वून रहेंगे सभी परीक्षाओं के लिए जिसमें पायलोजी का मत्व है आपको बता दें पिछले पीछे हम लोग एक से पचास तर देख चुके थी अब यहां से हम लोग इंक्यावन से सुरू करते हैं ठीव विलियम हारवे किसकी खोच के लिए पिसित है तो आपको बता देना है रक्त प्रीशंचर्ण 1628 में विलियम हारवे ने रख्त प्रीशंचर्ण की खोच की थी बावन कुश्चन एंटीजन है तो आपको बता देना है एंटीबोडी के निर्माड हेतु उत्पेरग त्रेपन कुश्चन कौन सा अंग रोगाणों का बिनास करता है तथा सरीर का पुलिस रख्चक कहलाता है तो आपको बता देना है यक्रत यक्रत रोगाणों का बिनास करता है तथा सरीर का पुलिस रख्चक कहलाता है लाइवर कफर सेल्स पाय जाते हैं रोगाणियों को नश्ट करते हैं सरीर में टॉंसिल की लंबाई भड़ जाने की कारण खांसी होती है चंगन पुश्चन नमबर मनस में मादा इस पर्ष्ट य यूग्मनज का संगतर होता है तो आपको बताना है 22 Сам से फिमेल में जाइगण यूग्मनज का संगठरन होता है अल्था 24 पिलस एक्स सस में जायमेट में एं होता है 22 से फिर पक्रपल उस टोटा है तो आप याद रखना है ।व gentle ट्रनस एंडॉम क्रोमोजॉम की संख्या 45 44 प्लस एक्सो या 44 प्लस एक्स होने की कारण होता है ठीक है याद रखना है इसका सारीरिक प्रिकास बिकास नहीं हो पाता है इससे इसमें इस्तंगेंती इक आवा होता है इनकी आवाज मोटी होती है तो तो हम जनन चमता नहीं होती है काईटील टर टर नहीं सेडॉम क्लीन फेल्टर इसमें रोमोजॉम की संख्या 47 44 प्लस एक्स वाई होता है यह मेल नर्व होता है इसका पुर्छण भी मेल से मिलते जुनते हैं इसमें इस्तन गेंथियों का विकास होता है आवाज सुरीली होती है और जननचंदा का आवाज होता है ठीक तरह छपपपव कि ईमोफीलिया रोग होता है अनुवायंसी की और होजील लिंग सहेलां से कैल्सियम की कमी से हडि और दात कम जोर होते हैं कुश्चन नम्म संतान है पिता ए रुदिरवाग और माता वी रुदिरवाग की हो तो इनकी संतान में कुमसा रुदिरवाग संभाव है तो याद रखना है एवी ओ एवी चारो पिता एविलेड ग्रोप यह माता वीगल विलेड ग्रोप हो तो इनकी संतान में एवी ओ एवी चारों बिलेड गुरुप पूर सकती हैं अंठाउन कुष्चन नमर। सरवाद सारवित्ति गुरूदिर दाता है रक्त गुरुप है तो आपको याद रखना है। युनिवर्सल बिलेट डोनर को ने ओ आरेच उन्सट कुश्चन नमबर आरेच कारक आरेच फेक्ट करता के खोच करता है तो लेंड श्टीनर और वीनर तो फिरेच साथ कुश्चन नमबर साथ सूत्री वीभाजन के कारण किस अवस्था में गुर्सूत, बिप्रीद, दर्मों की और घती करते हैं। याद रखना है। एनाफेज शुत्री विवाजन के गुर्सूत विप्री धर्मों पर एनाफेज अवस्ता में जाते हैं फ्रोफेज खोसका में विवाजन की शुरुआतिसी अवस्ता में दियो actnova जाल्य छोटेयेगेश पूकर गुर्सूत है है मेटा फेज तो के धागे का निर्मार पूंड होता है इस विवाजन में दो से दस मिनिट लगता है टेली फेज टेलोयच यह प्रोफेज का उल्टा二 mesmo केंड़ियाद केंड़ियाई हो जाते हैं इसपेंड्डल API की धियाब कोता है अविद्धी वलाएं किसके किया किया केंगे कर्या वता है गिद्धि वलाएं टेमियू मिल गऑन की तता जैंला जाइलम यह जड़ द्वारा उससे जल यह उंखनेज लवड जाइलम द्वारा पौधी की अन्न भागों में पहुंचता है यह अप वाइड डारेक्शन में काम करता है फ्रेप खुलोई में फिकास संस्लेशन की कीजिया द्वारा बने कार्बोवाइड हाइड्रीट को जब प्राग धानी से पराग कड़ का वर्तिकाग पर जाना जब प्राग धानी से पराग कड़ वर्तिकाग पर पहुंचने की किरिया को परागड कहते हैं 63 कुष्टियन नमबर आ निशेख फल वह हैं जिसमें होते हैं तो याद रखने हैं बिना पराकड और निशेशन की फल जिसे केला और अंगु फ्रेश चौशट पराकड क्या है तो याद रखने नर योगम कोद भेद 63 पंसर्ट आवरत वीजी पातपो में भूड कोश्प्रया है प्रैयाद होता है ड्री गुडित आवरत वीजी पातपो में भूड कोश'T ड्री गुडित होता है तो याद कब को पोशन पितार करता है और एम्ब्रो कि थ्राइड त्रिगुडित होता है तरह 66 कि वीज किस से बनता है तो याद रखना है वीजांडर से निसेशन के बाद ओवलम ओवल वीजांडर से ओवरी अंडासे से फल बनता है 63 के बाद 66 के बाद आता है सरसथ एक ही पादप में एक पुस्प के परागणों परागणों का दूसरे पुस्प का बरती का परजाना क्या कहलाते हैं याद रखें गेटो गेटोनों गयमी एक ही पादप से एक पुस्प के परागणों का दूसरे पुस्प के बरती का अग्या परजाना गोटों नो गेटोनों गेटोन कहलाते हैं 68 सुफारी खाने योग भाग है याद रखें बी बोड पोस 59 कौन सब फल नट है तो याद रखना काजू कि नारीयल में क्हाने योग भाग है सत्रवा कुफ्ट नारीयल में खाने योग भाग है तो आकको बता देना है और भूूर सी उकत्र आवःत वीजी पौधे की बीच होता है शुक्त अब्रियूर आवःत वीजी पौध्रों की बीच में सुक्त हैंवियूर होता है किल मीव्ल सित्वन बिकास है किल्ग का फिल्म कीयों मक्का का दाना एक है कि यार रखनार बास्ट विल्मका का ओ suspicion अबरी से होता है सत्य फल या वास्त्य फल कहते हैं जैसे सेव नासपाती का विकास एक सच्चा फल होता है तो याद रुकिए निसेचत एवं विक्सित अंडासे से सत्य फल का विकास निसेचत एवं विक्सित अंडासे से होता है चोहत्तर कठल में मासल खाना यूग भाग है तो याद रुकिना सहबत और परी परीद परीदल पुंझ ठील सी ओप्सन सब्सक्राइब कठल में खाने यूग भाग सहबत एवं परीदल पुंझ है पचत्तर पदायत है तो याद रखना और ने है अधिकान सम्हाथा बांसों में जेमेक पदाय आरेने ने होते है इसमें एडिनेंट मॉलानेट साइटोसीं यूरेसे फिंथ होते हैं राइबुसम पर पाय जाने वाले आजश्यू और लिविफ प्रुंण हने रेएने preview जाने वाले इसमें एडानीन, वानीन, शाइटोसिन तथा थाइमीन बेस पाये जाते हैं 1903 में वार्शन एबं क्विक्टन है DNA में डवल हेलिक्स सरजना का पता लगाना है इसके लिए उन्हें 1922 में नोबिल पुरुसका रमला DNA एक अनुवानसिक पदायत है इसके एक छोटे सिभाग को जीन कहते हैं भारत में DNA फिंगर्प्रेंट टेस्ट को लाने की कोई डॉक्टर लाल जी सिंग को जाता है DNA फिंगर्प्रेंट संस्ता है द्रावाद चंडीगड लखनूंग में फिरोटीन कारवन हाइड्रोजन ऑक्सीजन एउन नाइड्रोजन से मिलकर बाते हैं फिरोटीन की कमी से बच्चों में क्वासी ठोर कर बीमारी होती है मरेसमस नाम बीमारी भी बच्चों में फिरोटीन की कमी से होती है छेत्तर कुश्चन नमर जन्तु वाइरस में अनुवांसिक पदायत अधिकांस होता है तो याद रखना DNA जन्तु वाइरस में अनुवांसिक पदायत DNA होता है 77 पिती जेविक औस्थी अधिकतर किसमें मिलती है तो याद रखें जीवाणू में पीति जेवी कोस्दीफ अधिकतर जीवानू से मिलती है लेमी नारिया नामक सेवाल से आयोडिन फराप्त होता है सेवाल की दिन को फिकोलोजी हिकोलोजी कहते हैं इसमें किलो रोफिल पाय जाता है जिसके कारण यह अपना भोज़न सभे होग बनाते नील हरित्द कि इद्ध होता है फैनेस लियम नोटेटम से फैनेसलेन नावक एंटी वाइट दवा बनाई जाते है अठतर कुश्चिन नमबर वाइरस की खोच सरफ तम किसने की वाइरस की तो याद रखना डी ऑप्शन एकी स्टेक्मेंट इसी इस्टेक्मेंट सुरी डी ओप्शं नहीं सीस ओप्शन डी ईवानस की और फैन्हा जीवाणमों की कुछ की ही ती याद रखना ऐबी लिवर्यों और और जीवाणमों की कुछ ये भी लिवेंड हॉक ने की इन्हें फादरोप बैक्टिरियोलोजी कहते हैं रोबर्ट हॉकर्स 1665 में कोश्का की खोच की थी इनोंने रोबर्ट कोच ने हैजे कटी का टीवी की जेकिस्था का खोच किया लोविस परश्टूल ने चिकित्था की खोच की सकत्ति हैं हाई लोविस परश्टू ने हैं जीवान को पादप मानते हैं क्योंकि इनमें दढ़ हुश्याभ सरवादिक होती है अपाजार धर सर्वादिक होती है किसमें उपाजार धर सरवादिक होती है छूहों में 82 ATP का ADP में ATP का प्रिवतन ADP में होता है तोत्पन होता है B उर्जा ये पाप सब्सब्स और पर पर CALLBS किस रूप में त्रंथ रखी जाती है तो आपको यहाद रखना धी ATPो पाप ये उर्डाम सब्सब्स और जोजा एटीपी के रों में रखी जाती। एटीपी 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 से एक फॉषफेट का अनु हटता है तब एड़ीपी एटेणर्डीफ टूट कर फायरोविक एसिड में दोsnों का निर्मार करता है, श्रसन के किलिया में के तूटने की किखिते हैं, गिलाइकुसिस में चार ATP का निर्मार होता है, जिसमें दो ATP खर्च हो जाता है, तथा दो ATP सेश रहता है, 84, सकता है क्योंकि रसाइनिक क्रियाओं के अग्षिया कहते हैं कार्वहिटिट्र वश वसा दिर प्रोटीन Šरी को उडर्जा कदन करते हैं प्रोटीन को बोरी वल्टिंग मटेरियली भी कहते हैं तंतिका किरियाओं पर नियंतर मस्तिक तथा मेरूरज्जू कलते हैं 85 गिलुकोज तथा CO2 के फूर्ड अभगाटन में ATP अडू उत्पन होते हैं तो याद रखना 38 एटीपी टी ओप्शन फरे 86 प्रोटीन की काई है वापको याद रखना अमीनो एसेट फरे 87 गिलाइकोस लिस्स गिलाइकोलीसिस में फरीवारतन होता है तो याद रखना गिलुकोज पाइरोविक अमलमें 88 कोसा में प्रोटीन संस्रेशन का इस्थान है तो याद रखे राइबोसॉम कोसा में सेल कोस में प्रोटीन संस्रेशन राइबोसॉम में है माइटोकांटिया को कोसिका का ओजागरे कहते हैं इसमें कोसिका इसोसन की किरिया होती है एटीबी को एडीपे में तथा एडीपी को एटीपी में परिवर्टित करता है केंदक की को जो रोवर्ट ब्राउंड ने 1931 में किया इसे ब्रेंड ऑफ दा सेल कोशिका का मस्तिक कहा जाता है यह कोशिका मों में होने वाली किरियाओं पर नियंतिन रखता है और 89 कि इसताफ माने इंजायंड अधिक सक्रीय ब्लशक तो याद रखना है 420 डिग्री सेलस्याद इंजायं करतले में इंडिकश्या नोत्यवेकर शल्तेовор अन्यवारण थेमे अधिक्तु मूर्जा सेंचले की सक्रात की रूम में होता है तो याद रखना है बसा Effects, सबसे दी फूर्जा मेरे संचित होती है, एक किलोगराम बसा के तूटने पर 9son कैलोरी से मिलती है, ऐख दूर्जा मिलती है, यह ग्राम प्रोटीन से थूटने पर 4,2 GO RWcorn, एकอर भूंखा ब्यब्धी है शरीर के किस बंडार क पहले उपयोव करता है तो याद रखना हम गिलाइकोजन का प्यूभा व्यक्ति सबसे पहले चलीए अफगटन में उर्जा मुक्त होती है तो याद रखना ऊस्मा के रूप हेख जली अपगतन मेँ उस्मा के रूमें परेट होती ही है कारवहनेक्य योगिक में भिखंडन से उस्मा यह एक याद होता है तो आपको याद हूंता है अपचाय के दौरान कारवहनेक्योगिक भिखंडन से उस्मा möglichches होता को चाहिक पो सकत्तों को विक्टित कर सर्व कोस्तत्तों के रूम परिवर्थित करता यह होता है लगराइन यह फिस्टो के चुरत पोसक चाहिए का त्ठाथ करण को ऑल तनिया कि वांत है स्वाक्वान को बच्चों में रिकेट्स तथा ओस्टियो मेलेसिया रोग किसकी कमी से होता है तो याद रुखना विटामिन डी बच्चों में रिकेट्स यह वैस्क में ऑस्टियो मेलेसिया रोग विटामिन डी कमी से होता है 95 कोबाल्ट अधातू किस विटामिन में होती है तो याद रुख बीटू, बिटामिन बीटू, रीवोफलेविन कहते हैं, या मास्ट दूद्ध, हरी सबजी, स्वयविन, अंडा में पायाते हैं, इसमें कभी इसे तुचा का पटना, जीब का कटना, भाल का जटना, मोह में चाले पड़ते हैं, बीसेक्स, तरसाइनेक राम, फिरेडॉक्सिन है, यह एक्रित, मास्, अंकुरी तनाज, इत्यादी में पाया जाता है, इसकी कमी से मस्तिक कट, ठीक से कार नहीं करता है, सरीर का भाथ कम होने लगता, तरह 96 पुरूचन में, पित्ति का निर्माड होता है, याद रखना है येक्रत में, वाइल जूस का निर्माड येक्रत क्षिशित में होता है लीवर में ऩयकत todd meं निर्माड होता हूं पॉप गॉल बेडर में जमा हूता है बात करते हैं 97 को बीटामिन C है याद रखना है इसकर्म हो चकुन है कर्बो हाइड का पाचन होता है चैनिन को प्रोटीन को प्रोटीन को प्रोटीन को तो आपको बता देना है थीको डॉंट खरगोस के दाथ थीको डॉंट विकार के होते हैं चलिए तो इसमें लोगों ने देखें पचास इंक्याबन से सौ तक कुश्चन आंगे देखेंगे हम लोग 100 से 150 तक हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे बायलोजी के जो अबजेक्टिव कुश्चन है हम लोग 50 से एक लेक्चर में खतम कर चुके थी और 50 दूसरे लेक्चर में यह तीसरा लेक्चर हमारा आपको बता दें यह सभी जितने हम लोग लेक्चर खतम करते जा रहे हैं बायलोजी से समधे यह जनल साइंस वाली सूची म कहा जाता है क्योंकि तो वीव अपसने यह संख्या में बढ़ सकते हैं वायरस को सजीब कहा जाता है क्योंकि यह संख्या में बढ़ सकते हैं एक तो दोवा कुश्यन है जीवन की उत्पत्ती किस काल्ब ुखी है तो आपको याद रखना है फ्रिक एंबियन कल्फ में वुई है वाइरस रोग है तो याद रखिए वाइरस रोग एक सिह स्युप्राइन dominance इसे वायरेस रोब इंफ्लुनया है इसे फिलू भी कहते एंगत quello यह मेंच्ट वायरस द्वारा होता है इस रोग के लोग त्थानित एंटनिवा एक्ति Прेंजाई लेनी चाहिए दभा नि लेनी चाहिए यह को रैनों वेक्टिरियम दियुतने नावक रोब से रोबी को सास लेने में कटना ही होती है इस रोब से बचने के लिए DPT कटिंगा लगाना चाहिए ठी फिर है टाइफाइड टाइफाइड सालमो नेला टाइफ होसा नामक बेक्टेरिया से होता है इसे आथ का बुखार या नियादी बुखार भी कहते हैं इस रोब के उपचार के लिए किलोरो माईसेटीन बढ़ की एंटिवायोटिक दवा का इस्तिमाल करना चाहिए है जाए विवियो कॉलेरी नामक बेक्टेरिया से होता है यह रोब मक्हियों दौरा फैलता है रोबभू को लगाता है उल्टी यह उंदस्त होता है है जे कटीखा लगाना चाहिए तथा पानी को वाल कर पीना चाहिए ठीक है तो रहे आंगे एक सो चारवा कुश्चिन वायरस होते हैं वियाद रपना है सुतंदी जीन होते हैं वैसे जन्तु जनका सरीर एक कोश्चिका का बना होता है उसे यूनी सेलर या एक कोश्किय जन्तु कहते हैं जैसे अमीवा योगलीना पेरा मीसियम वैसे जीव जनका सरीर अनेक कोश्कियाओं का बना होता है उन्हें बहु कोश्य जीव कहते हैं जैसे म किस ने लिखिए तो आपको याद रखना है डार्विन यह बहुत ही मात्वों कुष्टन है कई बार परिच्छाओं में पूछा चाया चुका है तरह तरह की परिच्छाओं में तो ओर्गिन्स और और इस्वीसी पुस्तक के लिए का चाल्ज डार्विन अठारा सो उन्सट में इस वस्थक यह वस्थक प्रिकासन में आई एड्स का कारण है तो याद रखिए तव्यक्त सब्सक्त कहां में एच्छदगया है यो फीति वायरस होता है आपने मेंद में टिसू उतकत की विद्धी की कारण कैंसर आहेई सरी में WBC की संख्या वड़ जातने की कारण ब्लेड कैंसर होता है विक्टेरिया जीवान द्वारों मनुस एवं पौधों की में रोग उत्पन होता है सरी कि किसी यंग या तंत में सामाने कारणा हो रही हूँ तो से हम रोग कहते हैं 107 वा कुष्चन है वाईरस में होता है तो आपको याद रखना है DNA और RNA ठीर या RNA सिंगल एस्टेंडर DNA या RNA बना होता होता है फिर 108 वाई वेक्टेरियो फेज है तो आपको याद रखना है वाईरस जो पीसानूं पर भक्षण करता है वैसा वाईरस जो जीवाणूं के भक्षण करता है वेक्टेरियो फेज कहते लाता है 109 वा कुष्चन है नीम लिकित में से किस में बास्तवे केंदक नहीं पाये जाता है तो आपको याद रखना है जीवाणूं में जीवानों में बस्त में केंदक नहीं पाया जाता है चुंकि एक कोशिये होते हैं दो जीवों के बीच ऐसा संबने जिसमें दोनों जीवों कुलाब होता है मॉटो लिजमन सहयो कारिटा कहलाता है कबक एवं सिवाल मिलकल लाइकन करिवार करते हैं लाइकन लाइकन लैटमस पन्ना बनाने का गाम आता है एक सो दसबाव उपाप चाहीं इंजाइम अनुपस्तित होते हैं तो याद रुखना भी साडू में एक सो घ्यारा कुश्चन नंबर वैक्टिरियों फूज फी फेज में होता है तो आपको याद रखना है जाता है इसका सरीख प्रोल्टीन कबना होता है पिथम वी साडू के खोज करता है तो आपको याद रखना है यह इवान नौस्की इवान नौस्की यह option है पितन भीसाडू के खोज इवान नौस्की ने 1892 में तंबाकू के पौदी में तुबैको मसेट वायरस के वारे में इवान नौस्की ने बताया था वीसाडू में सजीव अमनेजीव दोनों गुड़ होता है इसे सजीव अमनेजीव के बीच की कड़ी कहते हैं बात करते हैं एक सबसे बड़ा वीसाडू है याद रखना है फॉक्स वीसाडू सबसे बड़ा वीसाडू फॉक्स वीसाडू होता है चोटी माता यह वायरस के द्वारा होती है शरी में छोटे छोटे दाने हो जाते हैं हलका उखार आ जाता है एक व्यक्ति को एक बार यदि रोग हो जाता है तो पुना नहीं होता है क्योंकि सरी में इस रोग के लिए पिती रख चंपतर बढ़ जाती है फ्रेचे चक यह रोग बेरी बुला वायरस के खारण होता है इसमें तुच्छा में सूजन हो जाता है एंटिसेप्टिक दवास इस रोग से मुक्ति पाया जा सकता है एक सो चौदैवा कुश्चन है जीवन की उत्पत्ती नावा कुस्तव को ही लिखा जाता लिखा था तो याद रखना है ओपेरिन ने जीवन की उत्पत्ती इसमें एक आई ओफिरिन द्वारा लिखा गया इन्होंने इस उस तक में जीवन की उत्पत्ती के बारे विस्तार बर्डन किया है एक सो पंद्रवा सबसे पहले किस पेकार का सोचन विल्टसक हुआ तो आपको याद रखना है एन एरूबिक सबसे पहले जब जीवन की उत् आउक्सिजन की आवस्ता पड़ती है बात करते हैं वीसाडू होते हैं वीसाडू होते हैं तो आपको याद रखना है पूर पर जीवी होते हैं वैसे जीव जो अपना भोजन हो आवास दूसरे जीव से गहन करते हैं पर जीवी कहलाते हैं जैसे जूंग जू वीसाडू अम के जीवारू 17 10先तमें निम्लख से प्राइमेट में मनुस का निकट सम्बण्धी है तो आथे याद रखना के गुरिल्ला गुरिल्ला और मुन्स का निकट सम्बणदी मुरिल्ला है एक सोठारवा कुछ्षिन है चमगादर टेड़े एवं कभूतर के पंग होते हैं तो याद रखे सम्रूप चमगादर टेड़ एवं कभूतर के पंग सम्रूप होते हैं वैसे एंग जो हमारे पूरबज में फंकसंच में थे लेकिन अब हमारे सरीरों and कोई कार नहीं राः आ जैसे appendix nectitating membrane आप में इत्यादी एक सोनी सवा कुष्चन है वह जीव जो मेट कारवन पदालत्वों पर उखता है क्या कह जाता है तो याद रुखिए सेफ्रोफाइट जो मेट कारवन पदालत्वों पर उखता है उसे सेफ्रोफाइट कहा जाता है अधीप आदक ऐसा पौधा है जो पोसी पौधा पर रहता है यह उस्ट कटी बंदी है छेत्रों का पौधा है और केट सबसे छोटा वी ओर्चेड का उतार है 120 बार सरी सिपों का युग है तो याद रखना है मैसो जूई महाकल 120 किस बार कुश्चन कारवो हैड्रेट पाचन के अंते मुत्वाद है तो याद रखना है मोनो सेकराइट ठीक है ए ओप्सन है 122 कुश्चन कौन सब पदार सरीर की विद्धी और नई कोश्चाओं के निर्मान में सबसे अधिक आवस्चत होता है तो याद रखना है प्रोटीन सरीर की विद्धी और नई कोश्चाओं के निर्मान में सबसे अधिक आवस्चत प्रोटीन होता है 123 कुष्चन है किस रूम में प्रोटीन का सरीर में संचन होता है तो आपको याद रखना है अमीनो अमीड डी ओप्सन सही है 124 कुष्चन सरीर में यूरिया का संसलेशन होता है तो याद रखना है यक्रत में सरीर में यूरिया का संसलेशन यक्रत में होता है कीट का उत्रसरजी पदारत और तो आपको याद रफना है युरिक एसे कैइड Kaiser के निकलता है यह खेळते हैं में यूरिया निकाला यूरी को टेलिक कहलाते हैं जैसे इस्तंधारी बैसे जीट उत्सराजी पदायत के रूम में मुखता अमोनिया निकालता है एमोनोटी टेलिक कहलाते हैं जैसे आमीवा, हाइड़रा, मचली बात करते हैं 126 पर कुष्टन की 126 सभी कीट होते हैं तो आपको याद रखना है यूरी कोटेलिक 127 बाकुष्टन है रवों के रूम में सबसे पहले किस इंजायम को टेजार किया गया था तो याद रखना है यूरी येस रवों के रूम में सबसे पहले यूरी इंजायम को टेजार किया गया लाइट्वेज फैट को फैटी एसड़ या गलेश्ट रॉल में परिवर्दित करता है बात करते हैं 2800 वा खुश्चन तो उत्षारजी की काई है तो याद रखना है निफ्रोन सिंहीं वा खुश्चन है उत्षाज़ह कैन अध्रोन की काई है यह तंत्त ynतिक नवर्ण एकशनन नीवर्ण का साथ निवर्ण का एकशनर एक नीवर्ण से दूसरे यह तसन 759 taking करता है यूरिया की मात्ता बढ़ने को कहते हैं तो याद रखें यूरे मिया बिकी की खरावी के कारण रख्त में यूरिया की मात्ता बढ़ने को यूरी मिया कहते हैं एक सो तीसवा कुष्चन है फक्ची होते हैं व्याद रखना है यूरी कोटिलेग वैसे जी जो इवरेन के दवारा इवरी कैसे निकालते हैं उसे इवरी कोटिलेग कहा जाता है छिपकली साफ पक्ची 131 वा कुष्चन मनुस के व्रक में पत्री बनती है तो याद रखना है व्रक के पहले वीज में ऑक्सिजन और जी लेट जैसे लड़ों के इस्टलों से ठीक है डिये ऑक्सन सही है 132 वा कुष्चन उंचाई पर मनुस में लाल रुधिर कड़ों की संख्या बढ़ जाती है क्योंकि वहां ऑक्सिजन कम हो जाता है तो आपको याद रखना है हैईडरा में रुधिर नहीं होता है परंतु सुसन होता है 134 वा सुसन किरिया का नियंतल होता है सुसन किरिया का नियंतल होता है तो याद रखना सोचाले तंतिका तंत में सुसन किरिया का नियंतल सुचाले तंतिका तंत में होता है सुचाले तंतिका तंत कुछ मर्ष्टिस्क और कुछ मेरू रज्जू तंतिकाओं का बना होता है तंदिका तंद यह उन सभी यंगों को नर्व सफ्लाई करता है यह आँग की पुद्लियों को सपोड़ता है यह सुदिश ग्रंथियों से पसीने को स्राव बढ़ाता है यह रक्त में सरकरा के स्थर को बढ़ाता है बात करते हैं 135 वे सांस लेने में एक चिक विसाय के लिए इंपल्स फ्यारम होता है तो याद रखें मेडूला अवसे सांस लेने के लिए एक चिक विसायों के लिए इंपल्स का फ्यारम मेडूला से होता है शेरी ब्रम मस्तित का सबसे विक्सित बाद है यह बुद्धी मता इसमेटी इक्छा सक्ती एक्षिक क्रियाओं ग्रान ग्यान बाणी चिंतन का क्यांद है मैडूला ओबला गेंटा यह मस्तित का सबसे पीछे गभाव उता है यह उपाप चै रख्दा भेदय की घड़ यह अनेक्छे क्रियाओं के नेंतन हेतू होता है इस्पाइनल का यह पिती वर्ती क्रियाओं पर नेंतन रखता है मस्तित में आने वाली वो दीपनों का संभाण करता है बात करते हैं 136 एक सामान मनुस्त एक मिनिट में सांस लेता है तो याद रखना है 14 से 18 बाद सी कोवनल गेटा सुसन के रिया का नेंतन मेडूला उबला गेंटा द्वारा होता है शरीर बेलम शरीर का संतुलन बनाये रखता है यह एक चेक स्पीसियों की संभच्चन पर नेंतन करता है बात करते हैं 138 वे कोश्चन ही हाइवर नेशन के समय मेडक सुसन करता है तो याद देट रखना है आपको 16 पंप्तीच है इन इस्पिरेशन में मनुस्य 21 फितीसत अक्सीजन लेता है लेकिन निस्वा सिद्वाई में ओटू की मात्रा 17 फितीसत होती है निमलिकित में 140 वा कुश्चन निमलिकित में किसकी उपस्थिती कारण रत में कारूनिक अमल्की चांगता नहीं वढ़ती है तो याद रखिए एनेफिलस 141 कुश्चन नमबर नेत में लेंस पर पढ़ने वाली केड़ों का नियंतन होता है तो याद रखना है आईरिस द्वारा नेत में लेंस पर पढ़ने वाली केड़ों का नियंतन होता है आईरिस द्वारा या कौनिया की पीछे इस्तित होता है कौ मस्तिस से कखिस भाग में शरीर के ताप को नियंतित करने का केंद है तो याद रुखना हाइपो थेलेमस हापो थेलेमस हाइपो थेलेमस में शरीर के ताप को नियंतित करने का केंद होता है हाइपो थेलेमस गोंग प्यास ताप नियंतित त्यार घेना पसीना खुशी गुस् सबसे लंबी कोच्छका होती है तो याद रुखना है आपको यह होती है तंदिका कोचा एक मनुस इसमिती हो बैठा इस मनुस के मस्तिष्क क्योंका कौन सा बाग करवावित हुआ है तो याद रुखना तो याद रुखना है मस्तिष्क में होती है 146 बाग्वित में से किस जन्तु में तंदिका तंद्ध नहीं होता है तो याद रुखना है आधिक विख्षित होता है तो याद रखना है प्रमस्तिष को 148 वा कुछन लेंगरहंस के उपदीप पाए जाती है तो याद रखना अगनासा में अगनासा दूटका लेंगरहंस दूटका अगनासा में पाए जाता है इसलेट और लेंगरहंस से इंसूलीन सरावित करता है इसकी कमी इसे डायोटीज याचीनी करोड होता है इस वीमारी से दूर करने के लिए इंसूलीन का इंजेक्शन सुई अगोली लेना पड़ता है पिट्रोट्री गलाइंड को मार्श्कर गलाइंड भी कहा जाता है यह सब से छोटी घृति घृति में मानवस्तिरस में यह पाये जाता है तो हढो wal करते हैं सोटरोफिक हार्मों से कि याद रखनें पिट्टिंट्री गलन्ट शे बिद्धी हर्मोन सिरावक पिट्टिंट्री के रिशतर हार्मोन या t प्रोट्रोफिक हर्मोन्स एस्टी एच यह हर्मोन विद्धी को नेतित करता है इसकी अधिकता से गीगांटीव भीम काड़ता है यह कमी से ड्राइटीव बौनापन होता है मानोशरी का सबसे वड़ी ग्रंती थायरोइड ग्लांड है यह लेरी नेक्सन के पास इत्तित होती ह इस गलाइड से थायरोक्सिन हर्मोन में हरावित होता है इसका निर्माड आयोदीन से भ्रोटीन में होने वाली फाप्चे किरियान पान निनतित करता है यह को यह सउस्टस में साहिक होता है एर्डिनरल ग्लाइंड किड़नी के ठीक ऊपर पाये जाता है यह सरीन में खने लवड़ों को निंतित करता है यह एड्रोजन सेक्स हर्मोन स्रावल करता है जो सेकंडरी सेक्सूल चरेक्टर दुतिय लेंगे ख्लेक्शन को निंतित करता है दाड़ी मूचाना जन्नांगों का विकास सरीर के अन्न भागों में बालों का आना बात करते हैं हम लोग एस सो पचासवे कुश्चन की सबसे बड़ी ग्रंती है तो याद रखाएं यह क्रत ठीक एक सो पचास कुश्चन होगा अब आंगे देखेंगे लोग पचास ओ ठीक चलिए तो हम लोग बायलोजी से संब्दित ऑब्जिक्टिव कुश्चन देख रहे थे और उनकी आंसर तो चलिए अब लोगे एक सो इंक्यावन तक खतमता चु दोनो निम लिखित में से कौन सी गरंती अंत्रा तो था बाहस्तरावी दोनों हैं तो याद रहुआ पैंगरी आज घ्यक्ति अग्ना सेंता तो था बाहस्तरावी दोनों बाई puntos दोनों एवसी गर्ण्थी जो नलिएक ग्रंथी फोटी हो क opens चrah ऑर वैसी ग्रण्थीं किरियाओं पनियंतिन सब्सक्रायाओं र alarm subscribe नलिम नोब नीएक पनियन तो ग्यास ? डाइवटीज इंसी फिर्स रोग होता है तो याद रखना है इंसुलीन की कमी से डाइवटीज इंसी फिर्स रोग इंसुलीन की कमी से होता है कि त्रेव पन कुश्चन लक्त में हार्मोन निम्लिकेद में सिक्किस तरह उपस्तित रहते हैं तो याद रखना उप्योग सभी तरह से, डिनर, मोनोमर, पॉलीमर बात करते हैं, 106 मुनम्र पन कुश्चन की, गरब निरोधा गोलियों में अधिकतर होता है, तो याद रखना, और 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 टोजेन एवर फ्रोजिश्टन गरब निड़त गोलियों में अधिक होता है और अफ्रेजर्टी के यह लड़कियों में सेकंडरी गिरोध के लिए मेंने किष्icion से कौन सा जन्तू utilize के साइक द्वेलिंगी होता हैं याद रखना है जॉंक जॉंक दूइलिंगी होता है वैसे जत्तु में मेल और फीमेल एक ही पर रहते हैं उसे दूइलिंगी कहते हैं जॉंक केंचुगा बात करते हैं 155 वा हुए 106 वा कुष्टन तो रहत मचली होती है तो याद रखना कीट संतावन कुष्टन नंबर हाली में लुप्त पक्षी है तो डोडो हाली में लुप्त पक्षी डोडो है यह मौरीसस में पाय जाता है आरके ओक्टी रिक्स तो पक्षी एवं सरीशेव के बीच कड़ी कहा जाता है बात करते हैं 158 वे क्ष्टन की अंठावन ना उड़ने वाला पक्षी है तो याद रहा है इमू ना उड़ने वाला पक्षी इमू है मोर भारत का राश्टी पक्षी है इसका विज्ञान एक न लीटों का मुख लक्षण तीन जोड़ी टांगे होती है एक सो साथवा दूई नाम पद्धिती के जनक है तो याद रखना लीनियस दूई नाम पद्धिती के जनक कौन है लीनियस मच इस्तन्धारियों का सबसे मत्पूर लक्षण है तो याद लखना चार कोश्टी है दर्मा सलक भूगित पक्षों इत्यादी से मचली की फैचान होती है बात करते हैं 163 हेल एक इस्तन्धारी है क्योंकि चार के गोश्ट का हेदय होता है इसमें ठीक बात करते हैं 164 वे कुष्चन की है ओडन मचली है तो याद लूँआ समुद्री घोड़ा सी ओप्शन है 164 165 जी बिग्यान के जनक है तो याद लुखना अरस्तु अरस्तु गोजी बिग्यान का पिता कहा जाता है वर्गी करेंड की आधारिकाई है तो याद लुखना इस्पीसी जी 167 रोधीर में अधिकतर CO2 ले जाई जाती है तो याद लुखना वाई कार्वूनेट आयनों के बात करते हैं 168 रोधीर इसकंदन के लिए सहायक है तो याद लुखना CA पिलस पिलस सी ऑप्सन है 179 शरीर में फॉस्पोरस पाये जाता है तो याद लुखना अरस्तियों तथा दातों में सी ऑप्सन है 170 कुष्चन में माराओं के लाल रदेट कड़ूं का जीवन काल होता है तो याद लुखना 120 दे 120 दे 171 सरीर में सबसे बड़ी पेसी पाई जाती है तो याद लुखना जबड़ी में वाहे करंड कठोर लचीला भाग बना होता है तो याद लुखना उपास्थ से वाहे करंड कठोर लचीला भाग बना होता है तो फास्थी का निर्मार कंगाली सयोजी उत्कों से होता है यह अरद ठोस फार्दसक यह लचीला गिलाइको प्रोटीन से बने मैटिक्स से बने निर्मित है अस्थी एक ठोस कठोर मजभूत सयोजी उतक है जो ज़द्वों मैट्यक्स से बना होता है मैटिक्स में कैल्सियम मैगनेसियम के लबण पाये जाते हैं मास्थी सथी के जोड को लिंगमेंड कहते ह 153 की मानौ की रखत्रक सावान pH इस्ध मान महता है यहाद रखना है साथ- Virtual नाव्यार्ण किसा पीएज माने साथ दसंबल चाहर है अमली ए गूलत पीएस सेवन से कम होता है, 187 होता है, चारी ए गूलत पीएस सेवन से अधिक होता है, ठीक, बात करते ही 174 कुष्टिन नमर, अधिक समय तक जब व्यक्ति में रखते स्राव रुपता नहीं है, तो इसका कारण ज्यमिल व्यक्ति में रख पिस्राव रुपता नहीं है तो इसका कारण विम्दान होता है विविलेड में बिलेड फिलाज में 50% होता है इसका रंग हलका पीला होता है इसमें 90-30 जल और 10-30 कारवो हैड्रेट फ्रोटीन फेट मिनरस इत्यादी होते हैं लिबोसाइड एक विकार का ड और रूदेयरदाफ का नियंतन करता है तो याद रुखना है अधिनल préICIA और डवाइबयूला नाहा होता है याज़सरावट होता है किसे इमर्जेशी हर्मोन भी कहते हैं ईरकना को लड़ो या और उयक्ति हर्मोन भी हादा रीकोजन को फिल्पोज में परिवर्दित का 给我 scratched करता है एर्डिनल ग्लाइंड को इमर्जैंसी ग्लाइंड भी करते हैं थाराइड ग्लाइंड से थाइरोकसीन नामा खारवन रवित होता है जिसकी कमी से सरटीर रोग होता है इस रोग में मनुष्का सरीर सारीरे के वन्मान से विटास रुप जाता है 308 का 25 परस का बच्चा दिखाई देती है बात करते हैं यह 176 वे कुष्टन की रुधिर का धक्का जमने के लिए आवस्ट रख है तो आपको पहले भी बता चुके हैं कैल्सियम 177 वा कुष्टन है रख्ट के पिलाजमा में सबसे अधिक होता है तो आपको पहले भी उत्मा लूँ है 77 परस जल होता है सबसे जल होता है 90-30 178 रुधिर में एंटी सकंदन पदाद मिलाया जाता है तो याद रहे हैं सोडियम ऑक्सिलेट सबसे जाने वाला उतक है विभिन अंगों और उतकों से समध्य करता है कि भीदिया अक्रां का कुल या कि पिकार की गदियों के लिए फेशी उत्हों और यहां उत्तरा हैं भी जचैनल आक्तरानों की आवश्यता होगे था माध करते हैं दिक सोब्सक्राइब अधर तक कि जीवंच Racine एनफलीच में सरतों खोजा था तो याद रखें रउनाल्ड रोस में मानोवाली या परिजिवी के जीवन चक्के को एनफलीच फ्लेच की खोज रोऑनल्ल रोस में एलेशंविंगी ने Pegaslin नामक एक एंटी वाइटी की कुछ की थी बात करते हैं एक सविट्क्यासी ट्रिपनो सौमीसिस रोग की बहार के तो याद रखना सीसी मक्खी टेट्पू 900 मीसिस रोग का बात सीसी मक्खी है इस रोग में व्यक्ति को नीन के कारण बुखार आता है एंड मक्खी, काला जार के लिए उत्तरदाई पूरोटु जुगा लेश मानिया बात करते हैं मलेरिया के लिए मत्कूम दवाकुनैन निफकासित होती है, तो याद रखना है सिंकोना की छाल से, ठीए, 184 वा कुश्यन, मनुस्में प्लाजमोडियम हमला करता है, तो याद रखना है आपको, मनुस्में प्लाजमोडियम हमला करता है, यह तरेक पुश्ट्टाओं पर एक उप्शन सही है बात करते हैं लोग 185 निम्ल कित्मे से कौन सा वहां करना रोप का जोड़ा सही है तो याद रख्या एक उप्शन है क्यूलेक्स फाइलेरियोसिस क्कोलेक्स फाइलेरियोसिस सद्दाण करेम कि हैज्रण सेंड़िखाल दियाद रख्या मास वग क्षी है वैसे जो सड़े इचीजों चीजों होते हैं में जिवी कहलाते हैं वैसे जीव जो झाते हैं को और 被ंसे कीट जो कीट खाते हैं इंसेक्स कहलाते हैं कि सुस je वूरस के लादे हैं बात करते हैं एक 178 कुष्घ per निबलेखित में से किस चंतू में तन्तिकातंट तो होता है पर उस lass नहीं होता है याद करक ना है हाईडरा हिडरा में तन्तकातंट होता है लेकिन मोश्त त»,188 एलीफेंटिस से फैलता है तो याद रखना क्यू लेक्स मच्छत एलीफेंटिस फील पाओ फैलता है मदा क्यू क्यूमू लेक्स मच्छत गवारा यह रोग वाउ चीरिया बॉंको प्ठी नामक हैलेमंथस से होता है 180 नेमखत में से कौन सा ज़न्तू सुसंग तो करता है। पर इंतू सुसंग नहीं होता है disciple तो याद रखना क्याशुवा क्यांचुण स्था क्याश्ण करता है लेकर उसमें थ्लम्स बात करते हैं अगला एक्सोंड नम्म तिल चैब चुट्टे में सोशन अंग होता है तो छुट रियाद रखे ट्रेकिया तिल चैब में चैब में सोशन अंग ट्रेकिया होता है बड़े जी लंग से याफ श्मय द्से करते हैं जीसरी मनोस उसे मäडगometer होता है अतीसारो एसकिरिस नामक निमे टोड, निमे टोड के दृ कारण उंकुद पनूता है यह गहरेलू मक्ही द्वारा खिलता है 192 वाख कुष्चत, मक्ही के लावा को कहते हैं तो याद रखना है मैगर्ट कौन सा कीट नहीं है 193 वा कुष्चन है कौन सा कीट नहीं है तो याद रखे विच्छू ठीक है 193 का सी है 194 घहरेलु मक्खी के लावा को कहते हैं तो याद रखना मैगर्ट ठीक है क्यों सऺखते अजय के माद्धि मधुमक्की से संब्धय थ्याद रखना एफी मादुमक्की पालन को आएकी कल्चा कहते हैं यह बितकी से ऐक हैं 116 पुर्च निमिलिक्नन ने से कौन सा सिलक बरक मैं से संब्धुचिशा इसाल्स जोड़ नन सैरी कल्चर्च से यह उपच्छं से проект 190 मधुमक्यों में संचारं का साधन है यार्द्ट ननांच मधुमक्यों में संचारं का साधन है जुब मधुमक्या डांस का मनें लगाया मधुमक्यों दूसरे को संगहं दे से पहचान चाहिए है मदू मख्यों में फॉर्मिक एसिट पाया जाता है जिससे गठिया की दवा बनाई जाती है एक सो अन्थार में टीसी टीसी मख्यी कि टैसो टीसी मत्खी कि निमलिकत में से कौन सा रोग फैलाती है तो याद रखना स्लीपिंग सें सिकनेस हो श्लीपिंग सिकनेस निद्ड्रारो हूता है इसे ट्रेपी इन सवह नामक प्रों तुछण औरаг के कारण होता है यमादा एनो फ्लीज है है जर आया रोग विबियो कॉलेरू नावक जीवारू की कारण होता है एक सो नन्यावे कुश्चन नमबर पिलेक किस के द्वारा फैलता है याद रखना उपयुक्त में से किसी के द्वारा नहीं है फिलेक बैसीलस फ्रेश्टिस नावक जीवारू से पहलता है इसका संक्वन्ट चुहों पर पाई जाने वाले फिस्वों से होता है सौबा कुश्चन काला जार रोग ने मिल्कित में से किसके करता है याद रखना सेंट फ्लाई काला जार लेस मेनिया नम प्रोटू जुगा से फैलता है इसका वाहक है बाहु मक्षी बालु वालु मक्षी यह रोग अस्तिव अच्चा को प्रवावित करता है तो चलिए हम 200 कुश्चन तक कंच कर चुके आंगे हम देखेंगी आंगे जितना भी कुष्चन है ट्रीक है अच्छलो दोस्तों तो चलिए अम लोग बात कर रहे हैं ऐस जो जो अप्जिक क्कूश्चन देख रहे हैं तो अफ्लोग दो सो कुष्चन तक कंच में शुद्वी लेक्च्च को जिस तरह इसे देखा था उसके जितने भी चैप्टर थे सभी उसमें पड़े हुए तो वहां जाएकर आप नहीं भी देख लें और इसे भी देखते हैं तो एक सो एक तो तोशके हमारा दोसे एक आपकूर के स्थी के सार फूल हाती के पेर जैसा हो जाता है इसलिए इसे रोग को फील पाउं एलीफेंट इस इस कहते हैं बात करते हैं दोस्तों दो बार कुश्चन उस विज्ञानिक का नाम क्या है जिसने मदुमक्षियों के संचारण की भासा का पता लगा है तो याद रखना काल वान फ्रिस यह एक सो तीन भाग घर गोवस तथा मनुस में सबसे च्छोटी हड़ी होती है तो याद रखना है इस्टे पीच इसमार सकती की हानी किसके नस्ट होने से होती है तो याद रखना है सहरी विम ठीक है दोसो पांच कुश्चन नम्ब एक लंबे संकर फौदे में सो परागन करान पर लंबे वागने तीन अनुपाते एक में पराप्ते होती है आप इडाम सिद्घ करता है यादरिखन फित्थक करण का नियम मैंडल द्वारा फित्थक करण का में या इस दिखरता है यश्चन पराप्ते नाटा पर दिय के वीच क्रॉसत तब पहली मैं सभी लंबे लक्षणों के गुड़ आपस में मिलाया जाता है तब दोनों लक्षण आपस में मिल जाते हैं किम्तु अंगली पीड़ी में दोनों गुड़ अलग अलग हो जाते हैं बात करते हैं एक तुरभावित्ता का नियम लॉब डॉमिनेंस जब दो लक्षण एक साथ रहते हैं तब उन में एक पिरभावी ततना दूसरा आप पिरभावी होता है जो लक्षण पिरभावी होता है वहीं अंगली पीड़ी में देखाई लेता है बात करते हैं दोस्तों छे कुश्चन नमर अनुवांसिकी या नित्र स्क्रिया को अनुवांसिक या आंतनिक कहा जाता है तेस्टी टि대्यूट वैबी यह मेल एंड फीमेल तीश्चू को टिस्योंरों मेफ फ्रज करा कर जाइगवट बनाया जाता है तत्था इस जा затॉद्ध को किमेल ओब्री में रह दिया जाता है इस ग्रिया तो तवारा उत बिंग जॉन्स को अब ट्रांस पोसंस कहा जाता है इसकी खोई वार बार वेरा मी क्लेंटक द्वारा किया गया था 208 पुश्चन अनुवान सिक लख्षा जनक के संतान में किसके द्वारा होता है तो याद रखना है आपको जीन 209 पुश्चन गी बिग्यानिक 5 जून का दिन किस रूप में मनाते हैं याद रखना 200 वातावरेंट दिवस के रूप में चैनी मा गिल्प मांचून को 20 अनुवरेंट दिवस मनाया जाता है बात करते हैं 210 कुश्चन जलीए वातावरेंट के सूप जनती और पात्पों को समलित रूप से कहते हैं तो याद रखना फिलवाप जलिए वातावेंड में सुख्च बीम और पात्पों को समलित रूप से फिलवाप कहते हैं किसी छेत विसेश में पाए जाने वाले पौदे को फिलोरा कहा जाता है किसी छेत विसेश में पाए जाने वाले ज जन्तुओं की दूलव जातियां कहां परही केरल में ठीक है बात करते हैं दोसो बारा कुश्चन भारत वर्सकी का राश्टी फक्षू राश्टी पुस्प पुस्म है वियाद्र की कमल भारत का राश्टी फूस्म कमल है आ 사용 को पता होगा राश्टी फक्षी मोर राश्टी फसु वाग है राश्टी फल आम है राश्टी फ्ल जलेवी ए राश्टी फख्ष नेवी ठीक राश्टी पक्षी नीम राख्टिय बेक्ष नीम याद रखिए राश्टी बेक्ष वर्गत है ठीक हो नीम याद रखिए गलफ फ्रेंट हो गया है ठीक है एक सो तेरह कुश्चन नमबर रेसों की फसल जो बारत में सबसे इधिक छेत्म होती है तो याद रखना है कपास, रेषय की फसल कपास भाधति में सबसे अधिक चित में वही जाती है, यह पोदा काली मिट्टी में होता है, जूट से पूरा बनाया जाता है, सबसे अधिक जूट की केती फ़स्टम मंगाल में होती है, एक सो चौदाए वाप्षण भारत में होकी इस्ट्रेक्ट किस से बन दी है याद रखना मोरस अलवा बी ऑप्सन सब्सक्राइब कि दो सो कम्रा क्रिकेट के बल्ले किस लगडी से बनते हैं याद रखना सैलिक्स फुर फुरोया क्रिकेट का बल्ला बैट सैलिक्स फुर फुर्फरिया रिया से बलता हैं टीक के पोदे का वोटनीकल नाम टेक्टोना ग्राइड इंडे से बात करते हैं दोर सो अफसुता कुश्चन वी सीजी का रखना तो याद रखना बैसिलस केलिमेटी ग्यूरेड वी सीजी का टीका छे रो टीवी में दिया जाता है टीवी माइक्रो वैक्टिरियम टीवर क्लेसिस नाम बेट जीवान से होता है बात करते हैं 217 वाक्ष्टन फसलों का हेर फिर्फिस के लिए अवस्यत क्यों होता है मिर्दा की उर्वरक्ता बढ़ाने के लिए डी ऑक्ष्टन है 270 का 218 सीदकाल में तुसार पाले कभी तरण कहां पाय जाता है याद रखना है उत्कों में निर्जली करन कथा यांत्रिक छती हो जाती है बी ऑक्ष्टन सही है नीस डी अने का किंतिम सर्ष्टिख रभी तेह मं किस न Computers किसे ने किया था तो है जात रखनार कोई से आपसन है कॉन भर्ग दीनए का किंतिम सल्सलेशन क्यार्वर्ग नहीं किया ता वार्षन और्टिक ने n डी ने में कि डवल हैलेक्स रचना का पतला या 1993 इसके लिए एक अनुवांसी पदायट है इसके एक छोटे सिभाग को जीन कहते हैं या माता-पिता के गुड़ों को संतानों में पहुंच जाता है डॉक्टर हर कोविंद खुराना ने 1968 में जेनिटिक कोड की कुछ की थी ठीक है इसके लिए उन्हें नोवल प्राइब भी मिलाएं बात करते हैं 220 कुश्चिन नमर एक जीब जिसमें दो समरूपी अनुवांसी की कारकों का जोड़ा होता है कहलाते हैं तो याद रुखे सम किस कुश्चन राइवोसॉम्स किसके बने होते हैं याद रुखना आरेने प्लस प्रोटीन 222 कुश्चन निमलिकित में से सूत्त विभाजन की सबसे लंबी स्टेज कौन सी है फ्रोफेज ठीक है 223 कुश्चन मेयोसिस की किस स्टेज पर गुड़सूत्रों की संख्या आधी की जाती है तो याद रखना है एनाप्फेज फर्ष्ट निमलिकित हम किस ने की थी तो याद रखना फिस सर्व कि 225 क्रोमोसोम किस के बने होते हैं तो याद रखना उप्रीक्त में तो सभी के द्वारा डिन अरेने प्रोडीन ठीक बात करते हैं दोसे चट्वीज जीन्स किसके बने होते हैं तो याद रखना है फॉली नीव निवकली युटाइड़िश 27 27 सब्द किस ने दिया याद रखना है रोबाइट हो रोबाइट हो ने सब्द दिया अठारे 1613 में एवी लियून वर्ग लियून वैन होग जीवानों की कोच की थी टोबर ग्राउन 1831 में केंदर की कोच की वाल्टर फ्लेमिंग ने 1889 में मेट्रोसिस डिवीजन का पता लगा है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने फैनसलीन का खोच की थी किलोरोफिल किसमें पाए जाता है तो याद रहना है किलो फिलाष्ट के गराना में होता है फोटो सेंथिस कलाइट रियक्षन इसमें होता है इस्टेरूमा फोटो इसमें होता है जड़ में पाया जाने वाला फ्लाष्टिड को लिको फ्लाष्ट कहते हैं यह रंग ही हिन होता है वह संकन संचे की कारण खूल जाता है अंगला कुश्चन है 239 डीने अनुवासिक पदात है इसका ट्रुबल प्रमान वियाद रखना है विक्टेरिया में ट्रांस्फॉर्मिशन प्यों डीने अनुवांसिक पदात है इसका प्रवल प्रमाड बैक्टेरिया में ट्रांस्फॉर्मिशन है 231 कोश्चन कोश्चा का पावर हाउस है यहाद रखना है माइट्रो काइंडिया वियो संग है प्रमाड बैक्टेरिया माइट्रो काइंडिया की कोश्च के लोग कर ने किया लेकिन माइट्रो काइंडिया नाम सी बैंडा में रखने रखा प्रमाड परीवन होता है यह निवक्लियो लस्ट निवक्लियस के अंदर एक गुल आक्रिक्ति होती है जिसे निवक्लियस खहते हैं यह आर ने एवन प्रोटीन संसलेशन में सहाइक होता है बात करते हैं 232 क्षचन वाइव मंडल में कार्वन डाई उक्साइड की मात्रा ल कि दोसर 34 क्षिंशं खंद संखला बनाई होती है है याद रखना उत पादर एवं भुबताओं होता है फार फेजिव बयादक पनाते हैं यह जीव दूसरे जीवों से अपना बोजन प्राप्फ करते हैं जिसे हेरण वक्री स्यारवाग इत्यादी अगट करने वाले जीव को अवेटत या मित्तोग जीवी कहते हैं जीवाड़ों वीसाड़ों अवक्यत्यादी 235 कुछिन किसी निश्चेच्च्च जसे तालाव आदी में पोधों वजन्तियों के वीच पारस्परी संबंद को कहा जाता है 236 कुछिन क्रॉफ रोटेशन से लाप होता है बहुमी में औरवर्टा में बढ़ोत्री 237 कुछिन नमर्थ सुई की सूर की रोशनी से अल्टा वाइलेट केने निकलती हैं जो को तपादित करती है तुवियाद रखना ओजों 38 अमले बर्शा का प्रिमुक कारण है तो याद रखना बाइफितुशन द्वारा ऐसो टो की मात्रा में विध्धी 49 वारत में मिर्दा परदन का सबसे गंभीर कारण है वन कटाओ 40 मेर्दा कर्ण की सतय पर मजबूती से चिपकी पतली जल पर कहलाती है तो याद रखना आधिता जल्ग मेर्दा कर्ण की सपर्पन मजबूती से चिपकी वतली जल पर आधुता जल कहते हैं को इसका जल जड़ द्वारा अवसोसित कर जैलम द्वारा पोदों के अन्य भाव में देजा जाता है एक तालीष जल क्रांती जोबियाहर रहा चिकनी मिट्टी को इसे चिपकी मिट्टी को चलकरांती कहते हैं 42 खाद कड़ी में साकारी होते हैं व्याद रहां फ्रात्मिक उब्रोगता 243 पात्पों को मिट्टी से जो जल मिलता हुआ है व्याद रहां केश का जल जबालीस कुश्चन पात्पों जो चक्तानों की सेताय पर रुखते हैं लीथोफाइटस कहा जाता है वायू का मुक फेदूसर है वियाद रहां सीव करवन और ओंपसाइड ठोस करवन मुटाय और ऑक्साइड खोस्वारा भी कहा जाता है व्याद रहां जीवों का समुदा युप परस पर प्विति की गया करें सेहतालीस पित्वी के सभी जीवों को क्या कहते है वियाद रहां जीव मंदल ऑद्वारा रहां सदेव सिधा 59 मिर्दा परदन को रोका जा सकता है बन रोपर 50 ग्रेन हाउस प्रोहाउस के एकत्त होने से होता है तो यह आप रखें बाई मंडल में बढ़ती हुई आनिकारक जैसे CO2 बाई मंडल के उपरी सतर पर पिथवी के तामान में विद्धि करती है इसे ग्रेन हाउस प्रोहाउस कहते हैं ग्रेन हाउस प्रोहाउस प्रोहाउस सबसे अधिक जिम्वेदार है CO2 चलिए तो 250 कतम हो चुके हैं आगे देख बात करें वाइयलोजी से संबंदी और हम लोग अभी तक बात कर चुके हैं 250 तक यानिकि 250 कुष्चन हम लोग खतम कर चुके हैं तो याद रखना है इस से जितने भी लेक्ट्चर बनेंगी और अबब्जीक्टिक कुष्चन से वाख वो जनरर साइंस की सुची में सभी ले गाएंगी तो अब बात करते हैं दोसों 59 question में तो या रखना अल्ब कालिक एक बरसी है वह पूर जिनका जीवन चक्क छे से 10 सबदाए में पूरा हो जाता है तो यहां question है अल्ब कालिक एक बरसी है वह होते हैं जो अपना जीवन चक्क पुड़ा करते हैं तो याद रखना डी अप्शन से ये 6 से 10 सप्ताय में दूसरा कुश्चिन रेका दोसो बावन सकरकंद में क्या रूपांतर होता है तो याद रखना जड़ सकरकंद जड़ का रूपांतर मूली गाजा चुकंदर सल जम एबन सकरकंद का खाने युग भाग जड़ होता है अद्रखल्दी और्वी फ्याज अलू का खाने युग भाग तना होता है ठीक याद रखना त्रेफन कुश्चिन दोसो त्रेफन एक जीव दूसरे जीव पर विद्धी करता है परंतु उससे भोजन नहीं लेता है वह कहलाता है तो याद रखना अधी जीव दूसरे जीव पर विद्धी करता है परंतु उससे भोजन नहीं लेता है अधीव पादक करता है चमवन कुश्चिन दोसो चमवन आरोहन मूल पाए जाती है तो याद रखना पान में आरोहन मूल पान में ही पाए जाती है बरगत में इस्थम मूल पाए जाता है और पौधरी को सहायता पिदान करता है पच्छपन कुर्शन नमर नेम लेकित में से आगूर पोसी बीज होता है तो यादना मतर 56 बीजों का अंकुरन जब जल फल के अंदर ही होते हैं कहलाता है तो याद रुखना वीवी वीवी फेरी जब फल के अंदर अंदर में अंकुरित होते हैं तो आप की बात करते हैं संधावन जो पादप जीवनमें केवल एक बार प।स्द में दारन करते हैं ठाटे है तो याद यह पादप जो जीवन में एक बार पुष्वधारण करते हैं, मोनोकार्पिक कहला न बीपादप जीवन म ह glance कि बार कुष्वधारण करते हैं supremacy पॉलीकार्पिक कहला। प्तियों में नहीं होते हैं, तो याद रखना, लेंटी सेल, पतियों में लेंटी सेल नहीं पाये जाते हैं, बॉन्दी के वागुए वागुमें जलकवास को रूप में उड़ना, वास्पोर सेजन कहलाता है यह क्रिया पत्ती की निमने सकता है और उपस्ति रंदों द्वारा होता है तरह है हमारा 69 रवट छीर वाहे का किस में मिलती है तो याद रखना कॉर्टेक्स 60 जड में पास जणो के निकलने का इस्तान है तो याद रखना परी रंव 16 मेंडल अपने पयोग में सफल रहे है तो याद रखना उन्होंने एक समय में लक्षन का भी समय किया सहिए उन्होंने निरिक्चन को पूरा व्योगा रह रहा उन्होंने f3 का अधियन किया मेंडल है मैं एक लक्षण का अध्यान किया निरीकचंग का पूरा वहरा रहा vy कोिस्ते संए पंडेन किया इनके अनुषार नहीं जाती कि उत्पत्ती आचानक परिवत्टन के कारण होता है जीवह इनुट न उचानक tag पारिवार्टन को पुत परिवारृतन का थे अंगला कुश्यन है 63 अमल वरसा होती है तो याद रखना सल्फिरिक अमल सल्फिरिक अमल वरसा सल्फिरिक अमल एसो 2 के कारव नाइटर्श अक्साइड एंट्वों कुभास गयस कहा जाते हैं बोज पत्ते किससे मिलता है तो याद रखना वेटोला की छाली 65 question number लगभी रिर से कहलाते हैं तो याद रखना लेंट यह ओप्शन सही 66 question सिर्खा का खट्टापन किसके कारान होता है तो याद रखना acidic अमल सिर्खा का खट्टापन acidic अमले की कारान होता है टार्ट्रिक अमल इमली में पाए जाता है लेक्टिक अमल इकारन दूद फटता है यह अमल मास्पेसियों में जवाँ हो जाता है तब व्यक्ति कुछ थकान में सूस होती है तो याद रखना व्रोटिया मोनोस्परमा ठीड यह अप्सन सही है फिलेम ऑप खॉरश अलसट एडवर्ग जेनर ने खुछ की थी तो याद रखना स्मॉल फॉक्स की व्यक्सी नेशन की एडवर्ग जेनर चेचक टीगा की खुछ की थी छह रोग हैजे की टीगी की खुछ को रिड़र ने एक जेचाते की थी एंटिजन है एटनर लगम हारे एक एक प्र म्मोर्टी यह प्तुक्स सब्सक्राइब बने होते हैं जब कोई बाहरी जीव किसी ब्रक्ति की उरुमें प्यर्विस करता है तो वह पारोग चुल्वा आपपरोग चुलोग से गुछ पौ की कर अधवादन करता है उससे इसी प्रोटीन की एंटी जनस कहते है त्वीजी निर्माड होता है जिसे आन्टी वाडी कहते है यह वीमारीयों में सच्छा करता है त्वी नहीं。 के बात कर देए हैं 270 मेरत 10 सत्र संसार में मानव जंसक्या में फॉरसों और इसतीयों को sucks ततां वय लिंग ने धारं काण पाते याद रखना इक अनप पाता एक संसार में मानो जंसक्या में फॉरसों योई इस Lazis के एक सेक्स तथा बाई बाई लिंग ने दारण कानपा एक अनपाते एक है अमले वरसा होती है जब जल परयाव बढ़निये पिदूसक से सयुब करते हैं तो याद रखना एसो 2 और एसो 3 बात तर कुष्ट्य नमर पिलिया का कारण है तो याद रुखन है वरस पिलिया वरस से उत्पन होता है या गंदी पानी पीने से उत्ता है इस रोग में लिवार संक्मित हो जाता है तथां कार्णा बंद करते तिया तर क्ष्ट्य नमर करते हैं किसी जीप के ल लिंग सेहलगन के लाते हैं जो उसकी जीन का बात नर या माता का एक्स अथवा बाई गुड़सू अंगला कुष्चिन है 264 यदी माता पिता दोनो रंजक ही इन होगे तो उनकी सब संताने रंजक ही ओफ्चन सही पचर 25 किस परिश्थिति में एक नारी भी हुवाडण्द हो सकती तो या गरतना यदी उसका पिता हुवाडण्द माता वाह ना गरत ने इस्ट है प्रियागरतना है यूके प्रियोटिक इस्ट है यूके रियोटिक होते हैं यूके रियोटिक खुषका में दोरी जिली का आवरण केंदक का आवरण सिगरा केंदक पाय जाता है जिसमें डियने वह स्टोन प्रोटीन पाय जाती है i Freaklayewtics 500 इसमें कीब़ देटीन गॉर्धार करता है एक कुछ कि अज्यीब वैसे जीब जीनका शरीर एक खुषका कबना श्रहें जोशक का वना होता है जैसे कि योग्योहें होता है कि टी सिब वैसे जीब जिनकटी एक से अधि कुछका का वना होता, क् competent कैई शरी से için करना में तोग जीवी कि बात करते हैं 78 कफकों में संचित भोज पतार प्रयाब होता है तो याद रखना गिलाइकोजीन या तेल में 8949शों किसे उत पानि किसके उतपादन में इष्ट का उप्य पहता है याद रखना हैra Geralt औरना की शर्यक्णा मी, DNA उपस्थिट थाइपीन के इस्थान पर, याद रखना हैок यूरेसिल यूराइसिल ॥ डी एने में नाइट्रो जीवनेस बेस्ट दो पिकार का उपता है फोरें किंद्रगत एड़नेन ग्वानीन फाइड मीडीन के अंद्रगत साइटोसीन एवं थायमीन बात करते हैं एक क्यासी क्षिटन देरी के दूत पादक पदार्थों का केड़वन करने बाले जीवाड़ो तो याद रहें हाईवेसी दस बात करते हैं व्यासी क्या है याद रखों यह उप्षन से इसमें एक प्रकार का प्रोजन की दूसर्ण जो कि लोट्री डियम वोटूलियम लीनम जीवान द्वारा होता है जो प्रोजोन वस टॉक्सिन इस्ट्राविश करता है जिस से मित्ति वारेश जो नील वारेस द्रू द्राज से वालों पर संक्मण करते हैं द्रहलें करता है तो यहादी है नहीं करता है 34 सबसे चोटा जीव है सबसे पहला जीव है आर्ची वेक्टरिया 85 क्वश्चान निम्री कितम मैं से सह जीवी जीवारू है तो याद रखना है आपको राइजो वियम सह जीवारू राइजो वियम है दो जीवों के वीच ऐसा सम्मन जिसमें दोनों जीवों को लाव होता है जैसे बहला राइजो वियम दाल का पोधा कबक सेवाल दोनों में लाइकिन का निर्मार करते हैं या लिटमस पत्त बनाने में ओप्य होती है कि लोट टी लियम टेडिनी टी टेडिनी से टेशनर रोग होता है या रोग के जीवान जंग लगे लोहे एगम एवं गोबर पर पाये जाते हैं इस रोग को धनुष टंकार या लोग जे भी कहते हैं 86 साखो दाना किससे प्राप्त होता है। या रखनास साइकर्स से isयकस को सागो फ्लाम भी कहते हैं साइकर्स जाण धर जाते हैं रिकर्डंक生 में लाट जिवड जीवास में ६ैसे पौदेजिन मे जट तना पत्ती फोल इब फाल फल भीज सबी पाए जाते हैं इस पॉधिय में बीच फल के अंदर रहता है अमिर्थ जीवी अबर्थ जीवी कहलाते हैं आम कठल जामुन दान इक्तियादी 87 कुश्चन कुनेन प्राप्त होती है तो याद रखना कुनेन होती है सिनकोना से वी अपसल सही हो इसका उपयोग मलेरिया में होता है अठासी कुश्चन अधिकांस इधन के रूम में प्योग होने वाले सकता है पूदे मार मेमो रियल मायमोस मोसी फीमेली बात गेमी नी खुल के अंतर इंधर का गेंग मकका गंणा वास तो जो इत्यादी पूद आते मारा वे सिक पूल के अंतर का पाउस गोढ़ा वेंडी इत्यादी फूला तें क्रोशी फेरी के नंदर मूली सल्जम शर्षम प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर का पिती पादन 1901 में किया गया जाती की उत्पत्ति अचानक परीवतन के कारण होता है जीवों में अचानक परीवतन कोज परीवतन कहते हैं रक्त परविशंचन की कोज बिलियम हारवे ने की थी 1608 किसने कोजी तो याद नगे लगिए अलेकजेंडर फ्लेमिक ने की तीवी महेजय की खूज रौवेट कोज ने की थी 92 नमक्ट निमलिकित में से एक इंजायम सरावन इश्च द्वाराम होता है जो किदवन पादा रखना है जाईमेज जाइमे जन जाइम का तरावन इस्ट गवारा होता है जो किडवन के लिए तरदाई होता है तेरानवे कुश्चन है नमार सहयोगमा योगमा पाया जाता है तो याद रखना राईयो पस्वोग लाइकन किसके लिए तो याद रखना है बी ऑप्शन इसमें सही है किसके लिए होती है सोटू और सीओ के लिए वीए ऑप्शन चौराणवे का सही है याद रखना है याद रखना है डॉक्टर हर गोविंद खुराना है जैनेटिक कोड कि इसके लिए उन्नी सो और सट में नौल प्राइस दिया गया वन जीन वन इंजाइम का कॉंसेप्ट वीडल तथा टेटम की द्वारा दिया गया चौश्हन मैं मनसमे तुचा के रंग नियंतक्ण होता है तो या रखना फॉली जीन सो मैं कि मनसमैं तुचा के निचे मेलानी प्रैडाय जयाती है दो यह पिंडिक इस व्यक्ति में जतना देकोगा बिकाली होते हैं यह जिसले में बेगोरी होगा। निर्मार में प्रिप्त किया जाता है, तो याद रखी ग्रसीलिया, ग्रसीलिया से अगर-अगर का निर्मार होता है. Question number 300, जन्तो फिल है तो याद रखना C तीली रंका, जन्तो फिल का रंक तीला होता है, जिसका रसान एक सूपर, C हो टीस, एच 55, 56, 42, C 40, H 56, O 2, ठीक, किलोरो फाइल, ये, इसमें C 55, H 22, O 5, O 5, N 4, M G, हरा रंग का होता है, ठीक, किलोरो फाइल, बी, तो इसका C 55, H 70, O 6, N 4, M G, होता है, करोटन, करोटन का C 40, H 56, रेड़ गला होता है, ठीक, याद रटना, चलिए तो इसमें हम लोग 300 तक हतम करें चुके हैं, आंगे चलिए हम लोग 301 से आंगे बात करेंगे, हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर बायलोजी के objective questions देख रहे हैं, उनके answers, तो आपको बता दे हैं, हम लोग 300 questions खतम कर चुके हैं अभी तर, तो यह जितने भी lecture बने हुए हैं अभी तर, यह सभी आप लोगों को general science के नाम से जो playlist में सूची बनी हुए है, उसी में पढ़े हुए हैं, और इसते पहले हम लोग जी के chapter by chapter जितने खतम किये थे, वो भी उसी में पढ़े हुए हैं, ठीक है, तो वहाँ जाकर देख सकते हैं, अगर, चलिए 301 वा question है, वरसात के दिनों में भूमी फिसलन्दार हो जाती है, पिया विपना, नील हरित सैवाल के कारण, नील हरित सैवाल के कारण, वरसात के द होता है, विया रखना, सागर में चल, ट्रेचो, ट्रेको, डेस्मियम, एराइथिरियम के उपस्पिति के कारण, ठीक, बात करते हैं, तीन वा question, 303 वा, एंटिवायोटिक, वायोटिक, किलोरिलिन प्राप्त होता है, विया रखना, सैवाल से, 304, अधिकान सैवाल में संगि भुजपलार्ट है, तो याद रखना, इस्टार्च और वायल, जली एक काई का कारण है, तो याद रखना, नील हरिक सैवाल, डी ओप्सन सही है, छटवा question, मौस में संबहन, उर्जा बने होती है, तो याद रखना, मिर्दूर्ट तक्त में, हमारा है 307, किसमें में किलोरोप्लास्ट होता है, तो याद रखना, फ्यू नीरिया, 308, साइकन, साइकस के पराकण, किस माध्यम से होता है, तो याद रखना, वायू, क्या होता है, वायू, ये ओप्सन सही है, साइकस के पराकण, वायू के माध्यम से होता है, जब पराकण की क्रिया बायू द्वारा हो तब ऐसे पर्याद को किया प्रागन के सब्सार को कीट प्रागन केरते हैं सब्सें एसे परागन की जल से हो तब ऐसे परागन को हैड्रो थेला ही कहते हैं, 309 कुश्चन, 309, निम्लिकेत में से कौन सा फादक चीवित जीवाज है, तो याद रखना आपको, साइकस, ठीक है, 310 कुश्चन नमबर, मनस और जानवाओं की आप में पाए जाने पे वाले जीवाणू हैं, तो आपको याद रखना, प्रिसियोड, डॉमोनस, सीटरी, ठीक, याद रखिए, इसमें डी ओप्सन, इसमें ओप्सन अपना, सी ओप्सन, ठीक, बी ओप्सन सही है, ठीक, याद रखिए, एसर रिसिया, खोलाई, ठीक, याद रखना, भी ओप्सन सही है, इसका, फ्लाजमेड क्या होता है, तो याद रखिए, जीवाणू के अनुवाण से, जो कॉमोसम से बाहर होती है, याद रखिए, जब आपको कभी, डॉप्सन में, तो उसे क्लियर कर लिया करो, ठीक, इसमे यहाँ सही व्याख्या में भी सही दिया गया है, बस नहित पर चलिए अंगला 10 कुश्चन नमबर, 12, मनुस का एक कभग जनित रोग है, तो याद रखना है, इसमें रिंग वाण, यहाँ सही दिया गया है, बतावे, इसमें कॉलेरा है, अप्ये दिए दिए दिया है, मनुस में कवक जनित रोग होता है कोलेरा तपेदे को पिलेग जी माड़ू जनित रोग होते हैं तेरे कुष्टन दसाने प्योग साला में प्योग में लाए जाने वाला लेटमस प्राप्त होता है तो याद रखना सेक्षी ठीक है लाएकेन पारन लेट मतबर साला में को सेध रखना फीकास शूर्जा रसायनिक उल्जा में बदल तीन जब पिकास उलिए कुझां लेटा रसायनिक उलकारаю ऑता है को पचाने का कार करते हैं पाचंतंत कहलाते हैं सुसंक वह रसानी क्रिया है जिसमें O2 गेंड किया जाता है जिसके पर शुरूब टूट कर CO2 में परिवर्दत होते हैं पूज्या की प्राफ्ती होती है C6 H12 O6 प्राफ्ती होते हैं सुसंकी क्रिया औक्सी क्रिया है जिसमें पादफ साता है से जल वास्त के रूम में छोड़ता है पती के निचले भाव में पाए जाने वाले से जल से निकलता है सुझन सुनबर कैंसर कसर के सर पराफ्त होता है को कस Studios आप वार्टी काझ और वार्टी काग्वार प्रीचिचाइब बाट करते हैं सतरय कंस्था सेंकौना के पॉदि किस बाह्त से मलीरिया के उक्तिकुनैन क प्राफ करते हैं याद रभना छाल से डिक प्र seráрटकास की क्रिया में एक निर्माड होता है कि उन्नाइस कोश्टियन कि खुच करता है तो यहाद रुखन लूइस कोश्टियन फ्रिकास का रशान प्रिवर्तन रसाइनिक उजाना होता है ठीक यहाद रहा है की सब्सका निर्मी कारगोहेट्रे股 होता है बात करते हैं 22 कुर्जा का किस रूम में संचे करते हैं तो याद रखना संचित की जाती है करते हैं 24 कुर्चिन वीकरन ऊजा रसानिक ऊजा के रूम में उकत्यत की जाती है तो याद रखना संचित वहोजन में करते हैं फिरकास इसे और जल का ठीक है बात करते हैं 26 कुष्चिन पिरकास संसलेशन की फिक्रिया फिकास फिक्रिया में क्या होता है याद रिपना जल के अड़गों का अबगटन होता है जल के अबगटन के फल्परू ऑक्सीजन मुक्त होता है इस लयरेट रिएक्सन क्लोरोव फिलास्ट में उपस्थित गिराना में संपन होता है बात करते हैं 27 सब्सक्रिया बोमी से जल मूलरोम में प्रविस्द करता है longer question 28 प्रवेस और निकास को नियंतित करती है एनीमल सेल का बाहरी आवरण फिलाजमा मेंबरेन का बना होता है सबसे उपियों में लाल रोसनी होता है लाल फिकास में अपहाएं न सिन्सेरिशन की क्रिया होता है बात करते हैं 330 कोश्चन बारत मैं सबसे इदिख खाया जाने वाला अनाजय याद रुखना चावल सबसे इदिख चावल का उतुपादर पश्क्य मंगाल में होता है 31 कोश्चन बनमसंधान सरस्थान स्श्थान इस्तित है तो याद रुखना देखरा दुन में यह भी कई बार पूछा जा चुका है या रखना वन अनुसंदान संस्थान आपका देहरादुन में हैं भारतिय पेटॉलियम संस्थान देहरादुन में हैं कोलकाता सेंट्रल जूट टेक्नोलोजी एंड रिशर्ष इंटिटूट राष्टी एटलस तथा बिसेक मांचित संगतन कोलकाता हैं सिम्ला में सेंट्रल फोटेटू रिशर्ष इंटिटूट है बात करते हैं 32 कुशन आवांचनिय पोधी पोदों को कहते हैं तो याद रखना निकास किस क्रिया से होता है तो याद रखना फिरकास संसलेशन कोश्या में किस बाख में बोजन का उर्जा में परिवर्तन होता है। यह रिखेज कहते हैंies केंद्रक को ब्रेंड ऑफ सेल कहा जाता है पिलांट एवं एनिमल सेल्स में पाए जाता है नियुकलस का खोज रोवर्ट ब्राउन की द्वारा किया गया एक कुछका में होने बाले सभी किरियाओं पर नेतर रखता है किलूरूफलाश्ट पत्तियों में पाए जाता है एकिव लोगि लेजी की द्वारा किया गया इनुकि कि अनापर बोल्जी बोडी कहा जाता है इसरा में पाधा रफ्थों में पर्वेहन में निर्मार की पितम जक्रण है व्याद रुखी फर्ण हरित के लेक्टॉन का फिकास के फोटोन द्वारा उत्तेजन, फिकास के पिथम में परढ़ हरे के एलेक्टरोन का फिकास के फोटोन द्वारा उत्तेजन होता है, बात करते हैं 37 कुश्चन, वास्पोस्थ सर्जन नापने का यन्त है त्वियात के फोटो मीटर, वास्पोस्थ सर्जन की दर फोट पौधों में जल का समभान किस के मार्ण से होता है तो याद रखना है जाइला हूं ठीक है निए सी ऑप्सें सही निए बात करते हैं 49 रिजिक हुजका में भूजन का ग्लू कोज का ओक्सिकर्ण कहां होता है या रहना कोश्का द्रम में जोकिजिक का में भोजैन एवेवन गीलु कोच का झाण कोफिक का द्रम में होता है jours का राइवचिवसOM यह इसमें परोटिन का संससिलेयशन होता है छालीश कुल गोली सिस में सिंध ग्रीकोच आन्तमें परिवर्तित होता है तो याद रखनाव करतें हैं 458 कोचच verr emblem कितने कितने एटीप अडू पराप्त होते हैं तो याद रखना वी ओप्सन सही है 38 से टीप जाली स्कुष्टन नुमर पौदे में मुरजहान किसकी अधिकता से होती है तो याद रखना वास्तो सर्जन की ठीप बात करते हैं 43 कुष्टन कौन सा वदाय सुष्टन तथा प्रक नक्तिट में नॉक्ली घुमाट में तंच की डिपिन मैं अजिट वैक्टिर्यक पालज पाला से टिया जाता है जो बाधिकती किस्टी है कि बात करते हैं 45 कुष्ट्यन अनॉक्सी चसन में स्क्राथ या फूंड पूसीछन औक्साइड बनता है बात करते हैं च्छारीस के द्वारत संसेलिएशन होता है तो यहां तो फ्यू मेरी कम लगा ठीजिवन में चलिए तो हम लोग बात कर रहे हैं तो अभी तक हम लोग खतम कर चुके हैं 350 कुश्चन देखना हैं लोग को जितने भी कुश्चन खतम कर चुके हैं लोग जितने भी लेक्चर हैं जिस जनरल साइंस नाम की फिलेलिस्ट सूझी में पड़े हुए हैं ठीक वहां जाकर देख सकते हैं आप लोग ATP संसलेशन की क्रिया है तो याद रखना उसमा उर्जा सोसी ATP संसलेशन उर्जा सोसी क्रिया है 52 कुश्चन किलोरूफिल की निर्मार के लिए फ़धों को दो धात्विक तक्तियों की आवस्थिक्ता होती है बेहें तो याद रखना मैंगनेसियम एवं केल्सियम केल्सियम से पौदे में केलोरूफिल का निर्मार होता है त्रेफन कुश्चन निमलिकित में किसे ने किसको एंपी के निर्देश्ट करती है तो याद रखना नाइट्रोजन फॉस्ट फॉरस फोटेसियम बी अप्सन है चम्वन एलेक्ट्रोनिक सूप्छम दर्ती का उच्चतम आवर्धन होता है त्रेफना दो लाट गुना त्रेफन पच्पन कुश्चन होता है एक अंगिश्टॉम बरावर्धन तो याद रखना दस की बावर माइनस से दस चम्वन पच्पन कुश्चन लाल पूलों का संक्रण सफेद रंगे पूलों के साथ करवाने से गुलावी रंग के फूल एबन पीडी में प्राप्त होता है या दरसाता है अपूर्ण फिरभावित्ता का नियम अपूर्ण प्रभावित कि नियम के अमसाल लाल पूलों का संकरन सफेद रंगे फूलों के साथ करवाने से गुलावी रंगे पूल एफबन पीडी में प्राप्थ होता है संतावन कुश्चन नमबर कैंसर नमलिकेत में से एक कारण है वियाद रखना अनियंति यह तीब अर्ध सूत्री विभाजन द्वालाँ कि अंठावन कुश्चन नमबर वपाप्चय की दृष्टी में लिकेत में से किस अवस्था की कोश्चा जादा सक्रिय होती है तो याद रखना प्रोफेज अवस्था उपाप्चय की दृष्टी कोश्चा जादufficient सर्वादिक होती है बात करते है 69 कोश्चन एक कोश्च्चा तो याद रखना प्रोटीन कोश्च्च्च्च में सबसेदीध प्रोटीन पाये जाता है प्रोटीन सेल्ट की निर्वान सहाएक होता है साथ कुश्टेयन नमड कोश्ट का सिminister के पिधिपादक किया कोश्ट का सि THOOOO q gentleman याद रखना cldn एटन एं स्वान सी ओफ शवान ने स्वाने स्वान ने कुश का सिध्धान का पितिपादान किया सबसे छोटी कुश्का मार्व पल्युप युप प्लेरो लक्ताह सबसे बड़ी कुश्का सुथ्ट्र मुल्ग का अंडा है सबसे लंबी कोश के अतंतिक कोशिका है 61 जीन में होता है प्रियाद रगना फॉली निउप्लियोटाइड 62 कुशन हर्गोविंद खुराना को नुबल प्रोसकार पराप्त हुआ प्रियाद रगना अनुवान से कोड की कोच के लिए 63 पादप कोशिका में जन्तु कोशिका से भिन्नता के लिए एक मुख लक्षन सभी पदब कोशिकाओं को कोशा भिती सेल्लोज की बनी होती है 64 यदि कोशिका के राइवो सॉम्स नष्ट कर दिये जाए तो फ्रोटीन संसलेशन नहीं होगा यदि कोशिका के राइवो सॉम्स नष्ट कर दिये जाए तो कोशिका में फ्रोटीन का संसलेशन नहीं होगा 65. new click? किसमें होते हैं तु याद रखना है केंद्रक और में कोश्षट का द्रब में पाई जाती है 66. सोशन केंद्र कहा इस्तित होता है तो याद रखना मेडूला कि दिन के समय झोड़ते हैं को यह उक्साइड का उप पहोग如何 करते हैं हैं गई गई हथे सुषंद मैं कार्वाट्री निम्लिकेत मेंधे हो जाता है दिन चलिए पोड़रते नियुक्त दृता हमारे ज़ला है ठीक सुस्चन एक अप्चाई क्रिया बात करते हैं उनत्तर कुष्चन पौधे का हुए भाग जो पानी एवं बिलेओं को जड़ों से पौधों के अनिक भागों में ले जाता है वह है तो याद रखना जाइलम ठीक है पौधे का हुए भाग जो पानी एवं बिलेओं को जड़ों से पौधों के अनिक भागों में ले जाते हैं जाइलम कहलाते है सुसन है तो याद रखना अब चैन पिक्रिया केटा बॉली एकत्तर पौधों में गैसों का वीनिवार किसके द्वारा होता है तो याद रखना यह उता है एस्टो मेटा बहत्तर परागण के लिए निम्न में से कौन सा आवस्तक नहीं है तो आग परागण के लिए आवस्तक नहीं हवा पानी कीट यह आवस्तक है तो याद रखना है हीदराबाद में है सैलूलर और मॉलीकूलि जीगण पान के हैथराबाद में अवस्तक है चोधतर सैंटर्फो ढे अने अक इटना जिचंगर्डिव स्तिक आवस्तक ि आब इस आड़ सैंटर फ़ेventionक जिचक रिच्चर है इंडराबाद में हिस्ति की इसंटर है सुची दो को संबलित करना है तो सुची खोजें हैं जी और यह हैं बिग ज्ञाने तो इसमें सी ओप्शन सही है डिने की सरजना तो याद रखना वाट्सन और किक ने खोजी थी एवी वोस रख्त समू तो याद रखना लेंड इस टीनर जंपिंग जीन तो याद रखना बार्बरा मेग ट्लीन टोकने रेगुलिटरी जीन तो जैकब और मोनोडुप यहां भी आख्या देख लिएते हैं डिने की सरजना वाट्सन और किक एवी यू एवी ओर रख्त समू लेंड इस टीनर पंपिंग जीन बार्बदा मेग किल मेग किल नंटॉप रेगुलिटरी जीन जैकब और मोनोड मोनोड मत करते हैं तीन सो चैत्रवा कुश्चियन एकल स्टेट डेड़ वाले डिने अड़ कहां मिलते हैं तो याद रखना यह है आई इंटू 174 वेक्टिडियों खेच ते आंगे बात करते हैं 77 सूची एक को सूची दो से समलेक करना है तो इसमें भी ऑप्सिन सही है कार्बोहेंट डाइट इस्टार्च एन्जाइम पैपसिन कर्मोन प्रोजिस्टोंड बोटीन क्राइट ठीक याँ के कारवूर्टेग श्टार्च न्यॉयं पैपसिन ऌर्मोन क्रोजिस्टों आप़र्वासधवरा तरप्सियों अच्टरी रोटेंटेन ओर प्रैंट कराण दूद का रंग उजला एवन प्रोटेंट की आणिशा प्रोटीन पाया जाते हैं अनुवांसी की उत्फरीवर्तन में मैंसे होता है तो यह रखना DNA मानुशरीर में क्रोमो जॉम्स की संख्या है तो यह रखना चैलीज आरेने का मुक्कार है तो यह रखना प्रोटीन संसलिशन में सहायता करना एक क्यासी कुश्चन बी एने का मूल मात्रक है तो याद रखना है नीकली नीकली वोट टाइडस अठाट ब्यासी कुश्चन निमलिकत में से कौन सी जाच एक बच्चे की पिता का नेधारन करती है तो याद रखनाग है डी इंए फिंगर प्रेंटिंग टीगर ऐको सी नी शेकर सी ग्रे मैटर में होता है तो याद रखना कापी संख्या में तंती का कोश की यह निकाए तीराथ Northeast निमलिकत की कोश्चा निम लेकित का सूखचित का है तो याद रखना माइक्रोफलाइमा 86 जीन का आका रुखता है वियादर्म सर्पाकार 87 जब किसी पुस्प का पराग उसी पौधे के पराग परागन प्रिकार के वर्दिकाग मैं अंत्रित कर दिया जाता है तो उसे कहते हैं इसमें जब किसी पुस्प का परागन उसी पौधे के वर्दिकाग मैं आंत्रिक कर दिया जाता है तो उसे आर्टोगेमी कहा जाता है नहीं तो याद रखना सिंगल स्टैंडर्ड आरने नहीं थिए एचाईवी हीुमन इमयून वाइरस में डवल इस्टैंडर्ड आरने पाए जाता है हुआ है एचाईवी वाइरस में से एड्स होता है यह रोग तथा आसरुक्षित रख रखतरा धान से होता है इस रोग से गरे से रोगों की फितीर रोग धक छमताफ हो जाती है यह रोग इस्पेक्टिव होता है उसकी मौत निश्चित होती है ठीज टीए बी ओ सन्वायस में टेर्स नवासी कोष्क का ऑक्सीकेन कहा होता है तो यह रखे रखे माइट्रो का एंडिया कोष्का में पाए जाता है जिसमें बोजंत था या गिलू कोष्क का ऑक्सीकेन होता है नबबए एक मॉल गिलुकेज के संपूर्ण औकसी करण से कितने अड़ूं एटीपी बनते हैं तो याद रखना चाथ तीस एक ग्राम गिलुकेज के संपूर्ण औकसी करण से अड़्टी से टीपी दिया गया है ठीड इसमें ऑप्सन नहीं होने किकार चटिश लगाए एक आनवे कोश्चा में तत्कालीन उर्जा पादन की लिनिम लिखित में से एक लिया जाता है तो याद रखना गिलुकोश कोश्या गतिविदिया नियंदित की जाती है तो याद रखना है न्यूकलियस द्वारा तैरा नवे अलू किस कुल का है तो ये नव एक आना सॉलेनेशी अलू सोलेनेसी कुल का पोदा है सोलेनेसी के अंतरगत बैगन लालमिर्ट तमाकु धतुरा इत्यादी होती ग्रेमीनी क्याम मक्कादान गन्ना वाजरा गहां से इत्यादी के कुल पोदे कंबोजुटी सुर मुखी गुलिदा अउदी गैंदा इत्यादी कुकर बिटेसी तर्वुजा कद्दू परवल खीरा निनुवा आदी बात करते हैं 94 कुश्चन नमबर हम सकल जुड़वा का जनम तब होता है जब प्रया एक ही लिंग के हैं जब एक स्पर्म दो ओवम से सेव करता है तब एक ही लिंग के बच्चे पैदा होते हैं जब दो स् कोश्का तता फ्राडी कोश्का के अंतर किसकी उपस्तिती से स्पर्ट होता है तो याद रखना कोश्का पीती प्रोटीन में संतानवे कुश्चन अधिकांस प्यों किया आ जाने वाला पिती जैविक पैनेसलीन बनता है तो याद रखना कवक से अंधानवे कुश्चन नमर लाइकन दो जीवों का सह जीवन माना जाता है यह विज सूप्ष जीव है तो याद रखना यह फंजाई यह सहवाल और कवक ठीक है नियानवे लाइकन एक पैकार का दुए पादप है जो दो विभिन परगों के पौधों के सह जीवी साहचर से बनता है एक इंदू बर्मों के पौधि होते हैं तो यादर्गना सहवाल और कवक सोख्ष और जीमाड़ूमों सिफ्राफ्त बेटकत कौन से हैं जिनका हो सोख्ष जीमाड़ूमों को नश्ट करने कंश्ट कर ने किया जाता है यह यदर्मा कथ पिति जैवी सोख्ष चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे, biology objective questions देख रहे हैं, उनके answers भी देख रहे हैं, तो हम लोग अभी तक 400 questions खतम कर चुके हैं, ठीक है, अब इसी सिंखला में हम लोग बात करते हैं, 401 से आंगे चलते हैं, वह आपको फिर से बता देता हूं, जितने भी हमारे lecture one रहे हुए, इ देखी जगे मिल जाएंगे, वह हमारी अपनी playlist सूची में, general science के नाम से, जो सूची बनीगे, उसी में पड़े हुए, ठीक है, आँगे बात करते हैं, निम्ने में से, निम्ने के द्वारां, दोध खटा किया जाता है, तो याद रखना है, वेक्टेरिया, कौन सा है वो, ल टो, बैसिलस, बैक्टेरिया द्वारां, दोसे दही जमता है, फरैट 43, question, एलीसा फरीक्चान, किसके लिए निर्देसत है, तो एर्द्स के लिए, ठीक है, एलीसा फरीक्चान एर्द्स पता लगाने के लिए किया जाता है, वीसाडू रोग है, वीसाडू जन्न रोग है, रख्त संचैन से फैलता है HIV पिती रख्षा तंत की सहाएक T-cell को नश्ट करता है और HIV में न्यूकलिक आरेने होता है यह रोग आस्वरक्षित योन संबन्ध पिदूसित सीरिज यह एवं रोधिर आधान से प्यधान होता है पॉलियो यह रोग पॉलियो वायरस द्वारा होता है यह वीसाडू भोजन एवं जल के द्वारा बच्चे के जबी सरीर में पहुंच जाते हैं तो हम आस्वेसियों को नियंतित करने वाली तंतिकाओं को नश्ट करते हैं इस रोग से पह रहात निस्क्रिय हो जाते हैं यह बीमारी के रोग थाम के लिए फोलियो ड्रोप्स बच्चों को पिलाया जाना चाहिए वैस के व्यक्तियों के सरीर के किसी भी यंग में तुचा से लेकर अस्थी तक यदि विद्धी नियत आने अन्तित हो तो उसे कैंसर कहते हैं वीडाल टेस्ट टाइप हाई डरोग में होता है बात करते हैं 24 104 चौट्रा कुछ्टन है फैरा सेटामॉल उपयोग में लाया जाता है तो याद रखना है फैरा सेटीम सेटामॉल पेंस पेनसलीन एंटी वायूटिक है एस्पिरिन को एंटी फायरिटिक दर्द निवारक दवा कहा जाता है एक 406 वा कुश्चन इनमें से कौन जिस्ती परिक्षा कोईश्पर्ट करता है तो याद रखना एक डॉक्टरी परिक्षण की तकनीकी जिसमें कोईश्पर्ट करता है बात करते हैं आंगे है 407 कुश्चन नमबर 7 किडवग है तो याद रखना है जैवी कुद पर रख डी ऑप्सन सही है आठ कुश्चन नमबर पनीर बनाने किस किडवग का किनवन का बियुक किया जाता है तो याद रखिए रहनी नदीयों तालाबों आदी में पाये जाने वाले जलीये हरे पोधों को कहा जाता है तो याद रखिए सहवाद बात करते हैं दस्वा question epic culture किस से समझन दे तहूं आपको याद रखना है मदू-मक्की से ये कई बार पूँछ लेते हैं question इस तरह के तो याद रखना है मदू-मक्की फालन को epic culture कहा जाता है physical culture को मच्छली फालन कहा जाता है सेरी culture को रेसम का केट फालन कहा जाता है फीसी कल्चर ठुट डाउट मुझे भी लग रहा है फीसी कल्चर सही है इसमें मच से फालन से संबने थे या मचली से ठीक है ग्यारा कीट निमलिकित में से समंदित है तो या रखिए आर्थ फोड़ा बी ओप्सन सही है इतवी पर जितने भी जीव जन्तु पाए जाते हैं उसमें सत्तर पिती से जन्तु आर्थ फोड़ा संगी के अंतर गताते हैं बारा कुछ्चा नमबर फ्रेया किस जीव को किसान का अच्छा मित कहा जाता है तो आपको पता होगा पाता है उसमें बर्मी कमपोस्ट बनाए जाता है जाता है बात करते हैं फीजवक बंगित में से कौन सामले पेट के जीवाणों का नस करता है तो याद रखिए इससल Saul एसी एल आमासा से सरावित होता है या पैट के जिवानों को नास करता है ठीव बात करते हैं चौदाइबा कुश्चन समुद्री ककड़ी निमली केत्मे से किसे एंगित करता है तो याद रखना एक समुद्री आग कसे रुखी को ठीव चीटी के कितने पैर होते हैं चीटी के पैर होते हैं इनके पैरों को जैंट लेग कहा जाता है चीटी आर्थोफोड़ा फिलम की अंतर रहता आता है आर्थिपोड़ा ओम की सरीर में हैड थोरेक्स वक्ष ओधर में विभाजित होता है समानता वायरस नेमलिकित को छोड़कर समस्त पौधों को संक्मित करता है तो याद रखना तनाग समानता वायरस तनाग को छोड़कर समस्त पौधी को संक्मित करता है जीवानुआ को रॉम जैसी सरचना को कहा जाता है तो याद रखना थेले जीला जीवानुआ में छोब जैसी सरचना वो फैली जीला कहा जाता है 18 वा कुश्चन नाइट्रोजन फिक्सिंग चीवानू सामनता पाए जाते हैं तो याद रखना है लेग्यू मीनस पौधि में बात करते हैं 419 वा कुश्चन 420 हाइड्रोقोवीया बीमारी होती है तो याद रुखना रवीज थाविया, रोग रेवीज बायारस से होता है यह रोग पाल्ते पागल कुट्टे के काटने पर होता है, हाइड्रो कुविया रोग से पीड़त ब्यक्ति को पानी से डर लगता है, तरह कभी-कभी कुट्टे की तरह बहुंपने भी लगते हैं, बात करते हैं हम लोग, 421 कुश्चन, एंटी रेविज का टीका कप किया दिया जाता है, तो आपको याद रखना, कुट्टा काटने पर, कुट्टा के काटने पर, एंटी रेविज का टीका कुट्टा के काटने पर दिया जाता है, यह बीमारी, अंगला है 22 कुश्चन, यह बीमारी जिसमें खून का धक्का आसानी से नहीं जमता, उसे कहते हैं, तो याद रखां, हीमोफीलिया, हीमोफीलिया ये एक अनुवानसिक भी रोग है, इस रोप में खोन का धक्का आसानी से नहीं जमता, यह बीमारी सरप्रिथम रानी विक्टोरिया में पाया गया, इसलिए यह बीमारी रोयल यह भी कहते हैं से सिंगल सेल एनिमिया यह एक अनुबांसे के रोग है इसमें आरबीसी आकर हस्विये की आकारगी हो जाती है जिसके कारण ऑक्सीजन परिवान की छमता घट जाती है टैस्वा कुषेन मानो सरीम का कौन साँझ टाइफाइड से मुख्रोग से प्रभावित होता है तो याद रखे आते ठीक है बानों सरी में टाइपार से फिरभावित आथ है किड़नी से संबंदित और लंग से संबंदित देजीजिए बिलेडर स्टॉन अस्टमा यूरीमिया ग्रॉंचिष्टिस नेफ्रिट निमोनिया किड़नी स्टॉन टूबर क्लोसिस यक्षमा ठीक चौवीज संबंदित है तो याद रखनां तुचा तुचा से संबंदित रोग को एवी डर्मिक कहा जाता है टॉनसिल गला सिन्नो सिटी नॉट बिलोड नाख से ट्रेटनेस वहरापन गांसिट पच्छीस बाइट टिटनेस बीमारी को किस नाम से भी जाना जाता है तो याद लो जो बीमारी को धनुस धनुस टकार धनुस शटकार तथा लो जो भी कहा जाता है ठीक आंगे बात करतें 26 एश्टी एश्टिक मेटिजम एक बीमारी है तो याद रखनां आख हों भी ठीक एश्टिक मेटिज मेटिजम आख से संबन देते कौन कंट्रक्ट मुद्यावन कंजोप्टिविटिस और का इस्थे रोना गिलो कोमा आख का वाहर निकल जाना ट्रेकोमा ट्रोकोमा ठीक मलेरिया रोग प्रभावित करता है तो याद रखना पीलिया को ठीक मलेर रोग से प्रभावित अंग पीलिया है इस पीलिया हाई विलेड पीसर और लो विलेड पीसर हर्ट को प्रभावित करता है अठ्था इस कुश्चन निप्थेरिया रोग से कौन सांग गरस्त होता है तो याद रखना गला डिप्थेरिया रोग से गला प्रभावित होत गलू को मा बीमारी है तो याद र्डकना आतों कि धीस कुर्शन नमर माल हो सरीर में किस प्राइख्र है को कार है यह क्रथा अमत convenience होता हैिino 21 question। टीविया अस्ती मैं होता है तो याद रखना पैर टीवी आस्ती पैर से होती है, पैर में टीवी आ एवं फैबूला दोनों हट्टियां पाई जाती है, सबसे लंबी एवं मजबूत हट्टी फीमर है, जो जानको हट्टी है, जानकी हट्टी, हाथ में अलना, रिडियस तथा हियूमरस हट्टी होती है, बात करते हैं 32 विटामिन एक ही कमी से कौन सा रोग होता है, तो सबको पता होगा आपको रतोंदी, 34 कोश्चन, किड़नी की समस्या के रोगियों के अपो, अपोहन, डायलेसिस की विक्रिया में कौन से ततका प्योगर समलेत है, तो आपको याद रखना परासरन, ठीक है, 35 कोश्चन, निम वाडान दिता, कलर ब्लैनेस को ठीक नहीं किया जा सकता है, यह एक अनुवांसिक रोग, निकत द्रिष्टी दोस, इस द्रिष्टी दोस में निकत की वस्तू साब साब दिखाई देती है, किन्तु दूर की वस्तू इस पर्श्चन दिखाई नहीं देती है, और अव्तर ले इस दिरिश्टी दोस में उत्तर लेंज का चस्मा लगाकर लगाना चाहिए इस पर दिरिश्टी की नियून तंदूरी है पच्ची सेंटीमेटर ठीशतीस कुश्चन किसके इलाज में कीमो थेराफी उपयोग किया जाता है तो याद रखना कैंसर ए उप्शन सही है कीमो थेरा में тайרכ क्रिस्टल जम जाने की याङो उपया सेंट पर है तो याद रखना है निकट दॐस्टी दोस्ट का दूसरा नाम मायो पिआ है मानो नेत के दूर दरिश्टी दोस्त को यह भी कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, हाइफर मेट्टोफिया, ठीक है, बात करते हैं, 49 कुश्चन, सरीर में नेमलिकित में किसकी अधिक्ता से हिदय गात होता है, तो याद रखना है, कॉलिश्ट्रॉल, ठीक है, बी ओप्सन यह नेमोनिया कि सूक्ष जीव के कारण होता है, तो आपको बता देना है, जीवानू, नेमोनिया यह रोग, डेपलिक कोकस, नीमोनी, नामक जीवानू से होता है, इस रोग में फैंपडा पर भावित होता है, 491 कुश्चन, नेमलिकित में से किसकी कमी से व्यक्ति को गहेंगा नामक रोग हो जाता है, तो याद रखना आयोडिन, आयोडिन की कमी से व्यक्ति को गहेंगा रोग हो जाता है, 22 कुश्चन, गैस और परियाबन में इनन है, जो किमिस्तरन से बनता है, तो याद रखना है, फैटॉल और एथेनॉल से बनता है, ठी, 33 कुश्चन, अब यह सि प्रपकों द्वार्ण थीए सी ओप्शन सही है चबालीस नीमिल कितमे से किसकी सुई से मदूमे नेंतित किया जा सकता है याद रखना है इंसुलीन बी ओप्शन सही है किसकी कमी से होता है तो आको बता देना है प्रोटीन इलर्जी पिती किरिया के कारण उत्पन रोग है तो याद रखना है इलर्जी पिती किरिया के कारण उत्पन रोग है दमा इलर्जी के कारण उत्पन होता है इस रोग में मचली उक्चार किया जाता है 47 वेडाल टेस्ट का उप्वियोग किस संभावना की जाच के लिए किया जाता है टाइफाइड टाइफाइड रोग की संभावना के लिए वेडाल टेस्ट किया जाता है 48 कौन सा रंग ठीक नहीं किया जा सकता है तो याद रखना color blindness 3 यह एनुवांस एक बीमारी है उनन्चास oncology किसका अद्धेन है तो याद रखना cancer का oncology cancer का अद्धेन होता है चारसो पचासवा कुश्चन है फपूंदी द्वारा घटित रोग है तो याद रखना दाद फपूंदी के द्वारा होने वाला रोग है लकवा एवा मिर्गी तहतिका तंत में गड़वड़ी के तारण होता है लकवा हाई विलड़ पेसर यह उम लोग विलड़ पेसर दोनों इस्तिती में उत्ता लिए ठीक है तो मोग 450 कुश्चन चारसो पचासवा कुश्चन देख चुके आंगे हम देखेंगी 459 से ठीक है चलिए तो मोग इतने क्थम कर चुके थे चारसो पचास कुश्चन अभी तर खतम कर चुके इन लोग ठीक है अब बात करते हैं लोग 400 इंक्यावन पा कुश्चन इससे पहले जितना ही उम लोग खतम कर चुके यतना ही भी पायक में बात किया है वह सभी आप लोगों को एक अतरै किस बऴी का निर्मान करते हैं तो आपको याद रखना है धूर्कर संसलेशन गया चारस संसलेशन मेरे आ जोड़ी जातीék याद रखना का ऑक्सीजन, ठीव, 6 is CO2, 12 H2O, फिर सम लाइट से वो, पर है C, जी देता है C, 6 H12 O6, तिलस 6 CO2, ठीव, ठीव, अक्सीजन, तिलस 6 H2O, जल, फिर का संसलेशन के लिए, CO2 और H2O, सूर का के का से वन, केलोरोफिल आवर्सक होती है, बात कलने, तिरेपन कौन सी गयस, उस पिक्रिया का एक खौण उतपाधन है, जिसका प्योंध बोजन बनाने के लिए करते हैं, याद रखना है, कारवण डाई ओक्साइड, बी ओप्शन सही है, ठीड, इसकी व्याख्न तेक के दें, कारवण डाई ओक्साइड उस पिक्रिया का एक गौर्ण उत्पादन है जिसका फेव पॉधे भोजन बनाने के लिए करते हैं चन्वन क्वेश्चन नमबर निमने में से कौन सी गैस वाईव को पिदूसित नहीं करती है याद रखना है कारवन डाइब ऑकसाइड है ठीक है तच्पन क्वेश्चन नमबर निमने में से पनौतसे कौन सा पता है वोधे के सूख्च में पोसक होता है तो रिखना वहरौन वॉरोन पॉधे के लिए सूख्छ पॉषक तत में कुछ पादक पॉषक कम मात्रा में ही पॉधे के लिए आवस्यक होते हैं निकी संख्या साथ है जनमें लोहा, तामबा, जेस्ता, में दीज, वॉरोन, किलोरीन, मॉली, बिलिनम नादी पौधे के लिए सबसे अधिर महत्मुन होता है। Nitrogen, Phosphorus, Photacium, जरहं है NP-K कहाएlden है। तो याद रखना है, Nitrogen, Phosphorus, Photacium पौधे के लिए सबसे महत्मुन होता है। 56 Quest No. प्रकास इन्सिलेग्शन में पौधे के कहुँज एकश का और चूसन करते हैं याद रखना है कारवन डाई ऑकसाइड फ्रिकास इंसलेशन की किरिया में कारवन डाई ऑकसाइड गैस का और चूसन होता है बात करते हैं संतावन कुश्चन की मचली निमलेखित में से निमलेखित की साहता से सांस लेती है वह आपको याद रखना है गिल प्रिकास अंसलेशन में पढ़न हरीत की भूम क्या होती है तो याद रखना फिरकास का उस्वसन फिर बात करते हैं उनसेट कुशन प्रिकास अंसलेशन के दोरन फिरकास उर्जा रुपांतित होती है तो याद रखना रसाइनिक वुजा में बात करते हैं साट कुशन वह विक्रिया जिसमें फौधे रात में वुजा प्राप्त करने के लिए करते है सोसन बी ओप्शन सहीवत सोसन इसकी ड्याख्या देख लिए सोसन के द्वारा फौधे रात में वुजा प्राप करते हैं सिक्से से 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 एश्टो प्लस एश्टो प्लस एश्टो फिलस चैसे चैसी कैलोरी सोसन एक वपाप चैई विक्रिया 60 कुश्ट इन में से किसमे उर्जा पादन होता है याद रखना सोसन में कुश्ट नमबर वासट गिम्लिक पदार पादक अंगों में से कौन सांग सोसन कंग है याद रखना पक्ति 63 कुश्ट पेखास तासे कंग किसमे होता है याद रखना पेडों की पतियों में 64 हरे पदों को किल कितने पोसकत्तों की आवस्तिता होती है याद रखना सोले हरे पदों को सोले कौसकत्त्तिं सोले पोसकत्त्ते में नो सывать्ते जी से नाइट्रोचन आपसीजन कार्वन hasta verse केल्सियं पोटासीम मेगनेशियं सलफर एक या बात करते हैं 65 कुश्यन है हाईडोफाइट कहते हैं तर दिएक बिना मित्टी का पौध है वैसे जो आंसित या मार्फ या कुण रूप से जल में डूबे रहते हैं हाईडोफैट कहलाते है बिना मित्टी के पौध्व भी हाईडोफाइट कहा जाता है 7-7 जान कोश्चन ठीव डी ऑप्शन सही है सरसट सबसे दिक लोगा पाया जाता है तो याद रखना है हरी सब्सक्राइब कि अरशट निम्लेकित में से अंकुरन के लिए सामनता किसकी आवस्ता नहीं होती है तो याद रखना है रिकास की भीजों के लिए सामनता जल ताब बायू यह तीनों का होना आवस्त है ठीव 59 पौधों में जल की ऊपर की ओरति कहलाती है याद रखना है रसा रोहन कि सत्तर पौधों की लंबाई में इद्धी के लिए आवस्त नहीं है तो याद रखना है सोडियम आवस्ते नहीं है नाइट्रोजन, केल्सियम, फास्पोरस, आवर्सक है, टिय है, सोडियम नहीं, एकत्तर, किसी घोल की अमलता या छारिता ना अपने की पी है, जिसके लिए की सबसे पहले दिया, किसमें दिया, वियादर्खना, सोरेन, सोरेन, शैनने, ठीए, बाततर, अधरक होता है, प्रोप 73 कुष्चन, रेसम किस से उत्पन होता है, यादर्खना, रेसम के कीडे, के पीव पासे, ठीक है, प्याज है, चोहत्तर कुष्चन प्याज है, तो यादर्खना, बल्ब, आगे बाद करती, 75, जेली स्टार्च प्रोटीन उधारन है, यादर्खना, कर्ठोस में बिलियान, बात करते हैं, 76 कुष्चन, समुद्ध की सतय पर पाई जाने वाली बनस्पती को क्या कहते हैं, तो यादर्खना, निव ओस, 77, एक भाती हाथी के बच्चे का बजन कितना होता है, तो यादर्खना, 100 किलोग्राम से, 1500 किलोग्राम, 150 किलोग्राम के बीच, बात करते हैं, 78, निमलिकत में से कौन से एक नोबल गैस नहीं है, तो यादर्खे किलोरीन, जीनोन, औरगन, हिलियम, तीनों नोबल गैस हैं, किलोरीन नहीं है, किलोरीन नोबल गैस नहीं है, यह हैलोग्राम, नोबल गैस के अंतरगत हेलियम औरगन, केटन, जीनोन, एवन रेडोन आती हैं, ठीक हैं, पांच गैसों को यादर्खे कि चारे, 89, ठोस कारवण टाई उखसाइड को क्या कहते हैं? यह यादर्खे है सॉसक बरव, ठीक है, D genial, 80, फलों को पकाने के लिए किसका उप्योक किया जाता है? यह यादर्खना एथेलीन, फलों को पकाने के लिए एथिलीन का उप्योक किया जाता है, ठीक, 18, कावगहटन मानाओ में अल्य हेमर भग का अभी लख्षण है तु स्थिस्कोष्टपा कावगहटन मानाओ में अल्य हेमर भग का अभी लख्षण है 82 एक ग्राम ब्वसा देती है तो याद रटना है 9 किलो कैलोरी उज़ाए एक ग्राम ब्वसा से 9.3 कैलोरी उज़ाए रफ्त होती है 83 पूश्ञ सुक्रोज में होता है तो याद रटना है किलोगोज प्लस फेक्टोज ठेग 84 पूश्ञ कौन सा विटामिन रखत को जमाने में मदव करता है तो याद रखें विटामिन की मनुस की आखों की स्वज कुरिया सीलता कौन सा विटामिन बढाता है विए रखें विटामिन तो चाहसी गचान नमबर रतों दी निमने लिखेत के कारण होती है तो याद रखने है विटामिन एक कमी से 87 कुष्ण डायोग्टीज का कारण है मधू में तो याद रखने है इंसुलीन की कमी कमी से मध्वू में रोग होता है लोहे की कमी से सरीन में ही मुघ कि कमी होती है 88 कुष्ण मचली का लीवर भर पूर होता है K विटामिन D से मचली के लीवर में विटामिन D पाया जाता है पूरी मचली में विटामिन K पाया जाता है सूर की रोच्वने से हम प्राप्त करते हैं तो यादरफून विटामिन D 89 का D है, 90, मनुस के सरीर में सबसे चोटी गरंती है, तो पिट्ट्यूट्री, मनुस के सरीर में सबसे चोटी गरंती, पिट्ट्यूट्री गरंती है, इसे मास्टर गिलाइंड, गिलाइंड भी कहा जाता है, सरीर में सबसे बड़ी गरंती है, यक्रत, ठीक, एकानवेर, सरीर में मास्टर ग्रंथी किसे कहा जाता है, वियाद रखना, पिट्ट्यूट्री को, पिट्ट्यूट्री को मास्टर ग्रंथी ही कहा जाता है, बाउन बेकुष्चे नमबर, भूण को भोजन किस माध्यम से प्राप्त होता है, वियाद रखना, गरव नाल से, भ रखनाहर उप्यों कि ताहरा मजली ताहरा मचली कैंसर के लड़ने के लिए अध्यों के चाहरा सरीर की सबसे बड़ हड़ी टी कौन सि तो याद रखना मैं याद litre याकैस फीमर सबसे कहाँ देशन मानों 320 ग्राम का होता है कि और तुक्ता रख माना मस्तस का बजन 350 ग्राम का हुटा है और सुम्सका बजन 450 ग्राम होता है कि बते हैं 497 प्रश anál चौदर बज की आयू वाले वाले वच्चों की विद्धी के लिए निम्लिकत में से सरवाधिक मत्पून कौन सा है तो याद रखना प्रोटीन चौदर बज की आयू वाले वच्चों की विद्धी के लिए सरवाधिक मत्पून तत्थ प्रोटीन है कारवाईडर्ट वसा में हमें और्जा की प्राप्ति होती है बलेट बेंग किसी कहा जाता है 맞़ याद रखना है इस्प्लीन को इस्प्लीन को बलेट बेंग कहा जाता है इस्प्लीन को और ठीन को ऑचलाद कुछा को शुम्म Company कह जाता है 500 वा कुष्टन हमारा इंसुलीन निम्लिकत में से मनों स्किके संगे से निकलता है तो याद रखना फैंकियाज फैंकियाज मैं पाए जाने वाले लेंगर हैस्ट द्वीफ़ा से इंसुलीन स्रावित होता है ठीक चलिए तो यह थे 500 कुष्टन तक खतम होगा हमारे चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे बायलोजी के अब्जेक्टिव कुष्टन तो अभी तक हम लोग 501 कुष्टन खतम कर चुब रहे हैं जितने भी हम लोग खतम करते जा रहे हैं वो सभी आप लोगों को जनरल साइंस के नाम से सुची बनी हुए उसी में सेव की यह हैं डाल खiają करते हैं स्थिती होती है तो याद रखना अगनासे लेंगर हैंस के द्वीक को जो इन्सुलीन के उसलीन रावशी होते हैं अगनासे में इस्थित होते हैं बात करते हैं दूसरा क्वुछ्ट। फेस मेंकर का संब marsh करता है तो याद रखना हिदय से बेस्थ मेर्ट कर संभूपन लाकोतो दरश्टि फटल पर बनने वाले वाले उल्टा, आखों के दरश्टी फटल पर बनने वाला पितिवा मुख बास्तविक एवं पॉल्टा होता है चौद्रा कुशन वीटामिन सहायता नहीं करता है उत्कों में इन्जायम के निर्मार में उत्कों में इन्जायम के निर्मार में वीटामिन सहायता नहीं करता है वह पाप्चय में आवेजक की रूम में सहायता करता है रोगों से रक्षा करने में पाचन क्रिया में भी लेकिन उत्कों में इंजायम की निर्मार में सहायता नहीं करता है 505 वा कुशन, 5 वा किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है, चावल में, चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता है, इसमें सबसे दिख कार्भोहईडरेट इस्टाइज पाया जाता है, दूद में प्रोटीन पाया जाता है, डाल में और मासन, चपन कुश्चन, निम लिकित में से कौन सा वीटामिन, जल में बिले होता है, तो याद रखना है, वीटामिन जल में बिले होता है, आंगे बात करते हैं, कौन सा वीटामिन, बसा में मुझल अंसील होता है, तो याद रखना, के, यह ओप्शन सही है, तो याद रख कि यह बसामें को लेंशी होते हैं और बी और वर ची ये होते हैं जलने गुच्ट थी । आठावा फुछाथ एक साकारी को अपने सरीर के लिए आउसक पायता है चावल में हैअट कऱो हाईड़ीड इस्टाइज तैसरी में विटामिन लगोचा में वीप राप्ट होता है, नौबा कुश्चन, मानोव सरीर में किस संग में हट्टियों की संग्या सरवादिक है, तो याद रखना, अंगलियों में, ठीक, ये उप्सन सही है, मानोव के हाथ में सबसे देख, 60 हट्टियां होती है, मश्चिस्क में 20 हट्टियां, असलियों की क्या 33 होती है 50 राख कुश्चन तुमाखों में पाए जाने वाला रचायन है याद रखना निकोटीन निकोटीन तुमाखों में पाए जाने वाला रचायन है 11 though. protein क्या है, तो याद रुखना, falling. peptides 12 question. निम्लिकत में से कौन सा vitamin A यक्रत में संचित किया किया जा सकता है, तो याद रुखना, यह option साइए vitamin A. vitamin A यक्रत में संचित किया जा सकता है, vitamin A के अलावा, D, E, K भी संचेत होते हैं त्रेफ़न कुष्चिन निम लिकर में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूनों से रख्त आता है रोधनाथ हिलने लगते हैं तो याद रखां विटामिन C ठीक, आगे बात कलते हैं चंगन, पांसो चोदे नेत गुलत किस सेट द्वारा, किस सेट द्वारा संचालित होता है तो याद रखना छे मास्पेसियों की नेत गुलत छे मास्पेसियों की सेट द्वारा संचालित होता है अंदरह कुश्चिन मस्रूम से बहुतायाद में मिलता है तो याद रखना ऐ ऐसनसे यह आँक में जाने वाले क्लेक सिर्क खीर्ट मांत्रा लाओं पॉलेश्ट्रोल होता है यदू ना सी करने आँखों से नहीं देखी जा सकती है तो याद रखना वो फ्यक्त सभी है इसमें ठीक भी ओसने फरावेगनी करने गामा औरक्त करने आँखों से नहीं देखा जा सकते हैं ठीक कोंसे फरावेगनी गामा औरक्त करने क्या कहते हैं तो याद रुखना मौतिय विंद्र आंक के लेंस के दंदला हो जाने को मौतिय विंद्र कहा जाता है 20 कुर्शन बेरियम मील के लिए प्युक्त होता है तो याद रुखना वह संड़नाल के एक्स करेड़ने ठीव नेतिदान में दाता के आंक का कौन सा भाग फित्यार रुपित किया जाता है तो याद रखना एक ओप्सन है कौर्णिया इसकी इसका एक ओप्सन सही है नेतिदान में दाता के आंक का कौर्णिया फित्यार रुपित किया जाता है रेटीना आप में पाई जाती है जिस पर बस दinkर बित् उस निम्लिक्र में से शरी है याद रखना अगनास है मानोसरी की दुट्टी है सबसे वड़ी ग्रंती अगना से 24 कोश्चिन सेरीवरम किस से संबंदे थे तो याद रुखना हिद मस्तस किसी सेरीवरम मस्तस किस से संबंदे थे मानोसरीर में बोजन के पाचन के संदर में लाइफेज का स्राव कहा होता है नोखिनगाना सवर्भिन मानोसरीर में लायसेज राभित होता हैintérieur में नगान किरियाज से सरावित होता है Ya श्रावित करता है From transformed में चार उपकार के दानते हैं इन मूल वाला दात कहला दाए त्वियाद रदनक फ्रोणों में चार प्रिकार की दात होते हैं इन चारों में नुकिला दात को रदनक कहा जाता है किनायन का कम भोजन को चीरने था खाडने का कार करता है इन सी स्वर इस से भोजन को काठा जाता है प्री मूलर प्यम और मूलर से भोजन को चबाया जाता है हाथी के उपर दो इन सी सर प्रमुक से बाहर निकले होते हैं जैसे टास्क कहते हैं चालिस्षों में में कौन सा और मुंता है महीं जुआ दो हुआ है पाइजाता हैज़िए प्रभन करते एक तारेस और लीवर वाइल की साघ अंध्रिय। तो यादर ना विटामेनीटा 42 एंटीवोडी मुक्ता एकपदार्थ है तो यादर अपना प्रोटीन कि तैन्तालीस कोईशन कहां पांचन पांचन में स्वाइन एक दूसरे को अक्तिकरम करते हैं तो यादर ना स्वाइन्थ में को भी कहा दाए shift साउंड बोक्स लाइनेक्स में पांचन उस्वाइनथ में 400 मार्टे आक दूसरे को अतकिरわか्षा 24 वह प्रदार जिसका जिसकी कमी से हैं डी हैड्रेशन होता है लवद की कमी से दी अप्षन सही है झाली है इस रोक से और रेस dictator का इवन करना चाहिए या नमक चिनी का सर्वत पीना चाहिए 45 पुरुस के बंद्या करन सल क्रिया को कहते हैं तो याद रुखना वैसेक्टोमम वैसेक्टोमी ठीक पुरुसों में बंद्या करन सल क्रिया को वेसेक्टोम मी कहा जाता है मिलाव में बंद्याकरम चल्ट की लिया को टूबिक टॉमी तहते हैं चालीश निसेश्चित हंडाणू के इंपलाइटेशन के लिए जर्वा से कौन सा हर्मोन ते याद करता है फ्रोजेस्टॉम ठीक है सी ओप्सन सही है सैंतालीश ऑक्षीटोसन जो हर्मोन का है या हर्मोन दूद को सुरावित होने में साहता फिदान करता है तो था बच्चे के जनम के समय या गरवासा की दीवाल में संकुचित लाता है इसे लीवर पैन हर्मोन भी कहते हैं जाता है 47 अधिक उचाई पर मानव शरी में स्वेत रक्त कड़काएं आकार में बड़ी हो जाती है ठीक है 48 खून में कौन सा अव्यभ नहीं होता है तो याद रखना फिलासेंटा ठीक हिमदा बलड में नहीं पाया जाता है बिलेड में बिलेड फिलाज में 50 पितीसत इसका रंग हलका पीला होता है फिलाज में का और 90 पितीसत पानी इसमें फिलाजवा में 10 पितीसत कार्भोएड़िट, प्रोटीन, फैट, मिनरल्स आधी पाज जाते हैं अधिकतर होसकतत रख्त में आवसोसित किये जाते हैं तो याद रखे छोटी आथ से छोटी आथ में अधिकतर होसकतत रख्त में आवसोसित किये जाते हैं छोटी आथ में बोजन का और रूप से पाच्छन येवं आवसोसन होता है पानी का आवसोसन बड़ी आथ में होता है अच्छास कुष्छाइबागे सब्सक्राइब कहलाता है। मान और अरक्त का पीयेच लगवक कितना है, तो याद रखना 7.4 अरथा 6 यह प्रकिती का होता है। पच्पन मुक्रूप से कौन सी रख्त वाहिका है हमारे सरीर के विभिन भागों से हिदय तक रख्त का बहन करती है वियाद रुकन सिराय हमारे सरीर के विभिन भागों से हिदय तक रख्त का बहन करती है इसमें असुद्र रख्त प्रभाव होता है धमनिया हिदय से सुद्र शरीर के विविन भावों में पहुंच जाती है, बच्पन, उएस के मनुस की पिती में अठेदय दर्कन की दर्का सावन परास क्या है, तो या रुखना, 60-80, टी, उएस के मनुस में हिदय 70-72 बार दर्कता है, लेकिन यहां परपिसन के अनिसार, 60-80 वार है, वो बार, टी, ठ या रक्त समूव, AB, AB, O मैंसे कौन सा रक्त समूव, बैस्विक दाता खेलाता है, तो याद रखना, O, ठीक, सरव ग्राही, इसमें याद रखिए, उनिवर्सल डॉनर, विलेड ग्रॉप, O है, क्योंकि इसमें एंटीजन, एपसेंस रहते हैं, एंटीजन नहीं होते हैं, एपसेंट रहते हैं, ठीक, बात करते हैं, अंटावन क्वेशन, AB ग्रॉप बाला व्यक्ती, खुन दे सकता है, तो याद रखना, किवल AB को, AB ग्रॉप बाला व्यक्ती, ग्रॉप से ग्रॉप से ग्रॉप ले सकता है, लेकिन देने के समाँए, AB ग्रॉप को देखी देगा, तो रक्त समूव बाला व्यक्ति रक्ति किसे दिया जा सकता है तो याद रहना सभी रक्त समूव कोड़ तो याद रखना गुर्दा ठीक है खिड़नी या गुर्दा 91, 51. इसिमें नेम्ड हार्मों जस् bhations होता है तो याद रहना अडिनल ग्लैंड मानोव सरीर में रख्ति चाक अडिनल ग्लैंड द्वार नेंतित होता है तो यह किरूनी के ठीक उपर हस्तित होती है इसमें नेम्ड हार्मोन सी उस्तरावरत होती है कि मिनेरल कॉर्टी कोईड यह हमारे से में खनेज लबनों को नितिद करने वाला होने, गिलोगो गौर्टी कोईड यह नॉना शुगर प्रोटीं को सुगर में परिवरतित कहर्बॉएड या हर्मोन सेकेंडरी शेक्ट्टुल चर्प करेक्टर को नितित करता है, दाड़ी मु 62 फिती जन एक पतारत है तो याद रखना ये है डि उप्षन से ये फिती रक्षा संभीत को पीरित करता है 63 निमलकित में से कौन सी इस्तथी बिलम्बित रक्त इसकंदन की एक साथ है तो याद रखना ही मुपलिव हीमो पे लिए एक अनुवांसिक रोब है इस रोब के पीड़ेद व्यक्ति में रखते इसकंदन नहीं होता है 64 खाद पदाता हूँ वो खराब होने से बचाने के लिए फेव किया जाता है तो याद रखना बेंजोईक अमल ठीड डी ऑक्सन सही है 65 खाटिडान में हीमों गिलोविंग का कार है याद रखना औक्सैजन का फरीवान है ठीड वियसल श्यासट्ष इसफ्भ इसफ्भमो मैनोमीटर् 성-C.O x-nd लीए ठीड रखना श्याप के लिए ठीड है ये औक्सन रिक्शन सही है तो याद रखना उफ्यक्त सभी इस्तंधारी एवां पक्चिवाइक को चुड़कर सभी जानवर सीत रख जानवर है अजट रट मानों सरीर में कार्भु कार्भु हाइड्र निम्लिकत में रूम में संगेत रहता है तो याद रखना है आपको गिलाइक हो जाना ठीट उनतर हुन का वह है उनतर हुन रटक जो इस पंदन में सहायता करता है तो याद रखना फिलेटलेट्स रख इसका निर्मार रेड बॉन मेरो लाल अस्ति मज्जा से होता है इसकी मित्यू स्पिलीन फिलिया में होती है सत्पर में पिती रख्ची बनते है तो याद रखना लाल अस्ति मज्जा में पिती रख्ची ब लीवर से चाहित लीवर में बायियोस का निरमार होता है ये यह बनाता है, बहुत तर हमले का स्वाद होता है, तो यादर में खट्टा है, हमले लीटे नीले लेटमस पत को लाल कर दीता है, तो जल में गुलकल हाइड्रोजन आर्न पिदान करता है, स्वाद है, स्वाद है, स्वाद है, हम लोग इसकी ब्याक्या देख रहे हैं, तो इलेक्टो इन सेफिल लोग ग्राफ मस्तिस्क रोगों का निदान कारी है, यन्ते एलेक्टो कार्डियोग्राफ, ECG, हिदय रोगों का निदान कारी है, यन्ते इसफेगमों मैनोमीटर, ये रक्त चाप मातने के लिए है, इस्टेयो इसको, ये हिदय की धड़कन सुनना के लिए, ठीक है, इसमें B-Option है बैसे, ठीक है, बात करते हैं, चोत्तर, इंस 75 हीमोगे लोगे में, उपस्तेत होता है, याद रखना है क्या, B-Iron, कोबार्ड B-12 में पाए जाता है, ठीक, 76 विटामिन B-12 में, चैतर लाल हो दिल कड़काओं में बनती है, तो याद रखना, अस्ती मत जाओं, इसकी मित्ती होती है, स्प्लीन में, फिलिया, ठीक, 77 लाल रखते हैं, कहा का रखता है, तो याद रखना, ओवह, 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 वतल, आवतल, ठीक, याद रखना, 78 लेकित में से कौन सा मानो रखत, गटक नहीं है, तो याद रखना, DNA, फिलाजमा, RBC, फिलेड लिष्ट, ठीक, बात करते हैं हम लोग, 69, 89, मानो सरु से यह, 80, रखत को जमाने में कौन सा प्रोटीन, उपयोग में आता है, तो याद रखना, 5 बिनो, बिनो, जैन, 81, एक, वैस्क मनुस्थ का रखत, उस्क मात्रा होता है, तो याद रखना, 5 से 6 लीटर, इसका फिय अजमान होता है, मनुस्थ की रखत का, 7 समलवचार, रखत क मात्रा शरीर के भार का, 6 से 7 लीटर, ठीव, 82, रोध्याडों, रोध्याडों का, कितने लीटर, लाव रखत करता है, होती है, तो याद रखने, 90 लीटर, सी उप्शन से यह, 83, सावन व्यक्ती में, 100 मिली, रखत में, कॉलिस्टरॉल, किस के बीच रहता है, तो याद रखन सौ से 1.500 मिलीग्राम, ठीव, बात करते हैं, 84, ने मिलकित में, सिर्किस पतार कूल, लगाने से रक्त का वहना रुख जाता है, तो याद रहना, फैरिक, फिलोराइट, ठीव, C उप्शन से यह, 85, हिदय का काम, तो याद रहना, गुरुधिर को सरीर के वेविन, अंगों मे पंप करना, हर 60, 86, फलों के पकने से पहले गिरने पर कुछ मामलों में उपच की महत्पून हानी होती है, किसके द्वारा रुखा जा सकता है, ऑक्सिन के छेटकाव द्वारा, यह ओक्सिन सही है, ठीव, ऑक्सिन के छेटकाव द्वारा, फलों के पकने से पहले, गिरने से रोका जा सकता है, 87, रेसम का कीड़ अपने जीवन चक कि कि इस चर्ण में वाड़ेजिक तन्तू प्यदा करता है, तो याद रहना, प्यूपा, 89, वर्मी कंपोष्ट खाथ किस तरह की खाथ है? याद रहना कि अचूँ के द्वारा, उपादिक जैवित खाथ है, 90, और वर्टों में यह तत्त अन्वस्तित होता है, तो याद रहना क्लूरीन, नाइड्रोजन होता है हट हड्ध यह लेकिन लेकर नहीं होता है है तुरम एक पेसित की ववभआई के सामान था निमनय उत उर वरकों का उप्याया जाता है तुरीया दुन मुढ़न, नाइट्रोजन नाइट्रीट यह उप्सन सही है बाउन्बे क्वेश्चन हर वीर हर वीरियम है तो ध्याद रखना सूखे रूम में जड़ी उटियों का संग्राइब नाइट्रोजन की कमी होती है वे कीटों का वक्षन का नाइट्रोजन की पूर्ती करते हैं इस पेकार के पहुते हैं जिसमें कीट का पाचन होता है ठीक है प्रिट्चर प्लांट और नेपंथिस ठीक है कलस्कोला चौरानवेल तारभीन का तेल ने मिलके पेड से प्राथ होता है तो ज्याद रूपना है चीड चीड के पेड से तारभीन का तेल प्राथ किया जाता है साइकस के स्टार्ट से साबूदाना बनाया जाता है इ इसमें से कौन सबसे कम आप पकड़ने में फ्रवत है तो याद रखना सूथ दी ओप्सन सही है 96 लोंग जो सावनता रूप से मसालिक रूम में काम आती है राप्त होती है तो याद रखना पुस्ट कलिका से क्षान अंधरोनी फीचे का रख लाता है तो यहाद रहां दर्श्टी फटल गहां कि डी ओप्सन रेटीना सही है इसे कि अंधरोनी के नीचे काले रण का यकशिली होती है जिसे कराइड कहते हैं अंगले देड़ पतल के सामने बाला बाग कुछ और और हुआ हमने जिसे कॉर्णियान नेततार में से ही दानी दीया जाता है और आंक में ओंसपिप्र дост करता है अंठान वे ग्रीन हाउस पुराहों के कारण होता है तो याद रहना कितिवी का तामान बढ़ जाता है यह ओप्सन सही है ठीक है कि यह उट्यादी गेन हाउस एफेक्ट के लिए उत्ताता है नियाद विश में सबसे बड़ा और सबसे बड़ा और सबसे बड़ा इस्तंधारी कोंशा है तो यहाद रहना नीली है झाला लिया तो चली हम लोग 600 कुस्ट्ट खतम कर चुके यह भी तक हांगे हम बात करेंगे 601 से आंगए चली है तो हम लोग बात कर रहा है रहे हैं Biology और उनके आंसर तो अभी तक हम लोग 600 कुश्चन खतम कर चुके हैं ठीक है जितने भी लेक्षर हैं से संबंदित वो आपको एक ही जगर मिल जाएंगे वो हमारी जेनरल साइंस के नाम से जो सूची बनी विए उसी में डले हुई ठीक है चलिए हम 600 एक कुश्चन देखते हैं 600 एक चोट लगने पर रक्त सराओ को रोकने एवं रक्त जमने में कौन साथ साहिक होता है तो याद रखना है थंबो साइट्स चोट लगने पर रक्त सराओ को रोकने एवं जमने के लिए थंबो साइट्स साहिक होता है लेंपो साइट्स एक पिकार का डबलू बीसी है जो बॉडी में एंटी बॉडी का निर्मार करता है. मानो चरीन बेनें फसील हडीयों कि संख्या 14 होती है. 603 बबा कुशन, मास पेसियां संकोचन में. colocar जब मास पेसिशी छोटी हो जाती है. तो उसे कहते हैं, तो याद रहनाона आईजो में 對क्षछ मास्पेसियां संकुचन में जब मास्पेसियां छोटी हो जाती हैं तो उस क्रिया को आइसो मेट्रिक मेटेड कहते हैं चार कुश्चन लाल रकती कड़काओं में कौन सा तक ऑक्सिजन एवं कारबन डाई ऑक्साइड के बाहत का करता है तो आपको याद रखना है हीमोगलोविन RVVC में Hemoglobin में पाये जाता है जो O2 एवं CO2 के वाहत का कार करता है Hemoglobin O2 से क्रिया करके Oxy Hemoglobin बनाकर सरीर के विविन कोशकाओं में पहुष जाता है कोशकाओं में पहुँचने के बाद O2 मुक्त हो जाता है एवं Glucose O2 की मौझूदगी में CO2 एवं जल का निर्मार करता है बात करते हैं Hemoglobin CO2 से क्रिया करके Carboxy Hemoglobin के रूम में लंग्स में पहुँचता है जब सांस छोड़ी जाती है तब CO2 सरी से बाहर निकलता है गिलो बुलिन एक पकार कर प्रोटीन है जो बिलेर्ड फिलाजा में पाये जाता है पांचवा कुष्चने क्रायो थेरिफी क्या है तो आपको बता देना है वरख द्वारा उप्चात चटबा कुष्चन है कारवन डाय- ऑक्साइड यक्त रकत कहां ऑक्सी कित होता है तो याद रखना है फैप荡ो में CO2 एक तरख ठैपडों लंक्स में ऑक्सी कित होता है साथवा कुष्चन है निमलिकर में से कौन सा मानौशरीर में सबसे लंबी और भारी हट्टी है तो आपको बता देना है फीमर मानौ सरीर की सबसे मजबूद लंबी एवं भारी हट्टी फीमर है जो जांग में पाई जाती है 608 वा कुश्चन सरीर की सबसे मजबूद सिनायू है तो आपको बता देना है सोलियस ठीक है बात करते हैं नौबे कुश्चन हिदय के उपरी चमबर को कहते हैं तो याद रहना अलिंद ठीक है मनुस के उपर चमबर को उपरी चमबर को अलिंद कहते हैं और मनुस के हिदय में नीचे वाले चमबर को निले कहते हैं मनुस का हाठ चार चम्मर का होता है, right oracle, left oracle, right ventricle, left ventricle, रप्त का कार होता है, तो आपको बता देना है, oxygen की आपूरती और बिद्धिकारकों को ले जाना, C option सही है, बात करते हैं, 11 के QC, फैपड़ों की कुल वायू, चमता होती है, तो आपको बता देना है, 6-6, 8 Little, ठीम, बात करते हैं 12 कोश्चन कोहिनी की संधी को जोडने एवं बिस्तार में कौन सी मासपेसियां सहाइक होती हैं तो याद रहना वाई, सेप्स एबन ट्राइटम्स वाइशेप्स एबन ट्राइशेप्स माश्वेशियां कोहीं की संधी को जोडने एबन बिस्तार में सहायख होती हैं बात करते हैं 613 मासित पेशियों में किस तत्त के परयाप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता तो याद रहना गिलाई को जनके परयाप्त होने के कारण खिलाड़ी देर तक नहीं थकता चौदाइबा कुश्चन है किस तत्त की कमी के कारण वेरी वेरी रोग होता है तो आपको बता देना है ए ऑप्सन थाई है ठाइमिन याद रहां विटामिन बीवन का रसाइनिक नाम थाइमिन है इसकी कमी के कारण वेरी वेरी रोग हो जाता है बात करते हैं 15 कुश्चन संक्र फिसार कैसे होता है इन में से सभी के द्वारा वायू के द्वारा कीड़ों के द्वारा जल एवम खुझन के कारण। बात करते हैं लुए सोलवा कुषचन निम्ने में से कौन सा उसकतत गर्मी एवम तागत के दान करता है। तो याद रखना है, प्रोटेन, ठीक है? हांगे बात करने वाले हैं शत्त्रवा कुष्चन, आयरंड किस खाद्ध सामक्री में उपलब्ध होता है, तो याद रखना हरी सब्जियों बात करते है, अठारवगे-आध्ययन कर 타 then Morgenliness करता है जोड़ों का एंतुइलोजी के इंतरगर जोड़ों का दियुण का दियुण किया जाता है लिए और ट्रियोजी हडियां का दियॉरोजी मस्त्रियूस्क अभी तेधिका-स्काद का दियुण मायोलोजी ये मास्पेसियों का अध्यन करता है बात करते हैं 19 वा क्वेशन मेरू दंड हड्डियों की संख्या होती है तो याद रखना 33 वा क्वेशन तो चार से पिती दिन पानी खर्च होता है तो याद रखना 400 मिलीटर बात करते हैं 21 कोश्चन हुमरस हड्डी हुमरस हड्डी इस्तित है तो याद रखना उपरी कलिम में यह ओप्सन से लिए 22 फूल का चमकीला तता आकरसक अंस है दलपुंच फूल का चमकीला आकरसक बाल दलपुंच है कोरोला रंगी न होता है वह हरा रंग को छोड़कर अंड दलपुंच होता है तक हम फिलवर के दंथल को फेडी सरफ पूश्टर बिल्द कहते हैं 23 कोश्चन कोरेरा वर्याद रखना वेक्टेरिया द्वारा ये ओप्शन सही है अंडे उत्तम सिरुँत है तो या रखना प्रोटीन के प्रोटीन की प्रोटीन का सबसे उत्तम शूरत दाल है, दाल के बाद सबसे अधिक प्रोटीन अंडा से फिराफ़ता है, 25 वा कुश्य है, पौधे के किस भाग में जन्तू पाये जाता है, तो आपको बता देना है, तना, पौधे जो अपना खाग्द बना सकते हैं, कहलाते हैं, वैसे पौधे जो अपना भोजन, ये फेड पौधे जिस पकार हैं, वैसे जीव जो अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर आसित रहते हैं, परपोसी, हेट्रोट्रोप्स कहते हैं, जैसे बाग, हेरन, खरगो, सियार, मनुस, 27 पौल फल ततास बीज, धारन करने वाले, पौले, हुए पौधे कहलाते हैं, याद रृटना, अंगियो स्पर्म, एक समूग, एक समूग, एक समूग के पौधे में जड तनापत्ती, हूल फल, एबन बीज, सभी उपस्तित होते हैं, बीज फल के अंदर में होता है, जैमनो स्पर्म में, इस समूग के पौधों में बीज पाये जाते हैं, किन्तू फल नहीं लगता है, वीज किसी फिकार के सरचना में बंद नहीं होते हैं, आप उस पीए पौदी, इनकी बैसे पौदी जिन में फोल नहीं होता है, ठीक है, थेलो फाइटा, बुरायो फाइटा, इत्यादी, ठीक, फैट्रीडो फाइटा, अठाइस कुश्चन, नेम लिकित मैस ह दूई वीज पत्त्री कौम से हैं, तो याद रखना, आम, आम का दूई वीज पत्त्री होता है, बैसे वीज जो दो बराबर भागों में तूपता है, डिकोट सीड, दूई वीज पत्ती कहलाता है, आम जामूं दल है, दल हनी दाल, बात करते हैं 29, एक कोसा प्याणियों को एक कोसा प्याणियों को बरगीकित किया जाता है, तो याद रखना, पोटो जुअन के रूम में, एक अलकोसा प्याणियों को बरगीकित किया जाता है, फोटो जुगा के रूम में, वैसे जीब जनतु जनका सरी एक कोश्का कबना होता है, फोटो जुगा पहलाते हैं, बै प्रुद्धि को आधार और चड़ने में मदद करता है पान मनी पिलांड आप आपस्थानिक जड़े वैसी जड़े जो मुलंकर को छोड़कर पौद्धि किसी अन्व भाग से निकलती है आप आप प्रस्थानिक जड़े कहलाती है सकरकन गर्ना बर्गर बात करते हैं एक सटवा, एक अत्ती हवा कुशन, अज सुधी से, पूर रूप से मुक्त, परम सुध्य जल को कहा जाता है, तो याद रुखना आसूद जल, ठीक है, बात करते हैं 32 कुशन, जल जनेत रोग क्या है, तो याद रुखना डिप्थेरिया, जल जनेत रोग डिप्थेरिया है, भी गंदे जल के सेवन से होता है, 33 कुशन, निमलिकित में से कौन सा अपदार जल में नहीं गुलता है, तो याद रुखना, तेल, तेल जल में नहीं गुलता है, ठीक है, निमलिकित में से कौन सा सरचना, प्राकिरियोटिक कोश्का में नहीं पाई जाती है, तो याद रु तो याद रखना फंगस द्वाएं चैटीश कोश्यन मानौ सरीर में किस अंग में रूधिर औक्सीजन युग्ध होता है तो याद रखना फेंफड़ा ठीक पिर हमारे 37 मीयोक्सिस के लिए कौन सा कहतं सही है तो याद रखना मीयोक्सिस फर्ष्ट और दोनों अर्ध सुस्त्री विवाजन है खीक खीक माइटरो کا इंडिया का मुखकार होता है तो ऐसलिए इसकी याथ ब्याख्या देख लिए देख लेते हैं सेल में माइटरो का ऐंडिया का मुखकार इस्ट्फरेशन सोचन होता है बात करते हैं 49 नेप्तो कुईन निमकित में से किसका असानिक नाम है तो याद रूखना बिटामिन के का चालीस जैविक रंजक जिस जिन से मनुसमें तुचा का रंग निधारित होता है को नेमलिकत में से क्या कहा जाता है तो याद रूखना मैलानिन ठीक है बात करते हैं 41 वाट्सन एवंकिक ने जिस DNA अडूंकी दरचन सरणचना का फिती रूप पिस्तु किया कि यह उसे अब कहते हैं तो याद रूखना BDNA ठीक है बात करने वाले हैं 42 क्वेशन फूर वर्डांदता नेफाइटिस आदी बंसागत बीमारियां गुड है तो याद रूखना X सहलगन ठीक है पूर वर्डांदता नेफाइटिस आदी बंसागत बीमारियां X सहलगन का गुड है बात करते हैं 43 निवलिकित में से कौन सा सही योगन सुमलित नहीं है सही विकल चुनिए तो याद रखा है B आप्सन सही है दो योगलीन जदो बंस्पति की सही हो जूड़ी है नियोग पिलाइना आर्थोपोड़ा मुलस्का की सही हो जूड़ी है ये गलत है ठीक है पेरी पेटस एनी लीड़ा आर्थोपोड़ा की सही हो जूड़ी है ये भी सही है और कियो आप्टेरिक्स सरेशिफ तथा पक्षियों की सयोजी करिए बात करते हैं 64 चवालीस कुशन निमलिकित में से कौन सा समझात अंगों का उधारन है तो याद रुखना डेको तथा चमगादर के फैटे जीम ठीर बात करते हैं 45 निमलिकित में से कौन सा समलिक है याद रुखना एड्स वाइरस ऐसेस आरेने बात करते हैं 46 पादपों में केल्सियम के कार कार है तो याद रुखना ये ओप्सन सही है खुश्क्याभीतिकी सरचना और अमीनो अमल तथा कार्बो है डिट के इस्थाना अंतर में साय ये भी एक दो सही है 47 मनुस्व का अंगूठा बांकियल अंगलूयों के अथेक्चा अधिक सुतन्ता से गती करता है क्योंकि उसमें उपस्तित होता है सैडल संदी बात करते हैं 48 मूल गोप नहीं पाया जाता है तो याद रखना जलिये पौधों में मूल गोप जलिये पौधों में नहीं पाया जाता है हाइड्रो फायड जलोद भिद वैसे पौधे जो आंसक याद्पून रूप से जल में डूबे होते हैं कमल सिंगार मरूद विद वैसे पूदे जो सुक्स भूमी ये जलवायू में उखते हैं मरूद विद कहलाते हैं नांगपनी समोद विद मैसोफाइट्स वैसे पूदे जो सामान मिट्टी साधानताब नमी में उखते हैं मैसोफाइट्स कहलाते हैं दान गेहूं मक्का हेलो फाइट्स लवड विद इसे वैसे पूदे जो लवड यह इस्थान समुद्री समुद्र के किनारे या दल दली भूमी में उपते हैं राईयखोरा फोईस सोने रेजिया आंगे बात करते हो नंचास खाद पदारत में अधिक मात्रा में नमक और चीनी सोक्षण जीवी पुरुष्काओं का दुर्व के कुंचन करते हैं बात करते हैं पचास कुश्चन हार्मोन एडि एडि नलीन तो याद रखना है जब कोई बहुत गुस्ते में होता है या चिंतित होता है तो यह तनाव किस तर के समझस समझन में सरीर की साहता करता है ठीक ह हार्मोन एडि नलीन जब कोई बहुत गुस्ते में होता है या चिंतित होता है तो यह तनाव किस तर के समझस से सरीर की साहता करता है एडि ना टीन को इमर्जेंसी हार्मोन कहते हैं से लड़ो या उड़ो हार्मोन भी कहा जाता है ठीक है बात करते हैं इंग्यावन हरे पॉ पौधे दिन के समय कारवन डायोकसाइड की वजाए वायूनल में ओक्सीजन छोड़ते हैं, छोड़ते पितीत होते हैं, क्योंकि दिन के समय प्रिकास अलस्रेशन की दर सोसन की दर से अधिक होती है, इसी कारण हर पौधे दिन के समय कारवन डायोकसाइड की वजाए वायून केंडल में ऑक्सीजन अधिक छोड़ते कि दीत होते हैं 52 पौदों की चालनी नलिका खुषकाओं और इस्तन धारियों भी लाल रख खुषकाओं जिस सरचना में एक विसेश समानता है तो याद रखना केंदर की अनुपस्ति थी बात करते हैं 53 कुष्चन निमलिकित में से बिद्धी करती है यह निगल में मदद करती है यह मुक तता दातों उसाप रखती है यह वोटों तता जिया कि गती को अनुप बनाकर बोलने में मदद करती है चमवन सबसे अधिक आप वरतनांग बाला आंख कांग है तो याद रख लेंस बात करते हैं 65 कुष्चन इन्जा सबसे बड़ी मिर्सरत गिरंती है तो याद रखना यह क्रत बात परते हैं 55 कुष्चन पाइनस है याद रखना बैक्च पाइनस बैक्च का उधारन है यह जेमनो स्पर्म समू का पोदा है समू के पोदे में बीच पाए जाते हैं किन्तु फल नहीं लगता है बीच किसी भी विकार्गीर से रचना में बंद नहीं होता है उनसट कुष्चन जीवास में पाए जाते हैं तो याद रखना आवसाधी सेल में डी आप्शन सही है ठीक है साटवा कुष्चन कभकों में संगेत भोजपदार है तो याद रखना गिलाइकोजन के रूम में सं प्रचित होते हैं एक सट कौन सा वाइविये एवां आव याद रखना गिलाइकोजन किस सेवाल का प्योग केल्विन बाव उसके सातियों ने प्रयोगों में किया था तो याद रखना केलोग किलोग रिला ठीक बात करते हैं तरे सट पित्थम ट्रांसजनिक फवदा जिसक प्योग ब्यफसायक इस तर पर उत्पादन के लिए हुआ था तो याद रुक्णा तमभाकू ब्यटी कॉटन पित्थम ट्रांसजनिक पौदा है जिसका प्योग ब्यापार ब्यापार इस तर पर इसकंदन उत्पादन के लिए खुर पहा था याद रखे कपास है बीडी कोटन कपास थी कपास है याद रहा है तमागों नहीं है ठीक है यह उप्शन सही है समय चौंसट लीनियस लीनियस ने दुई नामकरन की विचारदारा सरपितम फिरकासित की तो याद रखना सिष्टेमा इस्ट 1735 में अपनी फिसे दिपोस्तक सिष्टेमा नेचुरी नेचुरल में दुई नामकरन का विचारदारा सरपितम फिकासित की यह उन्हें आधुनिक बरीगिकरन का पिता फादर अपोप मॉडर्न टॉक्सनॉमी कहा जाता है लोहे की कमी से पत्ते में होता है तो याद रखना पहले नई पत्तियों में अंतरसी है श्री है हरी महींता होता है बात करने वाले 66 सदा बहार फौदे बस भर हरी रहते हैं तो याद रखना है एक अंतराल के बाद कम संध्या में पत्तियां गिरती है ठीक है बात करते हैं सरसर कुष्टन निमलिकत में से कौन सा साधार्णता वायवीदू संध नहीं है तो आपको बता देना है हाइड्रो कारवन ठीक है बात करते हैं अलसर टवाकुष्टन जीन्स बने होते हैं तो याद रखना है फौली निप्लियोटाइट से ठीक है बात करते हैं उनतर गुर्सूत में होता है तो याद रखना है डीने आर एने पाही स्टॉन ठीक प्रोटिन बात करते हैं दीमक लगडी का पाचन एसे इंजयम की साहता से करता है जो सरावित होता है तो याद रखना है सहह जीवी पोर्टो जुगा द्वारा ठीक है बात करते हैं एकत्तर जौंक अपने सिकार से लगाता रक्त धारा प्राप्त करता है को उसमें उडेल कर तो याद रपना है है रूडिन फीत जुआर का इस्थाना अंत्रन होता है बातर घुशन तो याद रहां फीत जुआर का इस्थाना अंत्रन मदा एडीज द्वारा होता है ठीक है बात करते हैं तेत्तर कुष्चन तारक केंद पाये जाता है तो याद रखना फ्राडी कोस में बात करते हैं चोत्तर कुष्चन फिरकास अंसलेशन वर्डक हरित लवग में जिल्ली में उपस्तित होता है तो याद रखना थायलेकाइड की फिरकास अंसलेशन वर्डक हरित सबसे में सबसे कम से सभी क्रिया होती है। बात करते हैं 67år Bpotuso, Bayofitis अभायचाय है ठीक है बैसे Earth या जन्तु जल एवन किस्टन दोनों जगे या वन पर항 करती है अभायचाय कहलाते है ठीक हमल बार्षा बासतों मेर्ण है याद रुकना अमल बार्षा बासतों मेर्ण region self-navert बन नाइट्रिक हम लगा एक खरी और संसे निए ती राइवुसों के याद रखना प्रोटीन संसेलेशन के ठीज है एक टीपी है याद रखना वो चोड़ जासे फॉस्पूड बंद एक अड़ों ठीज एक्यासी कुश्चन बायू में सल्फर डाई ऑकसाइड द्वादब पिदू सब खसूचक है लाइकेन 82 कुश्चन हमारे सरीर में वसा का निर्माड होता है जब यक्रित तथ मास्पेसियों में गिलाइकोजन का भंदारण पूर्ण हो जाता है तीक, 83 कुश्यन, यक्रत कई कार खरता है, उनमें से एक कार है, याद रखना, गिलाई को जनुपत्तिरे, उत्पत्ति, टिक, बात करते हैं, 84, सरफ के बिस दंत हैं, तो याद रखना, जम्मी का दंत, ठिक, बात करते हैं, तितली, पक्षी चमगादर के पंक्ठ है, तो याद सम्भी थी अंक्राइब बात करते हैं 86 ओजॉन दिवस मनाया जाता है तो याद रखना है 16 सेप्टम्बर को कई परीफशाओं में याद रखना है इसे बहुत ही मत पूंग है ओजौन दिवस 16 सेप्टमबर को मनाया जाता है कुष्टनेवारन दिवस सर्वोदे दिवस सही दिवस 30 जन्मरी को मनाया जाता है 87 निमलिकित में से कौन सा है एनेलीडा और मुलसका के वीच की कड़ी है तो याद रखना नियोपाई लाइना ठीक है बात करते हैं 88 हेदा इसपंदन नियंतित होता है तो याद रखना सेंपे थेटिक तंदिका तंद द्वाद हेदा इसपंदन नियंतित सेंपे थेटिक तंदिका तंद द्वारा नियंतित होता ओटोमेटिक नर्वस सिस्टम स्वायद तंदिका तंद केंद्री ये तंतिकातंत के अतरिक्त फ्याडियों के शरीर में एक और तंतिका होती है, जिसे ऑटोमेटिक नर्वस इसका कैंद्री ये तंतिकातंत से घनेश्ट्रि संब्ध होता है, यह सरीर के विभेंग अंगों जैसे लिदय, रोधीरवाहिनिया, फेंपड़े, आमासय, गर्वासे मुत्रा से सभी पिकार की गिरंथियों के कारियां उनकी सक्रियत पर नियन्दित रखता है। इसके स्कार अनिकचिक होते हैं यह दो पिकार के होते हैं। सेमप्र थेटिक नर्वस रिष्टम अनुकंपी तदिकातन्त यह तो चाँसे उपस्तित ब्लेड बैसल को संगुजित करता है सेले वरी ग्रांड किस राविक कम करता है आंकी पुतलियां को भेलाता है संदर को बढ़ाता है तथा तेज करता है रक्त दाप को बढ़ाता है रक जोडता है तेंति की दिली का संकुचन करता है यह और नहीं ब्लेडर की पिजियों में संकुचन पैदा करता है आराम और सुक की इस्तिती उत्पन्नक करता है इस बात करते हैं आजनी थीन चक्रीके द्वारा यक्त में यूडिया का संसलेशन होता है साइटो फ्लाजम मेरी रिस्पिरेशन की किरिया ओटू की अनुपस्ती में होता है इस पे किरिया को गिलाइकलिसिस कहते हैं गिलाइकूलोसिस, में गिलुकूच dissolved के एक इख्रणों तूटकर firebrinacid में दो अडूम बनाता है, गिलाइकूलोसिस चार आठीपी का निर्मार करता है, इसमें दो आठीपी, ख्यार हो जाता है, दो आठीपी सेच रहता है, गिलुकूज के तूटने की किरिया को गलाइकुलोसिस कहते हैं माइटो काइंडिया में सोसन किरिया ओटू की वस्तिती में होता है इस सोसन को एरोबिक रिस्परेशन कहते हैं माइटो काइंडिया से जो सोसन किरिया होता है उसे क्रेफ सैकल कहते हैं पूरी विक्रिया में एक ग्लूकोस से खुल 38 ATP का निर्माण होता है प्रिक किती में से नाइट्रोजन से बियुत्फन बिवित योग्टों का निर्माण हो और उपियोग के बाद पुना नाइट्रोजन का बनना नाइट्रोजन चक कहलाता है कुश्चन नमबर 90 नेमले के तन से जन्तु में तंतिका तंत पाया जाता है लेकिन मस्तिस्क नहीं तो आपको याद रखना है हाइड्रा ठीड़ा एकानवे कुश्चन ओस्मा द्वारा ततकाल नश्ट हो जाने बाला बिटामिन है तो याद रखना है इसका रखी अमल इसका रख भी कमल उसमा द्वारा ततकाल नश्ट हो जाता है बाल्बे कुश्चन आख का रंग किस में मौजूद वारड़क पर निर्वर करता है सिला काओं में ठीक है तेरानवे कुश्चन अंधीरे में देखने की आखों की चमता एक बैगनी वायड़क के उत्पादन की कारण होती है जिसका नाम है रोडो अपसन रोडो अपसन ठीक बात करते हैं 94 निमली कित में से कौन सा बाड़ी पीदूसक कौन सा पराणी मूख है निमली कित में से कौन सा पराणी मूख है तो जिराब बात करते है 95 कोश्चका के बारे में निमली कित में से कौन सा कतान सही नहीं है तो याद रखना है, कुछ कोषकाओं के बदले, बदलते आकार होती हैं, यह गलत है, ठीक, कोषकाओं के आकार हो, हमाब विश्षिष्टकार से सम्मंदित होते हैं, यह भी चाहिए, किते कोषका के मैं निस्पादन की अपनी चमता होती है, यह भी चाहिए, सभी दे उतकों म एक ही पिकारी की कुसकाएं पे तुमान होती है ठीक बात करते है 96 निमलिकत में से किस एक भारती विग्यानिक ने पादपों में जल के लंबी दूरी के अभी गमन के सिधान्त सिधान्त पिस्तावित किया तो याद रखना AJC Boss ठीक है 97 97 निमलिकत में से कौन सा अंग एकंग वसा का भन्यन कर कॉलिष्ट्रॉल उत्मन करता है तो याद रखना यक्रत लीवर 98 कुश्चन कोई B पिकार के रक्त वाला व्यक्ति किसी आकसमे संकट में किसी पिकार के रक्त वाली व्यक्ति को रखत दान कर सकता है तो याद रखना है A V और B को ठीक है 99 कुश्चन निमलिकत में से किसका निर्माण हमारे सरीमें नहीं होता है याद रखना विटामिन A का ठीक है प्रोयोटीन का हो सकता है इन्जाइन का हार्मौन का 700 कुश्चन नेमले कितमें से कौन से प्रिकास अंट्रेशन फिक्रिया के लिए अवस्चक है तो याद अपना CO2 ठीक बात करते हैं 700 कुष्टन खतम होगा है हम लोग आंगे बात करेंगे 701 से आंगे देखेंगे हम लोग ठीक इसके बाहर नीजाएगा मुझे लगता है अपने इसके बाहर नहीं जाएगा मुझे लगता है हर परिक्चा में इतना काफी है इसके आंगे आपको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है जाना क्योंकि 1100 के करीवे कुश्चन है और जनरेल साइंस के नाम जनरेल साइंस सम्लोगों ने 25 लेक्चर के करीव सामाज्यानकाई भी देख ली थी तो बहुत हैंस् के बाहर कोई कुश्चन आपका जाएगा ठीक तो देख लिए चलिए तो देखते हैं एक रोगी को जो लंबी बीमारी से पीड़त है और पिती जीवी और बिवस्था पर है उसके आहर में प्रोबायोटिक्स लेने की सलाय दी जाती है एक प्रोबायोटिक्स पूरक है जिन यह प्रोबायोटिक्स विटामिन के पितीत होते हैं पितीत होते हैं चौदे कुश्चन सुची एक को सुची दो से सुमलित करना है यह सुची एक में हार्मोन है और सरावत ग्रंतिया होगे तो याद रखना है इसमें यह ओप्सन से यह प्रोजेस्टॉन यह हमारा गरभास को क्तेस्टेस्टोर टेस्ट टेस्टो टेस्टो टेस्टोरॉर्ण याद रगना यह हमारभ अंडा अंडा करसमा थाईब थायरोक्सीन त्या दरगना यह थायलाइड इंसूलीन इस नहीं प्रोचेस्टब गरभा शैषिण टेस्टोस्टोन बेशन थायरोक्सिन सेक्सेजन थायरोक्सीजन थायरोइड गरंती से इंसुलीन अगनासा से कुश्चन अंगला है निवली के रसाइनों में किस का फल पकाने लिए तो क्यों होता है तो याद रखना एथे फॉन ठीक, बात करते हैं अनला कुश्चन, सूर की पिकास के आदिस से अंग, अंस से पिकास संस्वेशन किया जाता है, तो याद रखना, फपूनों द्वारा, ठीक, बात करते हैं, सत्रह कुश्चन, एक छेत के पिरोहन में समयांतर क्रमबद परिवतन को कहा जाता है, तो याद रहां, बी ओप्शन सही है, एक छेत के पिरोहन समयांतर क्रमबद परिवतन को अनुक्रमण किया जाता है, अठार एक कुश्चन, परियावन किस से बनता है, तो याद रखना व्योगत सभी से, जीवीए घटकों से, भू आक्तिक गटकों से, अजैब घटकों से, ज जैबिक घटकों, अजैबिक घटकों, ततना भू आक्ति घटकों कि मस्तरद से परियावन कहा जाता है, आएक सभी में, जितने भी जीव सजीव जीव जनतुकर पाएती है, जैविक, बायवटिक PayPal कहलाती है, सजीव, näसी जीव जनतु, पेड़बद परियावन परियावन 20 question पौधों का कौन सा पाग फूल बनने का उद्धी पन गियान करता है तो याद रखना पर्ण फूल बनने का उद्धी पन गियान करता है फिलोवर कियद्धन को एंथोलोजी कहते है पत्ती और तना के सेवड रूपस को सौट कहते है फिलोवर प्रो है का रूपांतर जो पौधे का लेंगिक भाव है बात करते हैं 21 question सहज पेडाली का परिवर्दन निमल कितमे से कौन सा है तो याद रखना पेडाली को सौर्फोसी किया क्रिया बात करते हैं 22 question मेंडल के अनुवानसिक्ता सिध्धान किस पर आधारित है याद रखना यह हमारा लेंगिक जनन C option सही है इसमें ठीक इसकी ब्याक्या देखते हैं मेंडल के अनुवानसिक्ता का सिध्धान लेंगिक जनन पर आधारित है मेंडल को फादर और जैनिटिक्स कहा जाता है जनन की वाए पिक्रिया जिसमें स्परम एवं ओवं भाग नहीं लेता है जनन की क्रिया बोडी के किसी पार्ट द्वारा होता है उसे आलेंगिक जनन कहते हैं जैसे अमीबा हैडराचीस्ट प्लाजमो डियम जनन की वाए पिक्रिया जिसमें मेल जैमाइट फीमेल जैमाइट भाग लेता है तो उसे लेंगिक जनन कहते हैं बात करते हैं अनला कुश्चन ते इस भूड एम्ब्रो किसमें मिलता है तो याद रखना बीच में फैर्टिलाइजेशन निशेचन के बाद ओवरी से फल और ओवल से बीच बनता है बीच बनता है इस टैम में तना में वर्ण से कलियां बाही जाती है जिसे नए पोदे का निर्माट होता है नोड पर होता है आलू गन्ना पोदे का हुए बाग जिसके द्वारा सुसन पाप्स फुद सर्जन एवन विकास संसेशन के किरिया होती है पत्ती कहलाती है बात करते हैं चोवीस दुमट्टी लो मिट्टी में मिट्टी का कौन सा कड़ मिलता है तो याद रखना बलूई मिट्टी में ठील सी ओप्सन सही है 26 किसी मिट्टी में कोश्टी का सबसे दिक प्रभासाली होती है तो याद रखना चिकनी मिट्टी में कोज़टी का किडिया सबसे दिक प्रवासाली चिकनी मिट्टी में होती है केपलेराइज एक्संट के द्वारा पौदे मिट्टी से जल एवं खनेज लवण का उसलिसन करते हैं इसे एसेंट और साफ भी कहा जाता है इस किडिया के द्वारा पौदे को एक्सलेम के द्वारा चल एवं खनेज लवड़ पौदे के अन्नभावों में पहिचा जाते हैं जायलम का का अपग्रेड डारेक्शन होता है बात करते हैं अंगला 27 प्रिकास संस्रेशन होता है तो याद रखना किलोरो प्लाष्ट में ठीक? किलोरो प्लाष्ट को पौदे का रसोईगर कहते हैं 28 प्लाष्ट को लेंगिक जनन से अनुवानसिक विच्छेरन कैसे होता है तो याद रखना उप्योक्त सभीन जीन के समयर स्थन से क्रोमोसॉम में बदलाव से जीन के मिस्थरन से एक्त्यादी 29 प्लाष्ट में से कौन सी गरंथी सबसे बड़ी है तो आप लोगों को पता हुए यक्रत लीवर बात करते हैं 30 नौजास इसू में कितनी हट्डियां होती है तो आपको पता हुए 300 नौजास इसू में लगवक 300 से अधिक हट्डियां पाई जाती है वेस्क मनुस्थ में 206-208 हट्डियां होती है 31 कोशन हरे पोधी किसमें उपस्तित में बोजन बनाते हैं किसकी उपस्तिती में तो याद रखना विरकास 32 कोशन आलू किसका संसोदित रूप है तो याद रखना तना आलू तना का रूपांतरित रूप है इसके अलावा अधरक हल्दी ओल अर्वी फ्याज लेस्वन इत्यादी तना के रूपांतरित रूप है बात करते हैं 33 मचली कहां से स्वांस लेती है तो याद रखना से किसे सरावित करता है तो याद रूपना इंसुली अगना से से इंसुलीन सरावित होता है जो बिलेड में गिल्वोज की मातरा को कंट्रोल करता है फित रस का निर्माड रियक्रित्म होता है तथा पित्त्यासर में जमा होता है मरसमें मुग्वा में सेलिवरी क्लाइंड पाई जाती है जिसे लार्स रवेट होता है लार में टामलीन नामक इंजायम होता है जो इस्टार्च कार्भोएडर्ड नो सरक्रा में फरीवर्थित करता है 35 गलावी क्रांती से संब्ग है तो याद रखना प्यास Sei 36, मक्का की पत्तियों के सीस का सफेद होना सूचक है तो याद रखना, जिंक की कमी D option सही है 37, वीज जो पिती वर्स बदला जाता है, कहलाता है तो याद रखना, संकर वीज 38, निमलिकित में से कौन सा सही समलित नहीं है तो याद रखना, C option है पूरूती, पूती रोधी, एस्पिरीन, ये गलत है ज्वार नासी, परासेटेमोल, सीटामोल पिती फैनकारत, पॉली एमाइडस, सिलीकोन अस्थी 6 रोधी, कैल्सी फेरोल, विटामिन D दर्द निवारक दबा है, स्वी नियाद रखने बात करने वाले हैं, आक्सेव, आक्सो नौ मीटर कफियो करते हैं बिधी दर्मापने में, पॉधी की बिधी दर्मापने की आक्स आक्से, नौ मीटर कफियो किया जाता है, इसका बिसका जेसी बॉस, जगदीश चंद बॉस ने किद्वारें किया गया था 40 question बीजों के पिकी दर्मापने की सेंसर विधी पाई जाती है, तो याद रखना, कपास में 41, लेटमस, अमलचार सूचक प्राप्त होता है, तो याद रखना, लाइकेंस से बात करते हैं, 42, निमलिकित में से कौन सा पादक, देशा तने से पराप्त होता है, तो याद रखना, सनई 43, मादा जनन, पत्थ में पहुंचने के पशात, माना और सुकराणूं अपनी निसेशन, चमता, सुरख्चित रखते हैं, 20 मिनिट के लिए बात करते हैं, 44, निमलिकित रोगों में कौन सा जीवाणूं जनने है, तो याद रखना, यक्षमा, टीवी, बात करते हैं, 45, मानो कलाई में नाड़ी इसपंदन करती है, तो याद रखना, उसी दर पर जिस पर हिदय करता है, मानो कलाई में नाड़ी इसपंदन उसी दर प सेडि में नहीं रखा जाता है मच्छर खट्मल घरेलु मक्ही को कीट की साडि में रखा जाता है सैंतालीस प्रित रखती एवं प्यास के कैंद मानक मस्तुद्द निमलिकित मैं से किस भाग में अवस्तित होते ही तो याद रखना वी ओक्षन सही है हाइपो थेलिमस ति हाइपो थेलेमस भूग प्यास ताप नियंतर्ण फ्रैम घेना गुसा इत्यादी पर नियंतर रखता है मैडूला ओबलों लोंगेडा गाटा अनिच्छिक पेसियों के कार्यों का नियंतर करता है मिड़ ब्रेंड मद मस्तिश मैं चार ऑप्टिक को ऑप्टिक लोग होते ह हैं जो दिर्ष्टी नियंतर का काल करते हैं 48 नेम लिखत में से कौन एक प्राइमेट आधुनिक मानों का निकटतम संबंदी है तो याद रखना गुरिल्ला आरेच कारक का नाम संबंदी थे एक पिकार की याद रखना बंदर से लैंड इस्टीनर एवंबेनर ने 1940 में आर मंकी में एक बिसेश पिकार का एंटीजन देखा जिसे आरेच फेक्टर कहते हैं 50 निमलिकित पात्पों में किसका संग्रह अंग तना नहीं है तो याद रखना संग्रह अंग तना नहीं है क्योंकि यह जड़ है टूबर टूबरोस से रूट कंदिल जड़ में जड़ तना क कि नोड से निकलता है एवं भोजन संग्रह के कारणेश का आकार आनिंतित होता है एंग्या वन कुष्जञ निमलिकित ब्यक्षों में कौन पारिष्तित की मित नहीं है तो याद रखना यूके लेप्टेस अंगरे से बड़ा आप एंजियो इस्परम पादब यूकिलिप्टस का पौधा है बावन कुशन गेहूं में रोटी बनाने के गुड़ों को प्रभावित करने बाला पता थे तो याद रखना गिलूटें बात करते हैं तरेपन फल ततना सब्जियों में मौम के घोल का उपयोग किया जाता है तो याद रखना बी उनका भंडारन काल बढ़ाने के लिए बी ओप्सन सही है बंडारन काल बनाने के लिए फल ततन सब्जियों में मौम के घोल का उपयोग किया जाता है चंग्वन कुश्चन पैगिंग एक लाबकारी पिक्क्रिया है मौमफली में पच्पन भार पकिस्तान से टिट्टीयां पाकिस्तान के रास्ते से भारत में त्रहएस करती है het 57 जुगनु किस परिखणना की वज़े से सीख प्रिकास देता है तो याद रुखना बायो संदिप्त जुगनु में लोसी फिरीन इंजायम होता है जो हवा के संपर्क में आने से लोसी फिरेन फिरिज फिगमेंट बनाता जिसके कारण जुगनु प्रिकास उत्पन करता है बात करते हैं 69 कुश्चन मिरिती मिरिती का सिल्फ में दभांड और कांच उद्यों के स्रमकों को सामनता होने वाले वेवसाइक स्वास्त संकटों में से एक है तो याद रहना सिली कोसिस ठी जिससे लंग्स फैपड़ा पिरभावित होता है आंगे बात करते हैं साथ कुश्चन जब हम केंचुवा केंचुवा पर आस साधारान नमक छिड़कते हैं तो वह मर जाता है इसकी वज़ा है परासर नहीं है प्रगात यह उप्सन सही है एक साथ कुश्चन प्याज के काटने और शिल्ले पर किसकी विध्ध मानता के कारण आंकों में पानी आता है तो याद रहना खोशी काओं में सलफर बात करते हैं बासर कोश्चन उचाई सकेनने पर किसी मानो या अन्य पसू की अपेक्चा बिल्ली के बच्चे बचने की अधिक संभावना होती है इसका कारण है तो याद रहना बिल्ली भी अन्य जानवारों की तरह बराबर घैल होती है लिकिन उसमें जवर्जस सहन सकती स तारीरिक पिती रोध और सीग स्वास्त लाव होता है बात करने वाले 63 गलकंड कबढ़ना मुक्ता किसकी कमी के कारण होता है तो याद रखना आयोटीन ठील 64 प्याज परिवर्दित रोप है तो याद रखना तने का इसमें तना छोटा होता है इस पर मासल पत सल पत लगे होती है इसमें खाने वो भाग मासल पत है लहसन प्याज का मासल पत खाया जाता है ठीक बात करते हैं 65 कुशन निमलिकित में से कौन सा किसी ऐसे पौदी रहने जो बीज तो लेते हैं पर फल नहीं देते हैं तो याद रखना चीड वेप्च ठीक चीड कर इस पोस से डार लाच साइकस पाइनस से सभी वेप्च समूग हैं ठीक अनावित बीजी या नन बीजी समूग हैं इस समूग के पौदी में बीज पाए जाते हैं कि दुफल नहीं लगता बीज किसी पिकार की सरचना में बंद नहीं रखता 66 कपाश प्राब्त होता है तुफ या रखना बीज से बात करते हैं बीजों का सरवुत्तम समरक्षन होता है तो या रखना ठंडी और सुख्स परविस्तितियों में अर्सर्ट कुश्चन एक्क्वा रीजिया में अमलों का अनुपात है तो याद रखना तीन अनुपाते एक होता है नाइटरस अमल का एक बाग और HCL हाइड्रो किलोरीक अमल के तीन भाग के मिसरन को अमल राज कहते हैं इसमें सौना प्लेटनियम आदिधाती घुल जाते हैं 99 निवले खित में से कौन सा चीज भूमी गठ कठ तना है तो याद रखना अदर्ग सब्तर कुश्चन पौधे के किस बाग से जूट की प्राप्ति होती है तो याद रखना तना आलूदारन है तो याद रखना रूपांते तने का ठीक है काली मेच पादा पेक है तू याद रखना झाड़ी तेतर पसु चंद्धान सहलस्थान इस्तित है तू याद रखना उत्तरफ्देश में ठीच बात करते हैं कि सील स्याज वक्छिकों होता है तो याद रखना जलका रहे जहां या 36.9 degrees Celsius, मानुसरी का सामान ताक्रम क्या होता है, तो याद रखना, 36.9 degrees Celsius या 37 degrees Celsius, ठीक, 37, मनुस्थ को रोटी चबाने पर मीठा क्यों लगता है, तो याद रखना, कार्बो हाइड शक्र में परिवर्तित हो जाता है, 78, निम लिकद में से कौन कार्बो हाइड नहीं देता है, तो याद रखना फालक, मंखन देता है, मस्चली भी देता है, तो याद रखना, लीवर से, यक्रस से, ये पित रासा में यमा होता है, अस्ती, भोजन का पाचन निम नंग में से प्यारम होता है, त्योए याद रखिए मुँहें से, मनुस्क्रम में मुख में सेलिवरी ग्लाइन्ड पाई जाती है, जिसमें लार्ग रावित होता है, लार में तामलेन नामक इंजायं पाए जाता है, इस्टार्ट कर्वोहिड्र कुछ सरक्रा में परिवर्तित करता है Salivary gland 3 जोड़े में जिसमें परइडर टॉइड गलाइड सबसे बड़ा ग्राण कभी कभी वाइरस से परइडर गलाइड इंफेक्टेट हो जाती है इसका कारण मम्स मस्ज नहरो हो जोता है परइडर गलाइड साम में वाइन सॉंस ग्लाइंड विस गरंती के रूम में परिवर्दित होती है 81 विटामिन C का सबसे अच्छा सरोथ क्या है तो याद रखिया है विटामिन A का सबसे अच्छा सरोथ नीवू है या आउला ती नीवू 82 मन और शरीर में सबसे फिच्छुर मात्तरा में पाये जाने वाला तत्त कुन सा है तो याद रखना कारवन ठीक है यह ओप्षन सही है 83 कुश्चन सुची एक को सुची दो से सुमलित करना है तो याद रखना इसमें भी ओप्षन है इसमेटाइटिस कुश्चन जड़ है तो याद रखना जाजह से zyदे यह ओप्षन जड़ है, इसमेटाइटाइटे से सम्भादाइट Bayra ऑफ्षन जड़, या गाज़, टीक है 14 में मुल्ण चैजह बात करते हैं कांस से देखी जाने पर दिखाई पड़ती है तो याद रखना यह काली यह उप्शन सही पचासी था पेड़ की पत्ती लाल कांस से देखने पर काली दिखाई देती है काली बस तो सभी रंगों को असोसित कर लेती है जिसके कारण यह काली दिखाई देती है उजली बस तो 88 निम्लिकत में से कौन जल तथा कार्बन डाइयोकसाइड को कार्भो हैड्रेट में बदलता है तो याद रखना सहवाल ठीक है बात करते हैं 88 पादब विश्णु में किस पिकार के अनुवान से पदार्थ पाए जाते हैं तो याद रखना आ रहें नवासी मनुस्तर नेत की म मासपेसियां को ठीर नबबे भारत में सोईद करांती के जनक माने जाते हैं तो याद रखना डॉक्टर वी कुरियन सोईद करांती का जनक किसे माना जाता है डॉक्टर वी कुरियन को ठीर निम्लिकत में से कौन वर्ड वर्ड फिलू वायरस है जिसे एवियं एवियं करतना H5N1 H5N1 वर्ड फिलु वायरस है जिसे AVN फिलु वायरस भी कहा जाता है बावन कुश्चन नमबर 92 भारत में हरत करांती का जनक किसी वाना जाता है तो आपको पता हुगा बात करते हैं 93 कुश्चन पौदों में किलोरोपिल बनाने के लिए कौन सा साहय होता है तो याद रखना मैगनेसियम बात करते हैं 94 पिकास अंसलेशन का अंत्य मुत्पाद है तो याद रखना कार्बोहईड विटामिन ए की कमी के कारण होता है तो याद रखना विटामिन एकी कमी के कारण होता है बालों का जढ़ना यह उप्शन सही है विटामिन एकी कमी के कारण होता है तो याद रखने नाइट नाइट बिलाइड नैस जिसे रतोंदी भी बोलते हैं याद रखने जिस कुष्चन पर आपको डाउट हुआ करें उसे एक बार चेक कर लिया करिए याद रखना विटामिन के कमी से रतोंदी होता है जिसे नाइट बिलाइड नैस कहते हैं मानव सरीर में रक्त चाप नियंतित होता है तो याद रखना अधिवेक ग्रंथी से संतानवे निमलिकत में से किसकी उपस्तिती के कारण गिर्गिट रंग बदल रंग बदलती है तो याद रखना वर्ड की लवक द्वारं अंधानवे आयोडीन की कमी के कारण होता है तो याद रखना ग्हेंगा रोग निन्यानवे पिच्छुलतम मात्रा में खाद प्रोटीन के दो सरोत निमलिकत में से पेसे कमान कोंसे हैं तो याद रुकिए जानी पिर्ण और मुंभली चलिए तो आफसो कुश्चन तक हम लोग देख चुके अब आठसो एक से आंगे देखेंगी कि चलिए तो हम लोग बात कर रहेते हैं बाइलोजी के बारे में objective questions देख रहे हैं और उनके answers तो अभी तक हम लोग 800 questions खतब कर चुके हैं और जितने भी questions लेक्चर बने हुए हैं इनसे सम्मंदित वह आप लोगों को एक ही जगह मिल जाएंगे वह अपनी है जनल साइंस के नाम से जो playlist में सुची बनी हुई है उसी में delay हुई है ठीक है बहुत काफी है यार इतने questions हम लोग solve कर लेंगे इसके बाग मुझे नहीं लगता है कि और किसी की हमें जरूरत पढ़ेगी study material की काफी है ठीक हम लोगों ने इससे पहले भी इसी lecture में पढ़े एक वा question ने मिलकित में से कौन से इस्तिती टेश्टी ट्यूब बेबी की परिगटना को सही रूब में निरुपित करती है यार इतना जब निसेशन बाह होता है और विकास आंत्रिक होता है question number 2 दिल का दोरा किस कारण से होता है तो यह दर न हिदय में रक्त की आपूर्थी में कमी होने के कारण दिल का दोरा होता है heart attack जब हिदय की कौरोन कौरोनरी धमनिया उसकी साखाएं शिकड़ जाती है तो हिदय को परियाप्त मात्रा में रक्त किया पूर्थी नहीं हो पाती इसे एंजाइना कहते हैं इसी कभी बिहत रोप दिल का दोरा या heart attack कहते हैं दिल का दोरा पढ़ने के कई कारण है आनेमित रक्चा, मांसिक तनाव, मदूमे, मुटापा, कॉलिस्ट्रॉल, लिक्त भोजन, सराब कसीवन, धूमपान, इत्यादी रोपी की सीने में बाई और तेज दर्द उठता है जोरों का पसीना निकलता है और घबराट होती है रोपी बेहोस हो जाता है और दर्ड़कन के कुष्चिन नमबर तेस रहा है किसी चीज का अधिक मात खाने से किसी चीज को अधिक खाने से केवल पित भी की अधिक जनसंख्या का भरन पोशन किया जा सकता है बनस्पती उतपाद बनस्पती उतपाद अधिक खाने से केवल पित भी की अधिक जनसंख्या का भरन पोशन किया जा सकता है चाओतरा कुछन है विटामिन B2 का अंदनाम है तुरियादर की राइगो थलेविन बीटू का रसाइनिक नाम राइगो थलेविन है यह मास दूद्ध हरी सबजी सोयाविन अंदा इत्यादी में पाया जाता है इसकी कमी से तुचा का पटना जीब का कटना बा कोपरोच जल में जीवित नहीं रह सकता है क्योंकि उसका सुसन अंग है तुर याद रूब्ना outta jej起 न ही रह सकता है क्योंकि इससे सुसन वार्ट तक सी होता है पिद्वी पर जितने भी कीट हैं उन सभी में ट्रेकिया द्वारा सुसंद किरिया होती है चटवा कुश्चन पुरोस में मरकरी के विसाक्त जन से कौन सा रोक होता है तो याद रखना C मीना मांता ठीए बात करते हैं साथ वा कुश्चन गुरसूत में होते हैं तो याद रखना DNA और फ्रोटीन ठीए बात करते हैं आठवा कुश्चन मूद का पीला रंग किसकी मौजिद्वी के कारण होता है तो याद रखना EUROCOM निमन में से किसको RBC का कवरिस्तान कहते हैं तो याद रखना पीलिया को इस्पिलीन को ठीक दसवा कुश्चन आहार में लवड का प्रमो कुप्योग होता है तो भोजन के बाचन के लिए आप एक्चित हाइड्रो किलोरी ऐसे लवू मातरा में पैदा होता है ठीक है बात करते हैं 11 वा कुश्चन निमन में से कौन सा जैब निमनी करन है तो याद रखना कावच ठीक है डिटी ऐलुमिनियम प्लास्टिक बायो डेग्रेडेवल नहीं है क्योंकि इसका चय नहीं होता बात करते हैं 12 वा कुश्चन किस वभाई लेंगी पसू में पर्व बसा की परत बात करते हैं 14 DNA के कोड करन खंड को क्या कहते हैं तो याद रखना है कोड़ान बात करते हैं 15 वासा में गुलंसिल विटामिन कौन से हैं तो याद रखना है कैलसी फेरोल केरोटिन टॉको फेरोल ठीक है वी डी डी ए ठीक है डी याद रखिए बसा में ADEK विट कि याद रखना है रेसम के कीट के प्यूस पास से बात करते हैं निम्लिकित मैं से अंडा देने वाला इस्तन पाई कौन सा है तो याद रखना है कंटिला चिंडी कोर बात करते हैं अठार वक विस्व व्यापी तापन का संभावित फईडाम क्या हो सकता है तो याद रखना उपयक्त सभी समुद्द के इस्तर में विद्धी फसल के सवरूब में परिवतन तटरेका में परिवतन विस्व व्यापी तापन का संभावित फईडाम समुद्द के इस्तर में वि बंदल में पारिस्तिति की संतुलन बनाए रख सकता है तो याद रखना है आपको D option सही है इसका जीवों की साफिक संक्या के सूप्षन संतुलन को समझना 19 का D है टीए 20 कुष्चन 20 का निम लिखत में से कौन सा पसू रुद्या, रुद्यरा हारी है तो याद रखना मच्च वैसे पसू जिनका आः विलेड होता है रुदेर होता है उससे रुदेर हारी कहलाते है 21 question, गुर्टे, गुर्णी का कार्यात्मक की उनिट क्या है? तो याद रखना नीठ्वाण 22 question, हमारे सरीर में तुच्चा की सतय के नीचे मौझूद ववसा किसके विरुद अवरोधक का कार करती है? तो याद रखना, सरीर से उस्मा की छती, हमारे सरीर में तुछा की सतर के नीचे मौझूद वसा सरीर से उस्मा की छती के विरोध अवरोध कतार करती है 23 कुशन, मन उसकी लार रोदेर कोश्काओं का जीवन काल कितना है तो याद रखना है 120 दिन, ठीक है, यह उप्सन सही है, गरभा से के लिए विकल्पिक सब्द क्या है, तो याद रखा यूटेरस, ठीक है, बात करते हैं 25 कुशन, सामाजी क्रुबान की सरकारी स्वामत्य वाल सा, किसी पारिस्तिती तंत में एक देवसिय प्रभाः दरसाता है, तो याद रखना आपको, बी उप्सन सही है, उर्जा, यह बी उप्सन सही है, पारिस्तिती की तंत में एक देवसिय प्रभाः उर्जा दरसाता है, 27 कुशन ने फैनेसलीन का अविस्कार किस ने किया था, तो याद रखना अलेक्जेंडर फिलेमिंग ने अलेक्जेंडर फिलेमिंग द्वारा पेनिसलीन का अविस्कार किया रक्त परीसंचर परीसंचर बिलियम हारवे रवीच का टीका इबंग दूद में पास्चूराइजेसन लुईपास्चर चेचक का टीका एडवर्ग जेनर इत्याद, प्याज में खाद भाग है, तो यादर्टन फक्ता, कुकुर्मुत्ता मसरूम की खेती उपयोगी नहीं होती है, तो यादर्टन सस्वरोगों की जैविक नियत्तर में, ठीग है, भायुगेस उपादम में, किसी करसी अपसिष्ठ कके फुनस चक्रन में, कैंसर की न भूप, डौन होते हैं, तो यादर्टन आ, आनुरवर, नर, बात करते हैं, 31, किस उतक के नक, खुर और सीन बने होते हैं, तो यादर्टन, बात करते हैं, 28, 32, 32, पुरुस में, पुरुसत्त के लिए, कौन सा गुरसूत, सहयोजी, उत्तरदाई होता है, तो यादर्टन दी ओप्सन सही है, एक्स, वाल, किस, 33, कुष्टन, किछी चेतमें, पेड़ों के उपने के लिए, आप एक चितनी उन्तम का अपमान है, तो यादर्टना, 6 डिग्री सेल्सियस, ठीक हैं, 34 कुष्टन, कुरुणी पुस्ट के 12 वर्ष में एक बार खिलने का कारण है, तो याद रखना, फिरकास अहोधी, बात करते हैं, आरेच कारक ने अपना यह नाम किस चानबर से लिया, तो याद रखना, वंदर से, बात करते हैं, 36 कुष्टन, एक वर्ष पुरुस के लिए, यह सावानता हीमोगुले मात्रा, पित्ती सौ मिलिमीटर में रख्त में होती है, तो याद रखना, 14.05 ग्राम, बात करते हैं, 37, रेसेदार अस्थी जोड पाया जाता है, तो याद रखना, कपाल में, बात करते हैं, 38, 19 से 21 तिन किया जाता है, तो याद रखना, मुर्गी क अंडे को सेनी किया होती है, बात करते हैं, मचली का इयर विलेडर, किस रूम में काल करता है, तो याद रखना, सहाइक, सुसन अंग, और द्व स्थेन, तिक, अंगों द्वार, बात करते हैं, 40 कुछ, हमारे सरीर में कुल कितनी मास्पेसिया होती है, तो याद रखना है 656, जब हमारा कोई भी आंसर कर, किलियर आंसर नहीं है, जैसे अगर रख कभी एजमान, 7.4 है, 7.4 है, अगर यह ओप्सन में निन दिया गया है, और 3 दिया गया है, 7.3, जिस जो करीब है, 7.4 के उसी को आंसर माना जाता है, तो ठीक है, 649 के करीब है, 656, ठीक, तो यह आंस करते हैं, 41, केड्मियम पिदूसन किस से संबन देते हैं, तो याद रखना इताई-इताई, रोग से इटाई-टाई, ठीक है, जीवित संसार में सबसे फिचोर इन्याइब है, तो याद रखना, रोविसको, ठीक है, बात करते हैं, 43, माइक्रो वेक्टिरियम लेंप्री, है तो याद रखना, दंडाडू, ठीक है, बात करते हैं, रोविसी वायूसोसन नहीं करते हैं, क्योंकि उनमें नहीं होते हैं, तो याद रखना, सूतिकर काय, माइक्रो काइंडियम, बात करते हैं, 45, सहयोगजमी, आपरभावी, और विसम, विसम एवनी पादक के बीज, बी इचार्द संकरम, बात करते हैं, 46, क्वेशन, डी एने में होती है, तो याद रखना, पेंटोस, सरकरा, बात करते हैं, 47, पद जीन, किस ने बनाया था, तो याद रखना, पद जीन, जोहान सैन ने बनाया था, बात करते हैं, 48, क्वेशन, औरती, पूती, जीवी, बेब जी में जो आहार के लिए निर्भर रहते हैं तो यागरतना मिर्त और च्छाय मान सामगरी पर सी ऑप्शन सही है 49 पर्टसन के रेसे हैं तो यागरतना दुतियक फिलोयम सिववास्ट रेसे बात करते हैं 50 बिलीन जेवों का सोच जविक उपियो निस्पादित किया जा सकता है यादरना ओक्सी करन दौरा बात करते हैं क्या बन कवक दौरा पैदा किया जाने वाला सामान नपाद परोग है यादरना गेंगु कब बब्बु किट ठीक है नीवु का किंकर रोग जीवाडू द्वारा हो था तमागु का मुझे रोग टी एमसी जीवाडू द्वारा हो था ठीक टुबैको मैसोरी वायरास बात करते हैं बाबन कुश्चन केलस निर्माड के लिए सरबादिक सक्तिमान सक्तिमान ओक्सन है तो यादरना टू फोर्डी ठीक बैसे रसाने किता है जो खर्वत्राय को नश्ट करते हैं खर्वत्वार नासी कहलाते हैं त्रेपन दिरिष्टी की यह तार्थ किसका काम करती है तो यादरना संकु को इसका है संकु को इसकाओं का काम दिरिष्टी को यह थार्थ है मनुस्वित की आँख में रेटीना पर एलो इसपोर्ट पाया जाता है इसमें कौन सेल संकु को इसकाओं पाई जाती है इसमें एड़ोपसीन नाम पिगमेंट होता है जो तीपिप्रिकास में देखने के लिए उतरद होता है कौन सेल में रंग पहचानने की सकती होती है इसकी कमी से कलर विलाइंडनेस होता है रेड रोड सेल छड जैसा होता है इसमें आर्व होडों होडोपसिन नामक पिगमेंट पाया जाता है या मंद पिड़कास में देखने के लिए उतरदाई होता है इसकी कमी सी रतों प्रवादी नमक रोग होता है उल्लू में केवल रोड सेल पाय जाता है जिसकी कारण इसे रात में दिखाई दीता है बावन कुश्चन चंगन कुश्चन किसी मिस्तरण में स्टाइच की मौजूद्गी का पता लगाया जाता है लगाया जा सकता है तो याद रतना ऐयोडीन द्वारा पच्पन कुश्चन हर ये वह सोख्च उत्वादन का लक्ष है तो याद रतना अपसिष्ट न्यूनती न्यूनतमी करण ठीक है बात करते हैं अगला चपन गौल्जी काय उत्पन हुए तो याद रतना अंतर दिव रैटी कूलम से ठीक है बात करते हैं संतावन एक उस्ती है जो बनाई जाती है तो याद रतना लिप्ड से ठीक बात करते हैं राट्एक रोग में दो प्रवास्थाएं होती है यह था पूरुबार रोग जनन और रोग जनन बात करते हैं 60 A C T A C T H हार्मोन सरावित होता है तो प्यूस गरंथी से T या हार्मोन एडनल कोपटेक्स को हार्मोन सरावित करने के लिए उतिजित करता है बात करते हैं एक साथ कुश्चन आमर से गरंथीयों की पेपसिन सरावि कोश्च काए है तो या रखना मुख कोश्च काए 62 कुश्चन निमलिकित में से वारड़क प्रोटीन कौन सा है तो या रखना हीमोगलोबी बात करते हैं 63 चालनी पट्टी का एक भाग है तो या रखना वो सुभा है हेलोएम का 64 जल संबर्धन विदियों से पादप होगाने की पेड़नाली को कहते हैं तो या रखना जल संबर्धन बात करते हैं 65 पेजल में एंटी अमीवा हेस्टोलीक लेटिका का होना एक संकेत है तो या रखना बैक्टिरियाई पदरभाव का 66 लाज चने में कौन सा ज्याइं मिलता है तो याद रखना वारीयस मानो शरीर में सबसे लंबी को इसका कौन सी है तो या रखना तंतिका पदरव केसर के रूम में इस्तेवाल किया जाता है वर्धिका तथा वर्धिका तथा वर्धिकागगर ठीक है यह औक्षन सेहीज़ और उनत्तर कुश्चन गेयो का रोग किस कारण होता है तो याद रखना थायोराइड की अतिस्ट क्रियेत आगे कारण सत्तर निम्ने में से किसको हिदय का प्यारंबिक पेस्मेकर कहा जाता है तो याद रखना ऐसे ये नोड को बात करते हैं एकत्तर कुश्चन जन्तु परागर का सा क्या है तो याद रखना जन्तु जन्तु द्वारा परागर बात करते हैं बात्तर सक्रियेत आपंक उप्चार को क्या कहते हैं तो याद रखना जैविक उप्चार उस पे इन पात्कों को क्या कहते हैं तो याद रखना क पॉस्पी यह वोगे, फैनुग्रा, फानो, रो, गैंस, इसमें थैलोफाइटा, ब्राइवफाइटा, ब्राइवफाइटा, पेट्राइवफाइटा, एल्गित, फंगी, बेक्टरिया, वायरस, जैमनो, स्पंड, एन्जियो, स्पंड, ठीक, मात करते हैं, चोहतर 75, रेंगने और विसरप्ण करने वाले कसे रुकवी जन्दू, विपेकार को क्या कहते हैं, रिप्टेलिया, 76, निमलिकित में से बे एक मातपादक कुश्चिकाएं, कौन सी हैं, जो बिना न्यूकली, न्यूकलाइट हैं, तो याद रखना, बाहिनी कुश्चिकाएं, 76, निमलिकित में से कौन सा इंजाएं, रक्त का धक्का बनने में सहायता करता है, तो याद रखना, टेप्टिस, बात करते हैं 78, निमलिकित में से बेमेल कौन सा है, तो याद रखना, जावा, क्लाइंट्स, ठीए, यह अप्सन सही है, जब्रे नहीं होते हैं, तो याद क्षिटित के इस्थित्त के कारण हर दिशा में बस्तूओं को देख सकती है तो याद रखना सयुग्द आखे ठीए 81 कुश्चन 82 डाइपटीज मेलीटर से गरस्त आदमी बारबार जल पीता है क्योंकि उसे निकालना होता है रोधेश से अत्रिक्त तो याद रखा गिलुखोज बात करते हैं 83 कुश्चन सब्द जीव मंडल से आसा है वियाद रखना फितवी के गिरद मिर्दा जल वायू का छित जूबनस्पती जात तथा प्राणी जात का समर्थन करने में सक्चम है ठीए बात करते हैं 84 कमला पीलिया के लक्षन मुक्ता किसकी आवेवस्था और आपक्रिया की कारण दिखाई देते हैं तो याद रखना यक्रत ठीए बात करते हैं 85 जैब निमनी करन अपसिष्ट को तो याद किसकी मदद से उपयोगी पदार्थों में बदला जा सकता है तो याद रखना वेक्टिरी आई बात करते हैं 86 निमने में से कौन सा वायू पिदूसर्ण का गोह तक है तो याद रखना लाइक एन से बात करते हैं 87 समुद में पादप कितनी गहराई तक पिती बें बंदित होता है तो याद रखना 200 एन मीटर बात करते हैं 88 अधिक ठंडे चित्रों में रहने वाले जन्तूओं का फर उनकी किस काम आता है तो याद रखना इसमें B-Option सही है वायू को फसा कर उन्हें गरम रखता है बात करते हैं अधिक ठंडे चित्रों में रहने वाले जन्तूओं का फर उनके लिए वायू को फसा कर उनके सरीर को गर्म रखता है 89 कुशन यूमस किसका एक प्रिकार है तो याद उतना मिर्दा में 6 मान जेव कर 90 अधी बंधक जबड़ा किसकी एक विक्रिती जन इस्तिती है तो याद उतना टिटनेस की बात करते हैं 90 निम लिकत में से किस उभायचर के जिया नहीं होती है याद रखना इक्कित यो फिस इक्कित यो फिस की उभायचर में जिया नहीं होती है टंस नहीं होती है 92 कुशन निम लिकत में से कौन सा गिलाइकोजिन को गिलुकोजिन में बदलता है कौरत को सुद्ध करता है याद रखना है यक्रत 93 किसी नदी में मचलियां का ना होना किस बात का सूचक है निमनी करन का छित बात करते है 94 मिना माटा रोग किसके कारण उत्पन उत्ता है 12 1984 में बोपाल की यूनियन गेस कारोवाइड सिमेथाई आइसो साइनेट गेस का रिशावगा जिसके कारण हजारों लोगों की जान गई सी समुक्त पेटोल का उप्योग करने से बायू के दूसन होता है मानो स्वास्त के लिए खतरादा है 95 कुछ सूख्ष जीवों की साहता से बायू मंडल में पोसक तत्तों का पुनहर चक्रन होता है इन सूख्ष जीवों को क्या कहते हैं तो यादतना अब घटा ठीक सी ओप्सन सही है पर हमारा 96 मरुष्थल के जानवर ग्रीस्न रितू में लंबी निद्रा में चले जाते हैं इसे कहते हैं ग्रीस्न निश्क्रियेता ठीक मरुष्थल के जानवर ग्रीस्न रितू में लंबी निद्रा में चले जाते हैं एस्टिवेशन ग्रीस्न निश्क्रियेता कहते हैं जाड़े के तनों में सीथ रखती है पराणी हाई विरी नेशन सीथ निद्रा में चले जाते हैं संतानवे हिदय की अक्ष्छा दी जिल्लियों को कहते हैं तो याद रूखना हिदय है वारण बात करते हैं अंठानवे लिपड़ है तो याद रूखना प्राक्तिक मूल की बसाएं 99 पिकास का अधिकतर अबबरतन होता है तो याद रूखना सौक्छ मंडल में के सक्ष मड़्ल में पिरकास का देपत्म अब बरतन होता है कि कोड़एड काले रंग का होता है यहłe appeals लैंस क्या सामने अधिता इसे इरिस आइरिस के मद banyak एद्ग डेप होता है जिसे мजर पुदली करे CS आएल्唱 पूर्डण में जाता है Qsustion No.900 का है आ निसاج चक्ष्ण थलंड स्यास है थल की विकास का है तो याद रखना निसाचन की बिना बेजिकल यो निसाचन की बिना बनते हैं आ निसाच चक्ष्ण क्षत कहला पन ठीक तुम अभी तक हुम लोग 900 Qs देख चुके हैं हम लोग अभी तक 900 questions खतम कर चुके हैं 901 से आगे हम लोगों को बात करनी हैं तो याद रखिए जितना भी lecture बने हुए हैं अभी तक वो सभी आप लोगों को एक जगे मिल जाएंगे वो अपनी हैं General Science के नाम से फिले लिश्ट में सूची बनी हुए उसी में सभी लेक्चर पढ़े हुए याद रखिए आगे बात करते हैं ओट का ककूद ओटक से बना है जो ऑक्सीक्रेट होने पर जल उपलग्द कराता है तो याद रखिए हुँआ हुँआ है कि B option सही है दूसरा question है P A H के को पाप चाही मद्दवर्ती होते हैं अतेंट कैंसर जनी विरूपक जनिक जनिक और उत परिवर्त नी टिक बात करते हैं दीसरा question साधारन युखाम पैदा किया जाता है तो याद अपना वाइरस द्वारा चोधरा question और इस्तम मूल पाए जाते हैं तो याद रखना मक्का में और इस्तम मूल मक्का में पाए जाते है इस्टलेट जूट यह जड़तना के नोड़ से निकलता है तो पौधे को यांतरिक सहारा फिदान करता है मक्का गन्ना बात बात करते हैं 905 वा कुश्चन, विटामिन D अनिवार है, याद रखना है, मजबूत तथा स्वास्त अस्थियां बनाने के लिए, छटवा कुश्चन, संचार के कौन से योग में, फ्रेया, पादक और जंतु दोनों कुश्चाओं में पाई जाते हैं, तो याद रखना, अंत यह वक्सान सही है, साथवा कुश्चन, निम्न लिखत में से कौन समझात अंग है, तो याद रखना, गोड़े और आदमी का अध्यपाद, ठीव, बात करते हैं, आठवा कुश्चन, निम्न में से किस सेवाल का प्योग अंतरिक्ष अनुसंदार में किया जाता है, तो किलो रेला सेवाल का पूग अंतरिक्ष अनुसंदार में किया जाता है, अंतरिक्ष यात्रि यान के, हौज में भोजन और आक्सीजन के लिए किलो रेला को अपने साथ ले जाते हैं, नौवा कुश्यन, फाईल एरिया पैदां किया जाता है, तो याद रखना, उच्चे र हों में सीसा विशाक्तता की नियम्में विशंता नहीं है तो यदरता हूं हीमो ग्लोवीनी मियrose कि मैं हीमो ग्लोवीनी मिया मि मीमा कसे ρुकी क्यों से सीसा विशाक्तता कि विशेष्टा नहीं है तंति का हैं तंति की ये दोस्त विक की निस्केज़ता अरक्तता सीशा की विसाक्तता की कारण होता है 11 कुश्चन मानाव सरीर में इंसुलीन का प्रमुक कार्य क्या है यादन। सरीर में सरक्रा के इस्तर को नेंतित करना 12 कुश्चन उन पादपों को क्या कहते हैं जो अपने जीवन काल में किवल एक बार थलते पूछते हैं तो याद रखना इसे कहते हैं सक्त थली ठीक है बात्तीर है कोकुरोच के लावा को क्या कहती है तो याद रखना इसे कहते है निप्ट है चौदर है यदि दूद से क्रीम को हटाया जाता है तो इसका घनत कैसा हो जाता है बढ़ता है यह उप्शन सही है 15 निमलिकत प्राणियों में किस में खोला परी संचर्ण तंत फाय जाता है तो याद रखना जींगा आवे 16 निमलिकत में से किसकी उपस्तिती के कारण रखत वाहिका में रहती समय रखत में धक्का नहीं जम पाता तो याद रखना इक्रतिन 917 विक्सित भुहूर के फिल्सव को विज्ञानिक लूप से कहा जाता है तो याद रखना फ्रेसव डिलेवरी टिप 918 थायरोप्सिन हार्मोन से स्रावित किया जाता है तो याद रखना आव्ट्टू ग्रत्थी से 19 बिना इन्जाइम बाला पाचक रख से याद रखना तित वाइल जूसे 920 बीज के अंकुरन की एक अनिवार विसेचता किसकी मौजूद्गी है तो याद रखना जल बीज के अंकुरन के लिए जल को की आवस्थता होती है वीजों का निस्क्रिय अवस्था से सक्क्रिय अवस्था में आने की क्रिया को बीजों का अंकुरन कहती है बीजों के अंकुरन के लिए जल ताव बायू से तीनों का होना आवस्थत है मिट्टी एवं सूर की फिकास दीजों के अंकरन के लिए आवस्यक नहीं है बात करते हैं कि इस पत्थरों और चट्टानों से लगी पौध ही होते हैं वियाद रखना सेलोध थित 22 कुर्षिन अंगला है वाइस कुर्षिन कारवन डाई ऑक्साइड के बातरवर्ण में लोगों की मित्ती हो जाती है क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिल पाती ऑक्सीजन नहीं मिल पाने के कारण कारवन डाई ऑक्साइड के बातरवर्ण में लोगों की मित्ती हो जाती है जिसमें दम भी घुटता है तथा यह एक विसली कैसे ठोस सीयोटू को सुस्क वरभ भी कहते हैं तेज कुश्चन फिरकास संसलेशन के दौरान फिरकास सुग्राही कारक के रूम में निमनमे से कौन काम करता है पर्ड फिरकास संसलेशन के दौरान फिकास ग्राही कारक लाइट एक शैबडर की रूम में फिर्ड फिरकास काईं करता है कि पर फिकास पड़ता है जब इलेक्ट्रों उत्वन होता है एवन एटीपी का निर्मार्ण होता है 24 इस पर स्राउं किसके सरी में पाए जाता है तो याद रखना कीट 25 सरवादिक रुधिर पिदाता है याद रखना सारवतिक रुधिर पिदाता है तो याद रखना ओ बी ओप्सन सही उनिवर्सल डॉनर रुधिर ओ है क्योंकि इसमें एंटिजन नहीं पाए जाते हैं बात करते हैं 26 पर पक्षी और चमगादर अच्छा उड़ती है चमगादर पक्षी से भिनने मद्यपट के कारण पक्षी और चमगादर अच्छा उड़ती है मद्यपट के कारण चमगादर पक्षी से भिनने होता है सवी इस्तंधारियों में डेप फ्रेम मद्यपट पाए जाता है पक्षी बरे इस्तंधारियों में हाइटफोर चमगादर चार खाने का होता है बात करते हैं सकता है जेम मंदल जी मंदल सुरख्ची चित का उदी से इसमें D-Option होगा सही वन उत्पादों पर प्यूग एवं विकास क्रिसी उत्पादों पर प्यूग एवं विकास वन भूमी के वनस्पति जात और प्राणी जात का परी रक्षन जी मंदल सुरक्षे सेवा कलदे से 28 फिरकास संस्लेशन होता है तो याद अपना पादों के हरे भाग में 29 फिरकास संस्लेशन की लगवग उल्टी पिक्रिया है याद अपना लकड़ी किया जल्ला जापान में पायागा यूसो रोग किसके कारण पर दूसरे सिसम्बन देते हैं पी सीबी 31 जैव मात्रा जैव मात्रा का पेरमिड किस पारिस्तिती तंत में उल्टा है याद रखना ताला में ताला में पारिस्तिती तंत में पेरमिड उल्टा होता है गास इस्तल पारिस्तिती दितन्थ कंपरामेंट सीधा होता है 32 के भी दट login पिकार का सारी ए एक पिलान पाए जाता है जॉंक में ठीक है लीजमें 33 किसी पादत का वहा है इससा जो दूसरे पादत पर लगाया जाता है कहलाता है कलम 34 डॉल्फिन है तो याद रखना इस्तनफाई ठीड डॉल्फिन इस्तनफाई है 35 जिन जन्तुवों की सुष्पर्ष्ट पाचक गुई का होती है उन्हें किसके अंतरगत रखा जायता है तो याद रखना आंध जीवी एंटो रो जुआ जुआ ठीड शत्रक है तो याद कबाग फंगस 37 निमनमे से कौन सा अंतरगावी है 22 रावी ग्रंथी भी याद रखना अगनांज है 38 निमनमे से किसका समन्द व्रेक आव्वस्था के साथ है तो याद रखना अपोहां डायलेसिस अपोवान डायलेसिस का समंद्ध वेक्ट किड़नी से है गती फेरा का समंद्ध हार्ट से है जब वेक्टी की सारे की याई बंद होतने लगती हैं तो उसे बेंटी लेटर जीवन रख्षा के अंद में रखा जाता है उन्तालीस कुष्चन अहार का सबसे महत्तून कार है तो याद रखना ओड़ जा प्राप्त करना निमने में से कौन सा यह बिवित्ता को दिश्प्रवावित करता है तो याद रखना उपयुक्त सभी पर्यावान की दूसरन महासागर का अभी अम्मी लंवहान जलबाई पैदा होती है वो फिव्थ सभी वाईउनल सीओ टू का बढ़ता हुए इस्तर वैस्विक तापन फिदूसन इस्तर में बिद्धी जन संख्या में भारी बिद्धी के कारण वाईउनली सीओ टू का बढ़ता हुए इस्तर वैस्विक तापन फिदूसन इस्तर में बिद्ध की समस्या पैदा गुद्धी है अनला कुछन है 42 महानव जातियों के बर्गी के लिए निम्लिकित में से किस का टोटी कसोटी का प्योग नहीं किया जाता है तो याद रखना कान बात करते हैं 43 सामानता निसेचन होता है तो यह अपना डिम वाहिनी नली में फिलिपियन ट्यू में 44 भारी मात्रा में एल्कॉहल पीने वाले लोग तुरया मत्ते हैं कि सिर्वोसिस से टी ओप्शन सही बिशन है 45 चारण आहार सिंखला के आधार में जीव होता है तो याद रखना पुत पादक 46 बिटामी ने ये फिच्चुर मात्रा में होता है तो याद रखना गाजर में फलों के मीटे स्वात का कारण है तो याद रखना ठेक्ट गोच अड़ता लीस यदी यदी विश्व के सभी पादक मर जाते हैं तो सभी पसूभी इसकी कमी के कारण मर जाएंगे भोजन बिश्व के सभी पादक मर जाते हैं तो सभी पसूभ भोजन व्योग ऑक्सीजन के वगएर मर जाएंगे उननचास जीवारू की विध्धी इसके द्वारा मापी जाती है तो याद रखना दिध्धी मापी पचास निमलिकित में से किसके लिए मदुमक्की पयोग मिलाई जाती है तो याद रखना मदुमक्की पालन एपी कल्चर एक इंक्यावन क्वेश्चन इस्तंधारी इसमें यूरिया बनाते हैं तो याद रखना यक्रत लीवर्म गड़नी में यूरिया चनता है जिसका सबसे दिख तेजी से बढ़ने वाला जल पाद अपन तो याद रखना जल हाया सिंध उस्पन त्रेपन प्रेयोग और आपयोग का कानून इनके द्वारा तितिपाद किया गया था तो याद रखना लामार्ट लेमार्ट चंवन यदि एक जीवाड़ू कोर्शी का फिती बीस मिनिट में विभाजित हो जाती है तो दो गंडे में कितने वेक्टेरिया बनेंगी तो चौँसट प्रचपन मेग गरजना सुनने पर वेक्ति अपना मोय खोलता है जिससे की दोनों कानों के कर्ड़ पर्टल पर वायू के दाप को बरावर करने के लिए बात करते हैं चपन कुश्चन सरल गलकंड गेंगा इनको प्रभावित करने वाली वीमारी है तो याद रखना थायराइड गरंथी संतावन कुश्चन हरित गरंथी गरंथियां किससे संबन देते हैं तो आपको याद रखना उतसर जन अंठावन किस पिक्रिया दोराँ सुसंके दोराँ गैसों रोदेर में प्रवेश करती हैं और फिर उसे चोड़ती हैं तो याद रखना विस्तरण और सक्किये याद रखना एक चिक पेशी से साट निम्नमे से कौन सा कपकी रोग है याद रखना दाद दाद खाज खुज लें एक सट छोटी माता पैदा की जाती तो याद रखना यह उती हैं वेरी उला वीशाणू द्वारा ने छोटी माता या चेकेन फॉक्स बोलती हैं 62- ताल परिष्थिती तंत की इस्थेता निवर करती हैं ओदपात और उभगताओं पर ताल परिष्थिती की तंत उतपात को एवं अबभगता पराधारित होता हैं 963 वा कुश्चन है अफीम एक पौधे की उपज़े जो निमलिकित में से सिफ्राप्त की जाती है तो याद रखना फोल से 64 निमलिकित में से कौन सी बीमारी वाइब विदूसन के कारण नहीं होती है तो याद रखनी निमोनियम अस्थमा चैरो दिरिटकाली वंकाई टिस यह होती है तो बात करते हैं 65 जब आख में धूल पढ़ जाती है तो उसका कौन सा भाग सूचकर लाल हो जाता है तो याद रखना द्रण पटल 66 हीमो गिलोविंग एक ऐसा सोसन बारड़क है जो नेमलेकित में से लारवा के अलावा सभी रज्यूकी में पाया जाता है तो याद रखना इल मचली 66 इलियम किसका भाग है तो याद रखना छोटी आपका 66 पत्तियों के छिद्ध क्या कहलाते हैं जिसमें जिन से समय समय पर द्रब जल करशा होता है हाइड्रो थोड पत्तियों पर एक छिद्ध होता है जिसे हाइड्रो थोड कहते हैं जिसमें समय समय पर द्रब करशा होता है पत्तियों पर जल की बूने जमा हो जाती है तब इस क सजन की किरिया पत्थियों के निम्न सतय बपाई जाने वाली रंद के द्वारा होता है इस्टो माटा सामनता दिन से खुलते हैं और राज में बंद हो जाते हैं 59 निम्लिकित में से किसकी उपस्तिती के गारण कुछ अधिक तेली है वीज अपने तेल की मातरा में बिना किसी परिवेतन के अधिक समय तक भनारत किया जा सकते हैं तो यादर रहना पिती ओक्सी कारक सी ओक्सन सही है सब्सक्राइब किसमें पाई जाते है तो यादर रहना वो पे सभी समुद्री पर रितंत वन पर रितंत सरौवर पर रितंत 3 ओं है एक तर्य दी पिती पर पाई जाने वाली वनस्तित समाप्त हो जाए तो किस गैस की कमें दी जा रखना ऑक्सीजिन डी उप्सन सही है बात तर अजसी किसका फिचर मात सरो होता है तो याद रखना ओमेगा त्री वसीय अमलिका सत्यहत्तर मानाव की पहचान को सुनेश्चित करने के लिए जैप्रोदुग की आधारित अत्यादुनिक तकनीक को काम में लाया जाता है तो याद रखना डी एंड एक फिंगर फेंटिंग के लिए चोहत्तर लंबे समय कसरत की कमोख हीधन क्या होता है वियाद रखना वसा फैट 75 निमलिकत में से कौन सा विटामिन पानी में गुलंसील है तो याद रखना विटामिन बी फैट में गुलंसील है एक वाटर में वी और सी पानी में वी सी गुलंसील है विटामिन और बसा में एक आगे चेट निमलिकत में से कौन कीट नहीं है तो याद रखना मकडी को कीट नहीं समझा जाता है निमलिकत में से कौन मचली नहीं है तो याद रखना इस्टार फिस मचली के सैडी में नहीं आती है अठतर कपास का प्रमुग घटक है याद रखना सेल्यू लोज 89 रेसंतंतो रोम पिच नक और नखर निर्मेत होते हैं तो याद रखना केरेटेंसे 80 मेड काव रोग का कारक है जीवाडू 81 वनस्पती इनकी आवसोसन में प्रभावी होती है याद रखना फिदूसक गैसें वनस्पती फिदूसक गैसें इवं पुच आवत्री के धौनी के आवसोसक होते हैं इन्ही कारणों के कारण पौदों के सड़क रेल्वी लैंड हवाई एड़े के असपस लगाया जाता है पौदों को 82 जब कोई व्यक्ति रोता है तो इसके सक्रियन के कारण नाक से जल विसरजन होता है आसूकारी गरंथी के कारण 83 पादपों में मूर लॉमों की मूवे वियुम क्या होती है याद रखना मिर्दा से खनेज लवड और जल अवसोसित करना 84 पके हुए टमाटर का लाल रन कि इसकी उपस्तिदी के कारण होता है तो याद रखना के रोटी नॉइड की उपस्तिदी के कारण जिसे लाइकोपीन भी बोला जाता है ठीक 85 जासी इनमें इस इनमें पिती इसकंदक पता इसकंदक नहीं होती है याद रखना बुवार में ठीक मानोसरी में कितनी हड्डियां होती है तो याद रखना डी ओप्सन से यह 206 तुमाखु में नेहित है याद रखना निकोटीन कॉफी में फेकीन पाए कैफीन पाए जाता है अफीम में मारफीन पाए जाता है ठीक आंगे बात करते हैं फूल के मादब फिजनन अंगो जाना जाता है तो याद रखना फिश्टल से फिश्टल ठीक बात करते हैं नवासी क्वेश्ट्ट्चन मचली विशेष सरचना जो उसे स्वास लेने में मदद करती है गिल्स टीक है 90 क्वेश्ट्ट्चन सर्आव ग्रंति विद्दमान होती है तो याद रखना बकल कोडिरन में 91 मानो सरीर में रख्त के परी संचेंड की कोच किसने की थी बिलियम हर्वे न है 92 वर्ल्ड फ्लू के वाइरस के रूम में भी जाना जाता है याद रखना N5 N1 वर्ल्ड फ्लू वाइरस के रूम में भी जाना जाता है थे 93, बाढ़ बनाना, इकत्तित करना और उन कटाई जैसी कुछ गतिविदियां इसे संबंदित है याद रखना, भेड़ पालन, C option सही है भेड़ पालन के इंतर बाढ़ बनाना, इकत्तित करना और उन कटाई करना इत्यादी गतिविदियां संबंदित है 94, नीला हरासेवाल इस समुव में समलित किया जाता है, याद रखना, साइनो वेक्टिरी आई, नील जीवाड़ों 95, कम्पीटर द्वारा, यत्रों का प्योग कर सल्ल चिकिसिक, नाजुक, सल्ल किरिया कर सकते हैं इस तक्नीकों को क्या कहते हैं, वियाद रखना, रोवोटिक्स, 96, डी एने के, दुई हैलेक्स, प्यारू को पहली बार किसने प्रिस्तावित किया, वियाद रखना, वाट्सन, एवं किक्न, क्रिक्न, टिक, 97, डेंगो वुखार में मानो सरीर में नेमिल्टि में से किसकी कमी ह हो जाती हो, याद रखना, फिलेट लेट्स की, अन्ठावन वे कुशन, दूद का धवल रंग, नेमिल्कित में से किसकी उपस्तेदी के कारण होता है, कैसिन, के रोटिन, प्रोटिन के कारण, दूद का रंग हलका पीला होता है, याद रखना, सूची एक को, सूची दो से स फिलेट लेट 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 तो चलिए हम लोग 1000 वी सकितम कर चुको हैं अभी तक अब बात करेंगे drup 2001 से हांगे बात करेंगे टेड़ चलिए हम लोग बात कर रहे हैं वाईलोजी, ओब्जेक्टिब ऊच्छानस देख रहे हैं और उनके उसर्ट तो हम लोग अभी तक 1000 के correct questions देख चुके हैं अब बात करते हैं 1001 से आँगी questions आप लोगों को बता दें अभी तक जितने भी हम लोगों ने biology से संबंदे ये objective questions देखे हैं ये आप लोगों को एक ही जगह मिल जाएंगी जितने भी lecture अभी तक बने हुए है वो general science के नाम से जो सूची बनी हुई है playlist में उसी में डले हुए है मुझे नहीं लगता है कि इसके बाहर कुछ आएगा अब 1100 करीब questions है और जो 25 chapter थे पीछे हमने खतम किये थी वो भी इसी list में पड़े हुए है सूची में तो इनने देखने के बाद मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर किसी भी परीच्छा में जाएगा इतना काफी है ठी तो बात करते हैं इस वर्ड हरित में नेमलिकत में से कौन सा तत्त पाया जाता है याद रखना मेगनेसियम ए दूसरा question फंकने नेमलिकत में से किसका अविसकार किया था याद रखना वीटामिन का तीसरा question सूची एक को सूची दो से सूमलिक करना है सूची में बाई पीदू सके और सूची तो इसमें प्रभावित अंगे है याद रखना एस वेस्ट्रेस एस वेश्टॉस दूल यह उदर कि सीशा कि सोरी कि एस वेश्टॉस यह फैंपड़ा कि प्रभावित करता है ठीक है सीशा है यह यह सीशा उदर को प्रभावित करता है पारा रक्त धाराओं को प्रभावित करता है कार्बन डाय उक्साइड यह मस्तिश को प्रभावित करता है यह याद रुखना है इसमें सी आप्शन सही होगा ठीक है कि एस्विश्टॉस धूल भेंपड़ों को सीशा उधर कि पारा रख धाराएं और कार्बन मॉनोकसाइड मस्तिस कूगों तीर आंगे बात करते हैं चार कुष्टिन लाइकें सबसे अच्छे सूचक हैं वियाद रखना वायू बिदूसंट के पारिस्थिति की तंत में तत्यों के चक्रों को क्या कहते हैं जैव भूरसाइनिक चक्र छटवा कुष्टिन राष्टिय फर्यावाइन इंजिनिंग सोद संस्थान कहां इस्तित है याद रखना नांगपुर में साथवा कुष्टिन भूमीगत जल को दूसित करने वाले अजैविक पिदूसक हैं याद रखना आरसे निक आठवा कुष्टिन निम्ली कितना से कौन एक प्रवाल बिरंजन कषब से अधिक प्रभावी कारक है याद रखना साग्रीय जल के समान सामान तामान में बिध्ध नौबा कुष्टिन सरवादिक जैविवित्ता कहां पाई जाती है तो याद रखना उष्ण कटिवन दी बरसा बनों में दस्वा कुष्टिन एक मनुस के जीवन को पून रूप से धाडिये करने के लिए आवर्शक नियूंतम भूमी को क्या कहते हैं फारिश्थिति की पत चाप भी ओप्सन है प्रह ग्यारवा कुष्टिन भारत की डी एने अंगली चाप केंद इस्तित है वियाद रुखना हैदराबाद में ठीक है लखनव में भी है चन्रीगड में भी अवस्तित है बारह कुष्टिन खाद पदारत की परीरक्षण के लिए प्योग में लाया जाने वाला रसाइन है सोडियम बेंजोएट तेरा कुष्टिन निमनी कितमे से कौन जयव निमनी करन करनी है नहीं है वियाद रतना चांदी का पत्तर कुष्टिन नम्मर है 14 सुची एप को सुचीदो से सुमलित करना है कि मैमोग्राफी इसतन से संबंदे एंगियोग्राफी रोधिरवाह काओं से संबंदे एंडोस्कॉफी इमनला से संबंदे अल्टा सोनुग्राफी इस गरवासे से संबंदे कि सी ऑप्सन झायए है कि मैं में मोग्राफी गरवा से समन्द सक्ड देmy च्वारब है पंद्रवा क्व्यक्षिन विटामिन डी की कमी से ही रेकेड्स और अस्ति मिदूता होता है ठीव सोले कुछ भारत का राष्टी अफल कौन सा है याद रखना आम है आम भारत का राष्टी अफल है कि सत्रह बिश्चन स्पैगों मेनुमीटर एक उपकरन जिससे क्या नाप नापने के लिए उपयोगर किया जाता है तो याद रखना रखत दाव तो याद रखना वार्मणडल दाप मापा जाता है एक एवियाद इन फ्लूएंज्याोम्ना का रदा बाकं कौन जीवे याद रखना वैक्टिरिया एवियान इन्फिल्वेंजा कारडातमा कौन सा जीव है तो याद रखना वाइरिस ठीक है उन्नीज अत्यदिक मद्ध पान्षी मानोसरी के किसंग को छती पहुंचती है याद रखना यक्रित लीवर को वीज मधुमक्यों का प्रजन फिजनन तथा प्रवंधन कहलाता है तो याद रखना एपी कल्चर मनुमक्षियों के प्रजनन और प्रप्वंदन को एपी कल्चर कहते हैं मचली का प्रजनन और प्रप्वंदन फिसी कल्चर कहलाता है सिल्क एउत्पादन को सिरी कल्चर कहा जाता है कौन सा विटामिन राइगोफिलोविन कहलाता है या दखना विटामिन बीटू 22 पौदों को पत्तियों का हरेत वर्ण उनमें मौजूद के कारण होता है तो याद रखना किलोरोफिल प्याज का खाद दन से तो याद रखना तना मानवरक्त का फियजमान होता है तो याद रखना 7.5 से 8.0 त मानवरक्त का फियजमान 7.4 होता है याद रखना जब 7.4 ओप्सन में न दिया गया हो तो 7.4 की नजदी जो भी हो उसे ही सही उत्तर्म हना जाता है ठीक है 25 कुश्य है रखन के धक्के बनने के लिए निम्न में से कौन सा विटामिन की आपसकता होती है तो याद रखना भिटामिन के की 26 न दिया ने से कौन सा एक कार्वने कि ये ओरवरक्त है तो याद रखना बर्मी कमपोश्ट 27 1831 में केंदरख की खोज tropical की किस ने की थी तो याद रखना रोबर्ट ब्राउन ने 1831 में एक कोश्ट कम एक केंद्रक के खोज रोबर्ट ब्राउम ने की ति फ्राव्टिक फ्रावटिक चैन का सिध्दांद चाल्स डार्विन ने के द्वारा दिया गया मेंडल अनुवांसकी का पिता कहा जाता है सिलीडन वेवं स्वायन को खोजका सिध्धान्त का फिती बादन क्या है 28 खट्टे फलों में होता है खट्टे फलों में होता है तो याद रुकना लोग तगत्य से भरपूर है तो याद रुखना सेव ती इस कुष्चटन dne double hellix सरचना की खोज की है तो याद रखना стор वाट्सस एवं क्रिकन के द्वारा के इसके लिए इन नोवल परषकाल दिया गया याद रखना 1962 ठीक 31 मानोसरीर में व्रिद्गोष्णों की संख्या कितनी होती तो याद रखना 4 ठीक 32 आत ज्वार टाइफाइड का कारण है याद रखना जीवाड ठीक या साल्मोनेला टाइफोसा से होता है याद रखना दंत वल्ट एनिमल चौंतीस रिकेड्स कि कमी से होता है विटामिन डी की कमी से 35 मानों किस प्रजाती से संब्धेत है विआद रखना होमोस संब्धेत है 36 मैगनी फेरा फेरा इंडीका किस का बन स्पतिक नाम है तो याद रखना आम का संत्रा का बनस नाम है। सिट्रस सेंनेंसेंस। सैंति स, ओरीजिंट ऑफ स्पीशिज। नामकुस्तक लखी है। तो याद हकना डारविन द्वाल। फिलोसोफिक। जालोजिक नामकुस्तक लखी है। लेमार्ट के द्वाल। कुकरमुत्ता है एक तो याद रखना फपूंद कौन सा रोगाडूं समोद परपोसी जीवों की कुछकाओं के अंदर ही पोना रोतपाधन करता है तो याद रखना पोटो जुगा 49 का सी है चालीस सेलूलोसी भीती किसके सेलों में सिपाई जाती है याद रखना पोट है 41 गुर्दे की निसेंदन एकाई कौन सी है याद रखना नीफ्रॉन तंतिक्या तंतिकी एकाई है नीवरॉन 42 वो चितर पौधों के वीजों की पोसक उतक को क्या कहती है एंडोस्परम इस्ट मत पूंट सरूत होता है याद रखना विटामिन दी का 44 सूची एक और सूची दो से सुमलित करना है सूची एक और सूची दो वेक्टिरियम तपेदिक फंगस दाद फोटोजुवन कालाजार वाइरस इन्फ्लुइंजाव इसमें बी ओप्शन सही है थी वेक्टिरियम तपेदिक फंगस दाद फोटोजुवन कालाजार वाइरस इन्फ्लुइंजाव इन्याइम क्या होते हैं तो याद रखना इस्टेरोइट गैस तामापी द्रव तामापियों की तुल्ला में जान्दा संबेदि होते हैं क्योंकि गैस की विशिष्ट उसमा अधिक कम होती है कि चाहएं डेल्टो निज्म एक पिकार की वड़ाण दिता है उसमें रोगी का कौंसा रंग नहीं देख पाता तो याद रखना इसमें होगा डी उक्त सभी हरा रंग लाल रंग नीला रंग डेल्टो नेजम एक पिकार का वाड़ान देता है उसमें रोगी को लाल लंग और हरा रंग में अंतर नहीं होता है कलर विलाइडनेस रोग सर्पितम डालतर में पाए गया इसलिए रोग को डाल डालते नेजम भी कहते हैं 47 पान की लता में बनने वाली जड़ कौन सी होती है अरोई आरोई जड़ गुड़सूत किसे बनते हैं तो याद रखना डी एने बहुत प्रोटीन 49 जरसी साड़ जो संकरण में इस्तिमाल होता है किस जगए की मोहकुप जाती है स्वीजर लेंग 50 निमलिखत में से कौन सांकेतिक संब्ध लाइकन निर्वित करता है एक एलगी एक फंगस 51 निमलिखत में से कौन सा फसल सहयोजन भारत की मिस्रित फसल में से मैं इस्तिमाल नहीं किया जाता है तो याद रखना चाबल और मुहम खली है बावन कुश्चन दान के खेतों में कौन सी केस्ट मुक्त होती है तो याद रखना CH4 मैथेन पौदों में पक्तों के पिष्ट पर पाए जाने वाले लगू छिते के छिद्रों का नाम होता है रंध ठीव चंगन पुश्चन अंगला है चंगन बाव पसों कपसो महावारी रोग होता है तो याद रखना वीशाणूं वायरस द्वार पचपन मोल पर जीवी के रूम में विवार करने वाला पौदा है कसकुटा 56 सबसे वड़ा स्वेत रुध्याणू है तो याद रखना थम्बो साइट संता वन्यम्ने में से कौन सा दोनों वाह स्रावी गन्ति और अंता स्रावी गन्ति के रूम में विवार नहीं करता है तो याद रखना अंडास है ठीक है अंठावन सुची एक को सुची दो से सुमलित करना है अपनों ठीक है आयोडीन इससे उताय गलकंद धेंगा रों आयरं तो सूख शुच्जमाडू रख्टालपा नियासीन इससे उताय प्रेडाली या इससे उताथ फिलेच या विटामिन वी डॉयल से होताय प्रेडासी रख्तालपा तो इसमें डी ओप्सन है ठीक है आयोडीन से गलकंद गंद रोख धेंगा रोख वायरन से सोक्षमाडू रख्तालपा और नियासिन से फैली जीया रख्तालपा और भीफटामिन B12 प्रेडासी रख्तालप ता उनसट जल्द समर्धन पौधों के कर् नहीं किया जाता है तो याद रखना जल्द का ठीक है यह उप्सन है उनसट का साथ वनक्ति जगत के गेर गेर हरी विसंपोशी पौधी कौन से है तो यह याद रखना भंजाई याद रख अंगला है 61 मानोसरी की कौन सी ग्रंथी फ्यूस ग्रंथी से हार्मोन की रिष्टाओं को नियंतित करती है हाईपो थेलेमस ग्रंथी वासट फुरानी और नस्ट फ्रेया लाव रखती कड़काएं कहां नस्ट हो जाती है फीलिया इस्पिलीन में 63 सौ फरागन का फईडाम क्या होगा अन्ता फ्रेजिनन बात करने वाले हैं 64 कुर्शन सूची 1 सूची 2 विटामिन B1 इसे थाइमीन बोलते हैं विटामिन B2 तो इसे बोलते हैं राइबुफलिविन विटामिन B6 फायरोडॉक्सीन विटामिन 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 B1 ठाइमीन गोलते हैं विटामिन B2 को राइबुफलिविन विटामिन B6 फायरोडॉक्सीन विटामिन B2 शाइनो कॉवालीमिन कॉवालेमीन 55 निमनलिकत में से सही जोड़ी कौन सी है तो याद होता है अब घंटक वेक्टिरिया सहीं इमलिकित सब्दों को अर्थपूर्स अनुक्रव में सजाईए तो याद रखिए इसमें बी ओप्सन सही होगा जड़ फिर आएगा तना फिर आएगा पत्ती फिर आएगा फूल और फिर आएगा फ़ग जल जड़ तना पत्ती फूल फल सरसठ फूश्य नमबर जेविक बस्तुओं को संगठन की सरवाधिक उच्च इसतर को क्या कहते हैं तो याद रुपना जेव मंडल अर्सठ इन में से किस फसल को पिती हेक्टर अधिक्तम जल की मात्रा की आवस्तिक्ता होती है गन्ना 59 प्रिकास संस्रेशन में सहायक पत्तियों के हरे पदार्थ को क्या कहते हैं किलोरोफिल 70 सबसे बड़ा और भारी इस्तंधारी कौन सा है तो याद रुपना विलू वे हेल 71 वह फारिश्तित की जिसमें रख्त से गिलोकुच की मात्रा बहुत कम होती है को कहते हैं हाइपो गिलाई सीमिया 72 फाइल एरिया रोग किसके कारण होता है तो याद रुपना क्रीमी बॉर्म 73 विटामिन एका रसाइनिक नाम क्या है तो याद रुपना रेटिनॉल यह ओप्सन सही है 74 मानोसूत मानोमूत्थ है तो याद रुपना छारक 75 विकासन वर्ती संचलन किसके द्वार इनेंतित किया जाता है तो याद रुपना ऑक्सिन 76 दुप्द जनत हार्मोन गस्राव कहां पर होता है तो याद रुपना इस्थन गरंतियों से 77 वह जीप कौन सा है जो बायू प्रिदूसन को मौनीटर करता है याद रखे लाइकन 78 अन्यम्न में से मानोशरी का हो है कौन सा है जो उसमें जल की संतुलन के लिए उत्तरदाई है गुर्दे गुर्दे किडने उन्यासी सौफोसित थेलोफाइटो बाले किलोरोफिल को क्या कहते हैं सेवाल 80 टेवल सरक्रा किस फिकार का सरक्रा है तो याद रखे गिलुकोज 81 किलोरोफिल में क्या पाया जाता है तो याद रखना मैगनेशियम सुची एक सुची को दो को सुमलित करना है 82 कोश्चन का तो इसकी ब्याख्या देख लेते हैं इसमें बी ओप्शन सही होगा वैसे एन उप लीज मादा यह मलेरिया होता है इससे क्यूलेक्स फाइल एरिया से सुता है इससे रेत मक्की काला जार होता है सीसी मक्की नेंद की वीमारी होती है ठील तैरा सी बड़ती उम्मे के विज्ञानिक अध्यान को कहा जाता है याद रखिए जरा विज्ञान ठील हड़ियों के अध्यान को आस्थी विज्ञान कहते हैं 84 एक व्यक्ति की बुहरी आखें नेली आखें या काली आखें इन में से किसकी विज्ञान की मौझूदगी के कारण होती है याद रखिणा आईरीस 85 एवी रख्त बर्ग वाले व्यक्ति को कभी कभी सार्विक कहा जाता है उसके रख्त में एंटी वर्डीज का आवाव रहता है ठील 86 मानो शरीर में मौझूद सबसे वड़ी ग्रंती है याद रखना एक क्रेट 87 मानो तो चाप विना चाले पड़े अधिक्तम कितना ताम मन्स है सकती है 40 डिगरी से अठासी एक चीटी इनमें से किसकी उपत्ति नीक कारण चारों और की वस्तों देख सकती है तो याद रखे सयुक्त नेत डियो अप्सन सही है एक चीटी में सयुक्त नेक तपाय जाता है जिसके कारण वह चारों और की वस्तों देख सकती है नवासी माना मादा एनोफलीच मच्चर की संग रोख का बात है तो याद रखिए मलेरिया का 90 कुश्च नम्बर एक सुरा सार्ट के साथ सरलगन एक चूसक मत्स में दिखाई देने वाला प्राणी साहचर है तो याद रखना सहे भोजिश्ता 91 कुश्च नम्र निम्लिकित में से कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन योगी करन जीवाणू है तो याद रखना राइयोवियम 92 कुश्च नमीवा अपना आहार किस पिक्रिया से गेहन करता है तो याद रखना जीव दिव कुच्चन 93 सुची ये कुछ पसल दिया नहीं और ये रोग है तो धान धान में उता है विद्वन्स गेहूं किट्ट सरसों मिदूरो मिल आसित और गन्ना लाल विगलन 94 कुश्च नमीवा से कौन सबसे अधिक फारीतन्त फारिश्टिदी तन्त है याद रखिए महासागर इस थिर फारीतन्त है महासागर सबसे अधिए 95 सही जोडी चुन्दा है इसकी भी देख लेते हैं कौसलोज़वजी व्रहमन्य का अध्यन एकोलोजी फरेवाइन का अध्यन एंथुलोजी पोस्पोंका अध्यन पॉमोलोजी पॉमोलोजी में भलों का अध्यन नियूरोलोजी नियूरोलोजर में इसनाईव तंतियों का अध्य है यह ओप्षन सही है बात करते हैं 96 कुष्चन तपेदिक रोग का कारण है तो याद रोकिए जीवाडू तपेदिक रोग टीवी जीवाडू से होता है माइको बैक्टिरियम टूबर्किलोसिस नामक जीवाडू के द्वारा फैलता है इस रोग में रोगी को खासी के साथ साथ कप और रत निकलता है सांस लेने में कटनाई ही ही होती है सीने में दर रहता है सरीर का वजन गट जाता है और भकानत कमजोरी महसूद होती है 37 कि लाइमेड सब्द किस भासा से लिया गया है त्र pratique भासा से सरपस का प्रवासा सरीर के कि कि संग epsilon संग पर सबसे पहले होता है त्र currous invent Пр 90 का दे करेंद अंट- hypothesis नियान्यानवेड मानो तो चाह है त्र...? रखना एक अंगल जीवों के रचनात्मा के वं क्रियात्मा के काई को कोश्चका कहते हैं कई कोश्काओं से मिलकर एक उतक का निर्माड होता है कि यारा सोबा कुश्चन इंसूलीन शरावित होता है वियाद रखना फैंकियार दौरा एक ग्यारा जाल सूरी एक लैंकि पूष्चन रंग अन्द्वेक्ती इन मेंसे किस रंगों का बहुत नहीं कर पाता वियाद रखना लाल और हरा कलर बिलाइंडनेस जी बोलते हैं दूसरा क्वेशन जीन्स एन्मसी बने होते हैं वियाद अपना न्यूक्लियर एशर्ड तीसरा क्वेशन भारत में नेमने किस बस्तू सेंडी पर खाने का बेह सरवादिक तेजी सी बढ़ रहा है अनाच चौत्रा क्वेशन भारत में HIV उनत वीज की किस में किसके द्वारा फ्यारम की गई जवाहर लाल नहिरू दस क्वेशन फ्याज फ्याज को छिलने या काटने पर आँखों में प्रवुत माता में आसू आने का कारण है फ्याज की कुछकाओं में बिद्दमान गंदक फ्याज की कुछकाओं में बिद्दमान गंदक के कारण फ्याज को छिलने का या काटनर पर आसू से निकलने लगते हैं फ्याज में एलाइच प्रोफाइल प्रोपाइल डाई सलफाइड नमक बदात पाये जाता है जिसके कारण एक विसेस प्रिकार की गंद होती है फ्याज में एसो टू गैस होता है जो जल में घुलकर एस्टू एसो फोड बनाता है फ्याज काटने पर जब आँख में पड़ता है यह आँख से आसू निकलते हैं अंगला है चटवा कॉश्चन आयोडीन एक नमक की मानों सरीर में क्या भूमिका है थायराइड ग्रंती का कारी का नीमन साथ किस चीज की कमी से रत्योंदी में फलित होती है याद रखना विटामिन एक की कमी से रत्योंदी से पीडित बेखती को रात्त्री में दिखाई नहीं देता आठवा कॉश्चन फिद्धी जेविक औस दी फैनेसलीन फ्राक्त की जाती है याद रखना फंगस से फैनेसलीन की खोज एलेकजेंडर फ्लेमिंग ने की थी सुईत क्रांती नाम संबंधित है याद रखना वर्गीज कुरियन से दसवा कुश्चन है दुख दे अपने पोसण योग गुड में आदूती है फिर भी यह है तो शिरोत है याद रखना कैल्सियम का ग्यारवा कुश्चन ग्वेटर अत्पा थायराइड गरंती की आस्वभाविक बिल्धी निमने की कमी से होती है याद रखना आयोडीन बारवा कुश्चन निमने में से क्या एक तिलहन है याद रखना राई तो चलिए यह थे हमारे भाई लोजी ऑब्चेक्टिव कुश्चन से संब्दिए जितने 1112 कुश्चन थे बहुत काफी है इतने अगर पढ़ लो मुझे नहीं लगता है कि कहीं बाहर कुश्चन जाए ठीव